आप सभी को मेरा नमस्कार। इस टाइम रात के बज रहे हैं तेईस बज के छियालीस मिनट यानी बारह बज रहे हैं। तो मैं ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो ये वीडियो का जो 2023 के क्वेश्चन वाला पार्ट है वो आपको इसी रूप में दिखेगा जिस रूप में मैं आपको दिख रहा हूँ। तो अगर आप वीडियो को क्लिक कर दिया है, अगर यहाँ तक आप पहुँच गए तो मैं जैसर ही हूँ जो आपको पढ़ाने जा रहा हूँ। आप मेरे बाल और दाढ़ी को देख करके एक लंबे समय के बाद हो सकता है आप मुझे पहचाने ना, और अगर आप कारण जानना चाहते हैं कि मैंने ऐसा क्यों करा है तो बस मन था इस वजह से करा दिया, थोड़ा सा हल्का महसूस हो रहा है, दैट्स वाई, और कोई रीज़न ऐसा नहीं है। तो हम आज करने वाले हैं sentence improvement के क्वेश्चन 2019 से लेकर के 2023 तक जो भी मेंस में पूछे गए हैं सारे के सारे सॉल्व कराएंगे। और अगर आप मेंस की पढ़ाई कर रहे हो और अगर आप इस चीज़ को लेकर के थोड़ा सा भी क्यूरियस हो कि 2019 से 2023 के बीच में जितने भी हर टॉपिक के क्वेश्चन पूछे गए हैं अगर वो मुझे मिल जाए तो एक आइडिया लग जाए कि हाँ किस तरह के क्वेश्चंस बने हैं अभी तक सारे सेक्शन के अंदर, ईजी रहे, मॉडरेट रहे या डिफिकल्ट रहे। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पर आना है, आपको प्लेलिस्ट में आना है। जैसे ही आप प्लेलिस्ट में आएंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे 2024 की एक प्लेलिस्ट बनी है जिसमें सिनोनिम और एंटोनिम 2019 से लेकर के 2023 तक, इनके एरर के क्वेश्चन 2019 से लेकर के 2023 तक मैं डाल चुका हूँ। बाकी आज sentence improvement का क्वेश्चंस डालने जा रहा हूँ, बाकी और भी जो टॉपिक वाइज चीज़ें हैं वो भी मैं कर दूंगा। साथ ही साथ मैंने और क्या किया है, 2022 और 2023 के अंदर जितने भी पेपर हुए, यानी 2022 में चार, 2023 का एक पेपर, टोटल पांच पेपर का डिस्कशन भी मैं यहाँ पे कर चुका हूँ। एक बार आप सभी लोग देख लीजिएगा। साथ ही साथ अपने मेंस का बैच चल रहा है बहुत ही ज़बरदस्त, और उसमें जिन बच्चों ने एनरोल नहीं किया कर लीजिएगा, कभी भी रिग्रेट नहीं होगा। मेंस देने के बाद जब आप आएंगे तो आप ऑब्वियसली थैंक्स ही बोलोगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस सेशन का। तो जैसा कि मैंने कहा 2023 के जो ज़्यादा क्वेश्चन है, छः से सात क्वेश्चन है, सबसे पहले उनको डिस्कस करते हैं, फिर 2019 से 2022 तक का ऑलरेडी डिस्कशन कर रखा है जो आगे आपको वीडियो में देखने को मिल जाता है। तो चलिए आ जाते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारे सामने ये दिया गया है 2023 के improvement के अंदर, cinema provides the most universal entertainment. इस कंसेप्ट से रिलेटेड 2023 के अंदर दो क्वेश्चन दिए गए थे और बहुत फ्रिक्वेंटली इस कंसेप्ट के ऊपर क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। ठीक है, तो आपने क्या करना है, कुछ नहीं करना है, आपको आना है हमारे यूट्यूब चैनल पे, आपको सिर्फ इतना टाइप कर देना है hundred golden rules by Jai sir. इसको अगर आप वीडियो आपने नहीं देखी ना, एक बार जरूर देख लीजिएगा। ये वीडियो ज़्यादा नहीं, एक लाख तैंतीस हज़ार ही चली है, लेकिन ये वीडियो अगर आप जब देखोगे तो आपको खुद लगेगा कि ये मिलियन में वीडियो डिजर्व करती है, क्योंकि इसके अंदर 10 घंटे में पूरे ग्रामर का निचोड़ पढ़ाया गया है। मतलब अगर आपने ग्रामर नहीं भी पढ़ी है ना, और अगर SSC का या किसी भी वनडे एग्जाम के अगर आप ग्रामर का एक निचोड़ चाहते हैं, पूरा का पूरा आपका ग्रामर तैयार हो जाए, तो बहुत ही कंसाइज और बहुत बेहतरीन तरीके से यहाँ पे पढ़ाया गया है। तो ये जो कंसेप्ट है ना, ये रूल नंबर 26 में मैंने डिस्कस किया था, जहाँ पे मैंने बताया था ये कुछ आपके सामने वर्ड्स हैं जिनके पहले मोर और मोस्ट को आपको अवॉइड करना है। ये वर्ड्स आपके सामने लिखे इंटीरियर, एक्सटीरियर, अल्टीरियर, थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ मैं, major, minor, empty, excellent, circular, universal और राउंड। अगर इसके अंदर आप देखोगे ना तो आपको यहाँ पे दो चीज़ें दिखेगी।
जो कि यही 2023 के अंदर क्वेश्चन भी पूछा गया था। एक यहाँ पे राउंड दिखा है, यहाँ लिखा है, दूसरा यूनिवर्सल, इसी से रिलेटेड क्वेश्चन भी आपको आगे देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसमें क्या है कि एक्चुअली अगर इसके लॉजिक की बात हम लोग कर लें तो जैसे मान लीजिए यहाँ पे एक वर्ड लिखा है परफेक्ट, अगर आप परफेक्ट को बोलते हो मोर परफेक्ट या मोस्ट परफेक्ट, अगर इसका आप कंपैरेटिव डिग्री बनाते हो या सुपरलेटिव डिग्री बनाते हो तो इसका कोई सेंस नहीं बनता, ये इलॉजिकल है, क्योंकि कोई चीज़ अगर पहले से परफेक्ट है तो उसमें ज़्यादा परफेक्ट या कम परफेक्ट या सबसे ज़्यादा परफेक्ट जैसा कोई चीज़ नहीं है। परफेक्ट मतलब परफेक्ट, वो अपना एक्सट्रीम है, ठीक है, वो एब्सोल्यूट है अपने आप में, ठीक है, तो वो चीज़ नहीं कर सकते। उसी तरीके से जो फाइनल है, कम फाइनल या ज़्यादा फाइनल नहीं होता, उसी वजह से राउंड जो चीज़ है तो वो राउंड है, कम राउंड या ज़्यादा राउंड नहीं होता, राइट। ये इसके पीछे का सिंपल लॉजिक है। ये वर्ड जितने भी लिखे गए हैं आपके सामने, इनको ध्यान रखिएगा। बस इनके पहले यूजुअली मोर या मोस्ट लिख करके इन सारी चीज़ों को जो देता है ये आपने इग्नोर करना है। और यहाँ पे देखिए ये जो क्वेश्चन दिया गया था वो क्वेश्चन किस तरीके से दिया गया था वो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आपने समझ गए होंगे, ईजी है कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो क्या कह रहा है कि cinema provides the most universal, तो एक तो हमें ये पता चल गया मोस्ट यूनिवर्सल यहाँ पे होगा नहीं, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पे जो द लगा हुआ है, द का यूज़ हम नहीं करेंगे क्योंकि द का यूज़ हम बेसिकली स्पेसिफिक कॉन्टेक्स्ट में करते हैं, स्पेसिफिक सेंस में करते हैं। तो यहाँ पे आप क्या कर लीजिए, अ यूनिवर्सल कर लीजिए, ठीक है। एन यूनिवर्सल इसलिए मत करिएगा क्योंकि वॉवेल साउंड के पहले एन का यूज़ करते हैं, और ये जो यू लिखा हुआ है ये वॉवेल लेटर है ना कि साउंड है। तो आपको इतना तो पता ही होगा कि जो साउंड होते हैं उसके अकॉर्डिंग हम ए या एन का यूज करते हैं, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें देखिए जो ये लास्ट वाला है ना मोर, ये वाला भी ऑप्शन क्या है आपका गलत है। नेक्स्ट आते हैं, he is taller and most handsome than his friend. तो यहाँ पे किसकी बात हो रही है, कंपैरिजन की बात हो रही है। तो कंपैरिजन के लिए कंपैरेटिव डिग्री का यूज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मोस्ट नहीं होगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, मोर हो जाएगा, मोर। तो he is taller and more handsome than his friend. दूसरी चीज है कि यहाँ पे एंड लिखा हुआ है, तो एंड क्या है, कोऑर्डिनेट कंजंक्शन है। कोऑर्डिनेट कंजंक्शन सेम रैंक के स्ट्रक्चर को जोड़ता है। अगर ये कंपैरेटिव डिग्री है तो इधर भी कंपैरेटिव डिग्री लिखनी पड़ेगी। हैंडसम पॉजिटिव डिग्री होती है, मोर हैंडसम, उसके बाद आता है मोस्ट हैंडसम जो कि सुपरलेटिव डिग्री होती है, but here we need comparative degree, तो यहाँ पे हम मोर कर देंगे। नेक्स्ट देखिएगा, this is the challenge task I have ever encountered. अब यहाँ पे कह रहा है this is the challenge task I have ever encountered. जैसे मैं ये बोलूँ this is the best movie that I that I have ever watched, यह अभी तक मैंने जितनी मूवी देखी है यह अब तक की सबसे बेस्ट है। तो अगर मैं कभी भी कंपैरिजन करता हूँ वन वर्सेस ऑल का, ठीक है, यानी सब में से किसी एक को मैं बेहतर बताऊं या सभी के साथ किसी एक का कंपैरिजन करूं और उसको सर्वश्रेष्ठ बताऊं, तो वो सुपरलेटिव डिग्री होती है। तो यहाँ पे वो वही कह रहा है कि अभी तक मैंने जितने भी एनकाउंटर किए हैं ये सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग था, तो ये सुपरलेटिव डिग्री है। और सुपरलेटिव डिग्री के लिए हम मोस्ट चैलेंजिंग का यूज़ करेंगे क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे द लिखा हुआ है, इसके बाद हमें सुपरलेटिव डिग्री का यूज़ करना है। अगला देखिएगा, I know अगर आप थोड़ा सा मुझे रेगुलर देखते हैं तो मैं थोड़ा अजीब लग रहा हूँ। अगर आप मुझे पहली बार देख रहे होंगे तो कोई बात नहीं, कुछ दिन में बाल ही हैं, आ जाएंगे। तो थोड़ा सा इसको इग्नोर करके यहाँ पे फोकस करिएगा, ठीक है। मैं ठीक है थोड़ा औरों की तरह हीरो नहीं लगता हूँ, ये एक अलग मुद्दा है, ठीक है। लेकिन अगर आप कंटेंट पे ध्यान देंगे, पढ़ाई पे ध्यान देंगे तो शायद आप थोड़ा अच्छा करेंगे और मुझे भी अच्छा लगेगा। तो बात करते हैं यहाँ पे sentence improvement का क्वेश्चन है, लेकिन क्वेश्चन को जरा आप ध्यान से अगर नोटिस कर रहे हो ना शुरुआत से, यहाँ तो ग्रामर से रिलेटेड था, यहाँ भी ग्रामर से रिलेटेड था, यहाँ भी ग्रामर के कंसेप्ट से रिलेटेड था, लेकिन यहाँ पे sentence improvement का क्वेश्चन जो है वो स्पेलिंग एरर से रिलेटेड दे दिया है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। अगर मैं वैसिलेट की बात करता हूँ आप सभी लोगों को, तो पहली बात तो यहाँ पे एस नहीं आता, इसको आप लोग काट दीजिएगा। एंड द सेकेंड थिंग, यहाँ पे सी आई के बाद सिंगल एल दे दिया, ये भी काट दीजिएगा। यहाँ V S C I, V S C A, double L A, यहाँ डबल टी दे दिया, ये भी काट दीजिएगा, ठीक है। डबल टी है तो सिंगल। वैसिलेट का मतलब क्या होता है, जैसे if you are uncertain what to do, अगर आप किसी चीज़ को लेकर के श्योर नहीं है, किसी चीज़ को लेकर के अगर आप सुनिश्चित नहीं है कि करना क्या है, तो उसे हम बोलते हैं वैसिलेट। तो मतलब आप इसको अभी तो मैंने मीनिंग बताई, अनसर्टेन व्हाट टू डू, ठीक है। वैसे हम इसको कह सकते हैं डिथर, या इसको हम कह सकते हैं फ्लक्चुएट, ठीक है। जब इंसान आ, आ, किसी भी, जैसे किसी भी चीज़ को लेकर के जब आपको फ्लक्चुएशन होता है, डिथरिंग होती है, या आप कह सकते हैं कि जब आप किसी चीज़ को लेकर के सर्टेन नहीं होते हो तो हिचकिचाहट होती है मन में ना, ठीक है, उसी चीज़ को हम वैसिलेट कहते हैं। फ्लक्चुएशन, हेजिटेशन जिसको आप लोग बोलते हो, आप ये भी बोल सकते हो यहाँ पे हेजिटेशन। इजी आए थे सारे के सारे। Ashoka was not only a great warrior but also a very wiser ruler. अगर आप यहाँ पे नोटिस करेंगे तो इन्होंने कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ कर लिया और जैसा कि हम सभी लोगों को पता है कंपैरेटिव डिग्री वहीं यूज़ किया जाता है जहाँ पे कंपैरिजन हो दो लोगों के बीच में, बट यहाँ तो कोई कंपैरिजन ही नहीं है। वो कह रहे हैं कि Ashoka was not only a great warrior, Ashoka सिर्फ एक ग्रेट वॉरियर, ग्रेट वॉरियर नहीं थे, योद्धा नहीं थे, बल्कि एक बहुत ही बुद्धिमान रूलर भी है। तो यहाँ कंपैरिजन हो ही नहीं रही, यहाँ पे अशोका की ही क्वालिटी बताई जा रही है, ठीक। तो इस वजह से हमें यहाँ पे पॉजिटिव डिग्री ही लिखना पड़ेगा वाइज। और दूसरी चीज ये ध्यान रखिए, वेरी के बाद हम पॉजिटिव डिग्री एडजेक्टिव का ही यूज करेंगे, ठीक है। जैसे मच के बाद कंपैरेटिव डिग्री यूज करते हैं, वेरी के बाद पॉजिटिव डिग्री का यूज करते हैं। नेक्स्ट है, यहाँ पे देखिए इन्होंने sentence improvement में क्वेश्चन तो पूछा है, लेकिन वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन पूछ दिया है कि there is a place for grains in the backyard of this house. अब देखिए क्या क्या चीजें दी गई हैं आपके सामने। एक तो डॉर्मेट्री दी गई है। डॉर्मेट्री तो बहुत कॉमन वर्ड है, जैसा कि आप लोगों को पता है, एक बहुत बड़ा सा आप रूम कह सकते हैं, कंटेन्स मेनी बेड्स, जिसमें बहुत सारे छोटे छोटे बेड्स लगे होते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, डॉर्मेट्री बोलते हैं, ठीक है। एपियरी क्या होती है, वेयर बीज आर केप्ट, जहां पे ये जो बीज होती हैं मधुमक्खियाँ वो रखी जाती हैं उसे बोला जाता है। अगर मैं ग्रैनरी की बात करता हूँ तो यही हमारा क्या है, आंसर हो जाएगा, ठीक है। आर्काइव्स कहाँ हो, आर्काइव्स क्या होता है, जहाँ पे हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट्स वगैरह रखे जाते हैं उसको हम लोग आर्काइव बोलते हैं। आपको लिखना है तो कलेक्शन ऑफ हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट्स लिख लीजिएगा, a collection of historical documents is called archive, right. बाकी आंसर इसका क्या हो जाएगा, ग्रेन्स की बात हो रही है तो यहाँ पे ग्रैनरी हो जाएगा। And last one, she was known for her ability to communicate effectively. यहाँ पे बात हो रही है एबिलिटी की, यानी योग्यता की, किस चीज की योग्यता की, कम्युनिकेट इफेक्टिवली यानी प्रभावशील तरीके से बातचीत करने की, एंड एक्सप्रेस हरसेल्फ क्लियरली और अपने आप को बहुत ही स्पष्ट तरीके से एक्सप्रेस करने की, राइटिंग एंड स्पीकिंग, चाहे हम लिखने की बात करें चाहे बोलने की बात करें, दोनों में ही खुद को बेहतर तरीके से एक्सप्रेस करना, उसे क्या बोलते हैं, उसे एलोक्वेंट बोलते हैं या आर्टिकुलेशन बोलते हैं। आर्टिकुलेट का मतलब होता है fluent in writing and speaking, तो यहाँ पे ये आर्टिकुलेशन हो जाएगा, जिसका मैंने मतलब क्या बताया, fluent in writing and speaking, जो व्यक्ति खुद को क्लियरली स्पष्ट रूप से अपनी चीजों को एक्सप्रेस कर पाता है उसे कहते हैं। अगर मैं इनकोहेरेंस की बात करूं तो इनकोहेरेंस, जैसे एक वर्ड होता है कोहेरेंट, तो कोहेरेंट का मतलब होता है लॉजिकल, ठीक है, इसका मतलब होता है लॉजिकल, रेशनल, तो ये इनकोहेरेंट है तो इसका मतलब इलॉजिकल हो जाएगा। रैम्बलिंग वर्ड एक दिया हुआ है यहाँ पे ना, तो रैम्बलिंग का मतलब, पहले मम्बलिंग बता देता हूँ। मम्बलिंग का मतलब क्या होता है, विस्पर। विस्पर मीनिंग क्या हो गया, जैसे आपने किसी के कान में फुसफुस करी, ठीक है, तो वो क्या है, विस्पर करना, फुसफुसाना, या जिसको हम लोग बोल सकते हैं, जिसको हम लोग मरमर बोल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद रैम्बलिंग का मतलब क्या होता है, लेंदी एंड कंफ्यूजिंग, कोई ऐसी चीज जो बहुत लेंदी हो, कंफ्यूजिंग। लेंदी का मतलब क्या होता है, बहुत लंबा चौड़ा। जैसे ना किसी ने स्पीच दिया, आप एकदम बोर हो गए, अब मैंने आपसे पूछा यार आप बोर क्यों हो गए, आपने कहा सर बहुत लेंदी स्पीच है, लेंदी मतलब बहुत लंबा, ठीक है। और कंफ्यूजिंग, कोई चीज़ अगर बहुत लेंदी हो जाती है तो वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाती है, तो लेंदी एंड कंफ्यूजिंग लिख सकते हैं। बट मुद्दा ये है कि किस चीज़ के लिए ये यूज़ किया जाता है। जैसे ये राइटिंग के लिए यूज़ किया जाता है एंड स्पीच के लिए भी यूज़ करते हैं। जैसे मान लीजिए कोई नेताजी भाषण दे रहे हैं, जैसे जब हम लोग स्कूल जाते थे 26 जनवरी 15 अगस्त में लड्डू खाने के लिए, तब तक हम लोग को तो इतना ज्ञान नहीं था, खाने तो लड्डू ही जाते थे। वहाँ पे जब प्रिंसिपल या अध्यापक अपना कोई स्पीच देते थे तो हमें बहुत लेंदी लगता था और हमको कंफ्यूजिंग लगता था, समझ में नहीं आ रहा है क्या बोल रहे हैं ना। उसी तरीके से कोई अगर आप, आप पीस ऑफ राइटिंग अगर आप देख रहे हो, पढ़ कोई आर्टिकल है अगर आप पढ़ रहे हो तो बहुत लेंदी है, तो इंसान कंफ्यूज होने लगता है, ठीक है। तो वो होता है एक्चुअली में रैम्बलिंग।
बस 2023 के अंदर यहीं तक सेवन क्वेश्चंस आए थे। अभी अब जितने क्वेश्चन इसके बाद आप देखेंगे वो पूरे के पूरे 2019 से 2022, तो इसमें पूरा कवर कर लिया गया आपका 2019 से 2023, ठीक है। ये ये जो सात क्वेश्चन थे ये 2023 से रिलेटेड थे, राइट। तो एक बार आप लोग लाइक और शेयर जरूर कर देना, ठीक है। चलो तो पहले क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन बहुत ही आसान है। देखिए क्वेश्चन कहता क्या है, कह रहा है कि the hotels were heavy booked for the festival in Banaras. देखो जी, सबसे पहले तो ना एक एक करके मैं हर चीज को आपको समझाऊंगा। यहाँ पे जो होटल्स लिखा हुआ है ये आपका कैसा है, आपने कहा सर प्लूरल सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट प्लूरल है तो वह भी प्लूरल हो जाएगा। यहाँ पे वर है तो हमें पता है कि होटल ने खुद को तो बुक किया नहीं होगा, होटल किसी दूसरे के द्वारा बुक किया गया होगा, तो वो हमारा किसमें होगा, अपने का वर्ब की तीसरी फॉर्म, वर के बाद वर्ब की तीसरी फॉर्म आई है जो कि आपका किसमें है, आपने कहा सर पैसिव वॉइस में है। बस एक चीज यहाँ पे ध्यान देना है कि हैवी लिखा गया है बीच में, हैवी जो होता है वो आपका एडजेक्टिव होता है और ये जो आपकी हैवीली होती है ये आपका एडवर्ब होता है। तो ऑब्वियस सी बात है वर्ब को मॉडिफाई करने के लिए एडवर्ब की जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे आर के बाद हैवी लिखा है, काट दीजिए। वर हैवली बुकिंग, क्योंकि देखिए सेंटेंस हमारा पैसिव वॉइस में है तो बुकिंग नहीं होगा। यहाँ पे एक ही सही हो पा जाएगा, तीसरा, ठीक है, क्या हो जाएगा थर्ड, थर्ड। एक सेकंड रुक जाइएगा जरा। अगला देखिएगा, a team of biologist have been discovered. अगर यहाँ पे आप देखोगे तो ये जो ऑफ है आपका वो आपकी प्रेपोजिशन है, ये जो बायोलॉजिस्ट लिखा हुआ है वो इस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। तो यहाँ पे सब्जेक्ट आपके सामने जो दिख रहा होगा वो अ टीम दिख रहा होगा, जो कि अपने आप में एक सिंगुलर सब्जेक्ट है। तो अगर सब्जेक्ट आपका सिंगुलर होगा तो वर्ब भी आपका सिंगुलर होना चाहिए। तो यहाँ पे अगर आप नोटिस करेंगे हैज बीन के बाद डिस्कवरिंग आया है, यहाँ हैज बीन डिस्कवर्ड आया है, यहाँ हैज डिस्कवर्ड आया है। तो इतनी तो बात पक्की हो गई कि सर यहाँ पे हैज लगेगा। लेकिन आपको एक चीज और बताना चाहूंगा कि अगर हैज बीन के बाद आपने डिस्कवर लिखा है तो ये आपका पैसिव वॉइस का सेंटेंस है, और अगर हैज बीन के बाद आपने डिस्कवरिंग लिखा हुआ है तो ये आपका प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है, और हैज डिस्कवर्ड आपने लिखा हुआ है ये आपके एक्टिव वॉइस का सेंटेंस है, यानी ये है प्रेजेंट परफेक्ट और एक्टिव वॉइस। तो कह रहा है कि जो बायोलॉजिस्ट की टीम थी हैज बीन डिस्कवर्ड नहीं, उन्होंने खुद डिस्कवर किया था, सेंटेंस एक्टिव वॉइस में होना चाहिए और वहां पे पैसिव वॉइस बना दिया गया है जो कि सेंटेंस गलत हो जाएगा। तो एक तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस होगा नहीं यहाँ पे, क्योंकि प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस बेसिकली हम वहां पे यूज करते हैं जहां पे कोई काम एक पर्टिकुलर टाइम से शुरू हुआ था और अभी चल रहा है, तो वहां के लिए यूज होता है। ये होगा नहीं, पैसिव वॉइस में होगा नहीं। एक ही चीज हमारी बचती है वो भी तीसरी, यानी यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर कोई भी डाउट किसी स्टूडेंट को हो तो प्लीज आप लोग पूछ लेना, राइट। अगला देखिएगा हार्डली, अब ये तो बिना देखे भी स्टूडेंट कर सकता है। Hardly had we stepped out of the building then we get. तो हम लोगों को पता है कि ये जो नो सूनर होता है बहुत ही फ्रिक्वेंटली पूछा जाता है। नो सूनर के साथ देन लिखते हैं। अगर मैं हार्डली की बात करता हूँ या फिर मैं स्कार्सली की बात करता हूँ तो इनके साथ हम क्या यूज करते हैं, व्हेन या बिफोर का यूज करते हैं। अगर मैं ऑप्शन में देखूंगा तो ऑप्शन में दैट है, ये है, एक ही हमारा सही हो पाएगा, दैट इज व्हेन, ठीक है। चौथा अगला देखिएगा, I couldn't sleep in case of being very tired. अब ये अच्छा क्वेश्चन है और ये मैं आपको कराऊंगा, ठीक है। थोड़ा सा समझते हैं यहाँ पे, यहाँ पे इन स्पाइट ऑफ है, इन ऑर्डर ऑफ है, इवन दो है, इन केस ऑफ है, ठीक है। अच्छा, दो तीन चीजें मैं आपको थोड़ा सा समझा देना चाहूंगा। जैसे मान लीजिए अगर मैं यहाँ पे इन स्पाइट ऑफ लिखता हूँ, ठीक है, और इन स्पाइट ऑफ का जो एक सब्सटीट्यूट होता है, हम इसकी जगह पे डेस्पाइट भी लिख सकते हैं, क्योंकि जो डेस्पाइट की मीनिंग होती है वही इन स्पाइट ऑफ की भी मीनिंग होती है, both have the same meaning. और ये एक्चुअली जो पार्ट्स ऑफ स्पीच में देखा जाए तो ये क्या होते हैं, प्रेपोजिशन होते हैं। तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि अगर ये आता है तो ये अपने बाद कोई ना कोई ऑब्जेक्ट लेगा, यानी कोई नाउन या प्रोनाउन इसी तरीके से कुछ लेगा, ठीक है। अब देखो मैंने कहा ही वेंट देयर, वह वहां गया, in spite of being dangerous. अब कह रहा है कि मतलब खतरा होने के बावजूद भी ही वेंट देयर, वह वहां गया। तो आप चाहे यहां पे इन स्पाइट ऑफ लिखिए या आप यहां पे क्या लिख सकते हैं, आपने कहा सर यहां पे हम डेस्पाइट भी लिख सकते हैं, दोनों कंडीशन में ये सही हो जाएगा। He went there in spite of being dangerous या he went there despite being dangerous. बस इतना ध्यान दीजिएगा कि जब कभी भी आप डेस्पाइट लगाएंगे तो डेस्पाइट के बाद कभी भी ऑफ मत लगाइएगा। ये बहुत ही ज्यादा पूछा गया क्वेश्चन है आपके एसएससी के अंदर, क्योंकि इन स्पाइट ऑफ और डेस्पाइट की सेम मीनिंग होती है। तो अगर डेस्पाइट के बाद ऑफ लगा देंगे तो ये एक सुपरफ्लुअस बन जाता है। तो ये अगर आपको समझ में आ गया तो इन केस ऑफ भी मैं आपको बता देता हूं। देखिए जैसे मान लीजिए मैंने लिखा कि a doctor is on call, a doctor is on call in case of emergency. अच्छा जी, एक चीज और थोड़ा सा ध्यान से आप लोग समझिएगा, एक और बताना चाहता हूं। मैंने आपसे कहा कि वी शैल कॉन्टैक्ट यू, अगर मैं ये बोलूं we shall contact you in case an emergency arises, दोनों सेंटेंस में एक चीज बस ध्यान दीजिएगा, मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि अगर आप मेंस देने जा रहे हैं ना तो ये सारे क्वेश्चंस आते हैं और कहीं कहीं स्टूडेंट्स इसमें फंस भी जाता है। तो मैंने कहा doctor is call in case of, यहां पे मैंने लिखा हुआ है वी शैल कॉन्टैक्ट यू, यहां पे क्या लिखा, इन केस लिखा हुआ है। तो बस इतना सा ध्यान रखिएगा, ये जो इन केस होता है ये कंजंक्शन होता है, ये जो इन केस ऑफ होता है ये आपका प्रेपोजिशन होता है। तो पक्की सी बात है भाई, कंजंक्शन का क्या काम होगा, कंजंक्शन का काम होता है दो सेंटेंस को आपस में कनेक्ट करना। तो यहां देखिए ये हमारा एक सब्जेक्ट है, ये इसका वर्ब है। सब्जेक्ट और वर्ब का कॉम्बिनेशन क्या बना देगा, एक सेंटेंस बना देगा या क्लॉज बना देगा। तो ये एक सेंटेंस है, यहाँ पे एन इमरजेंसी सब्जेक्ट है, अराइजेस उसका वर्ब है, ये दूसरा सेंटेंस है। तो यहाँ पे देखिए एक सेंटेंस ये है, दूसरा सेंटेंस ये है, इन दो सेंटेंस को आपस में कनेक्ट कौन करेगा, कंजंक्शन, तो हमने इन केस लिखा। एग्जामिनेशन में क्या करते हैं कि इसकी जगह पे इन केस ऑफ लिख देते हैं तो गलत हो जाता है। जैसे यहां देखिए, a doctor is in call in case of emergency, हमें पता है भाई इमरजेंसी क्या है, नाउन है, तो ऑब्वियस सी बात है प्रेपोजिशन के बाद नाउन आएगा उसका ऑब्जेक्ट बन करके। अगर मैं यहाँ पे इन केस लिख दूंगा तो गलत हो जाएगा, तो यहाँ पे तो इन केस ऑफ ही लिखना पड़ेगा। और ये जो आपका इन केस होता है या फिर आपका ये जो इन केस ऑफ होता है, तो ये सबको पता होगा कि ये कंडीशन रेफर करता है। तो ये बताते क्या है, आपने कहा सर ये कंडीशन बताते हैं, और इन दोनों के बीच में देखिए मैंने आपको डिफरेंस भी बता दिया। अब अगर मैं यहाँ पे बात करूं I could not sleep in case of being very tired, तो यहाँ पे इन केस ऑफ का कोई यूज नहीं है, यहाँ पे कंडीशन की कोई बात नहीं हो रही है, यहाँ पे बात हो रही है in spite of, in spite of being very tired. पहले बताइए बात क्लियर है क्या आप सभी लोगों को? देखिए मुझे पता था ये क्वेश्चन हम तुरंत करके निकल सकते थे, लेकिन मैं बस चाहता था कि दो तीन चीजें मैं आपको बता पाऊं जो कि इंपॉर्टेंट है। जैसे डिस्पाइट के बाद ऑफ नहीं लगेगा, इन स्पाइट ऑफ डिस्पाइट की मीनिंग सेम होती है, जैसे इन केस ऑफ और इन केस में डिफरेंस क्या होता है, ये सब एग्जामिनेशन के अंदर आते हैं, ठीक है। अगला देखिएगा भाई क्या कहता है, यहाँ पे कह रहा है कि the ghats in Banaras were very crowded but we were able to watch the Ganga Aarti clearly. अब जरा सेंटेंस को यहां से पढ़ते हैं। कह रहा है the ghats in Banaras, in क्या है, प्रेपोजिशन हो गया, बनारस इस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया, ये जो घाट्स है वो हमारा प्लूरल सब्जेक्ट है, दैट्स वाई हमने यहाँ पे प्लूरल वर्ब लिखा हुआ है वर। वेरी क्राउडेड, अब देखिए यहाँ पे ठीक है क्राउडेड वर्ब की थर्ड फॉर्म यहाँ पे आ गई, जो कि यहाँ पे पास्ट पार्टिसिपल एडजेक्टिव के तरीके से काम कर रहा है, और इसके लिए ये वेरी जो लिखा हुआ है वो हमारा एडवर्ब हो गया। अब कह रहा है कि बट वी वाज, अब ऑप्शन में ही देखा जाए तो यहाँ पे वी के साथ वाज तो वैसे भी नहीं आएगा। अब यहाँ पे लिखा है सो वी वर लिखा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे लिखा है सो वी वर, तो सो क्या होता है, आपने कहा सर सो तो रिजल्ट बताता है, ठीक है। मैंने कहा दुकानें बंद थी इसलिए मैं कुछ नहीं खरीद सका, the shops were close so I could not buy anything, तो ये तो रिजल्ट बताता है, और यहाँ पे रिजल्ट की तो बात ही नहीं हो रही है, क्योंकि ये कह रहा है कि जो वहां पे बनारस के घाट थे वो बहुत ज्यादा क्राउडेड थे, मान लिया हमने, और कह रहा है कि लेकिन हम लोग ना गंगा आरती हम स्पष्ट रूप से देख पाए। यहाँ पे आपको नहीं लग रहा कि कॉन्ट्राडिक्शन बताया जा रहा है, यानी कंट्रास्ट। इधर कह रहा क्राउडेड था, ये तो एक नेगेटिव सेंस हो गया कि भाई बहुत ज्यादा भीड़ थी, लेकिन एक तरफ कह रहा है कि हमने जो गंगा आरती थी उसको क्लियरली देखा, ये पॉजिटिव मीनिंग कन्वे कर रहा है। तो मैंने कहा था कि अगर एक तरफ नेगेटिव होगा और एक तरफ पॉजिटिव होगा तो नेगेटिव और पॉजिटिव ये कॉन्ट्राडिक्शन है। जब हम दो अपोजिट स्टेटमेंट को जोड़ते हैं, दो कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट को जोड़ते हैं, तो उसके लिए हम बट का यूज करते हैं, ये अपने आप में सही हो गया। अब यहाँ पे वी है और यहाँ पे वर है, अब ये भी सही है क्योंकि वहां पे देखिए पास्ट है तो इधर भी क्या हो जाएगा, आपने कहा सर पास्ट हो जाएगा, तो सो तो वैसे भी नहीं लगेगा क्योंकि सो तो रिजल्ट बताता है। अब रही बात यहाँ पे आर होगा नहीं क्योंकि बात पास्ट की हो रही है, तो मिला जुला करके जो हमारा आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, इसमें किसी तरह का इंप्रूवमेंट है ही नहीं। अगला देखिए, he couldn't believe it at first so the most of thought about it the more he decided it must be true. अब देखो जी यहाँ पे थोड़ा सा ना आप अपना दिमाग लगाना, इसमें कुछ नहीं है, बहुत ईजी है। अब कह रहा he could not believe, It at first, उसने शुरू शुरू में इस चीज के ऊपर भरोसा नहीं किया था, ठीक है। So the most he thought about it the more he decided it must be true. अब यहाँ पे देखिए सो लिखा हुआ है, अभी जस्ट मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि ये सो जो है ये रिजल्ट रेफर करता है, और मैंने ये भी आपको बताया था ये जो बट होता है, और एक चीज और बताता हूं, बट कंट्रास्ट बताता है, ये जो ऑल्दो लिखा हुआ है, ऑल्दो ये भी कंट्रास्ट बताता है, ये दोनों ही कंट्रास्ट बताते हैं, राइट। अब आप कहोगे सर एक चीज तो पक्की है यहाँ पे, अब अगर मैं पूछूं भाई क्या चीज पक्की है, तो आप कहोगे सर देखो सो तो नहीं लगेगा यहाँ पे, ठीक है, सो नहीं लगा सकते, ये तो तय बात है। अब आपको ऑप्शन बताना है तो क्या कर रहे हैं आप, कुछ लोग यहाँ पे ए बता रहे हैं, कुछ लोग यहाँ पे बी बता रहे हैं, but the more but a most, ठीक है। देखिए तुक्का ना मारे तो मैं आपको बताऊं एक चीज, आपके दिमाग में देखो एक चीज आ सकती है, सर यहाँ बट अ मोस्ट तो नहीं लगेगा क्योंकि मोस्ट की कोई जरूरत ही नहीं है, क्योंकि मोस्ट लिखा है ना, but the more he thought about it the more he decided it must be true. हमने आपको एक चीज बताई थी रिलेटिव इंक्रीज और डिक्रीज वाली बात, पता नहीं आपने पढ़ी होगी कि नहीं पढ़ी होगी, मैं आपको बता देता हूं। देखिए ये क्या होता है, मैंने आर्टिकल, मैं एक फ्री फाउंडेशन बैच पढ़ा रहा हूँ रात के नौ बजे, और ये यूट्यूब के ऊपर फ्री है, वहां पे मैंने आर्टिकल में इस चीज़ को बताया था। अगर आपने नहीं पढ़ा यहाँ देख लीजिए, रिलेटिव इंक्रीज डिक्रीज क्या होता है। जैसे मान लीजिए मैंने कहा कि द मोर ही अर्न्स, वह जितना कमाता है, द मोर ही स्पेंड्स, वह उतना ही खर्च करता है, मतलब जितना कमाता है उतना ही खर्च करता है, इसे हम बोलते हैं रिलेटिव इंक्रीज डिक्रीज। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि यहाँ जो कंपैरेटिव डिग्री है इसके पहले भी द लगेगा, ये जो कंपैरेटिव डिग्री है इसके पहले भी द लगता है। जैसे मैंने कहा आपसे कि द हायर यू गो, जितना ऊंचाई पे आप जाते हैं, द कूलर इट इज, और ये उतना ही ठंडा हो जाता है, जितना ऊपर जाएंगे उतना ही ठंडा होता जाएगा। तो आपने कहा सर ये भी रिलेटिव इंक्रीज डिक्रीज है। तो जब रिलेटिव इंक्रीज डिक्रीज की बात करते हैं तो कंपैरेटिव डिग्री के पहले द, यहां भी कंपैरेटिव डिग्री के पहले द। तो अगर आप सेंटेंस पढ़िए तो जो बच्चे अभी मोस्ट में अटके हुए हैं वो नहीं अटकेंगे। वो कह रहा है ना the most he thought about it the more he decided it must be true, वह जितना ही उसके बारे में सोचता है उसको लगता है वो उतना ही सत्य है, है ना। तो अब जाहिर सी बात है ये रिलेटिव इंक्रीज डिक्रीज है, तो यहाँ कंपैरेटिव डिग्री के पहले द लगा है तो यहाँ पे भी होना चाहिए कंपैरेटिव डिग्री, तो ये वाला कटा, ये वाला कट गया। अब हमारे पास दो चीजें हैं, but the more, although the more, ठीक। अब ये बट जो है वो भी कंट्रास्ट बताता है, ये जो ऑल्दो है वो भी कंट्रास्ट बताता है। सर अब दोनों में से करें कौन, हमने कहा ये वाला काट दो, ये आंसर हो गया। आप तुरंत दिमाग में आएगा सर हवाबाजी नहीं <laughs> रीजन बताओ, क्योंकि बता दोनों तो कंट्रास्ट ही बताता है ना, तो बट क्यों लगाया? क्योंकि बाबा देखो यहाँ पे क्या दिख रहा है तुमको, आपने कहा सर कॉमा दिख रहा है, तो हमें जब भी कॉमा मिल जाए तो उसके साथ कोऑर्डिनेट कंजंक्शन लगाते हैं। बताता ये भी कंट्रास्ट है, बताता ये भी कंट्रास्ट है, लेकिन ये एक्चुअली में सबऑर्डिनेट कंजंक्शन होता है, ये हमारा कोऑर्डिनेट कंजंक्शन होता है, और हमें यहाँ रिक्वायरमेंट कोऑर्डिनेट कंजंक्शन की है जो हमें कॉमा से पता चल रहा है, तो दैट्स वाई हमारा सेकंड आंसर हो जाएगा, B is the correct answer. पहले बता दीजिए आप लोगों को बात समझ में आई।
ये मतलब इतना सीधा नहीं था जितना लग रहा था। अगर मैं आपको सीधा आंसर बता देता, मैं हंड्रेड परसेंट आपको गारंटी देता हूं आप कंफ्यूज तब भी रहते, क्योंकि जब आप दिमाग लगा कर इसको पढ़ते ना तो आपको बहुत सारी चीजें दिमाग में आती, ये भी हो सकता है, वो भी हो सकता है, ये क्यों नहीं हो सकता, वो क्यों नहीं हो सकता। अब मुझे लग रहा है कि मोर क्यों हुआ वो भी बात यहां से क्लियर है, और मान लीजिए बट और ऑल्दो में क्यों हुआ बट, वो भी बात आपको क्लियर है, ठीक है। तो ये कोऑर्डिनेट कंजंक्शन, सबऑर्डिनेट कंजंक्शन आगे हम क्लियर करेंगे। आगे बढ़ते हैं भाई। देखिए आप कुछ भी तैयारी कर रहे हो ना, आप इंजॉय कर रहे होंगे, चाहे आप सीपीओ कर रहे हैं, चाहे स्टेनो कर रहे हैं, चाहे अपकमिंग एग्जाम है, अगर आप इसको एक बार पढ़ लोगे तो फिर कोई दिक्कत नहीं होने वाली है ना, हर क्लैरिटी मिल जाएगी आपको कॉन्सेप्ट की। जैसे कह रहा है कि this appears to be the handy work of someone who to belong to a criminal gang. अच्छा जी, इसमें कुछ दिमाग मत लगा लो आप, आप बस इतना देखो ये क्या दिख रहा है आपको, आपने कहा दैट इज रिलेटिव प्रोनाउन। भाई एक बड़ा छोटा सा कॉन्सेप्ट है और बहुत ही फ्रिक्वेंटली पूछे जाने वाला कॉन्सेप्ट ये है, जब कभी भी हमें रिलेटिव प्रोनाउन मिल जाए तो रिलेटिव प्रोनाउन के पहले जो भी नाउन या प्रोनाउन आता है वो उसका एंटीसीडेंट कहलाता है। क्या कहलाता है? एंटीसीडेंट। और इसी के अकॉर्डिंग, इसी एंटीसीडेंट के अकॉर्डिंग हम किसका यूज करते हैं? आपने कहा सर वर्ब का यूज करते हैं, ठीक है। अब अगर यहाँ देखिए रिलेटिव प्रोनाउन हु लिखा हुआ है तो इधर क्या लिखा है आपने कहा सर समवन लिखा हुआ है। तो एक तो ये समवन जो है वो पर्सन को डिनोट कर रहा है, तो जैसे पता चला पर्सन को डिनोट कर रहा है तो इसको हटा दीजिए। और दूसरी बात ये जो यहाँ पे बिलोंगिंग लिखा हुआ है ये हमारी एक स्टेटिव वर्ब होती है। जो हमारी स्टेटिव वर्ब होती हैं, जैसे मान लीजिए स्मेल है, उसको स्मेलिंग नहीं कर सकते, तो ऐसी वर्ब जो अवस्था बताती हैं, स्टेट बताती हैं, उनकी आईएनजी फॉर्म नहीं बनाई जाती, तो ये भी गड़बड़ हो गया। एक ही चीज हमारा बचता है यहाँ पे हु बिलोंग्स, क्योंकि यहाँ पे ये जो समवन है वो क्या है, सिंगुलर है, तो वर्ब भी आपका सिंगुलर होना चाहिए। तो टू बिलोंग हटा करके अगर यहाँ पे हम सिर्फ बिलोंग्स लिख दें तो क्या हो जाएगा, अपने का सही हो जाएगा, यानी B is the correct answer, ठीक है। अच्छा मुझे बस इतना बता दो, ये जितना मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ ऐसा ज्यादा तो नहीं हो रहा है ना, मतलब परफेक्ट है? प्लीज एक बार सारे लोग बता दो, क्योंकि आपको ऐसा तो नहीं लग रहा सर फटाफट आंसर करो, ठीक है। मैं हर चीज़ें थोड़ा सा क्लियर करना इसलिए चाहता हूं कि जो पहले से पढ़ चुका है उसका रिवीजन हो जाए, जो बच्चा आगे करने वाला है उसको चीज़ें क्लियर हो जाए, उसके दिमाग में ये ना हो हम सिर्फ क्वेश्चन आंसर खेल रहे हैं, एटलीस्ट उसे ये पता रहे कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो इस वजह से मैं एक कंफर्मेशन सभी लोगों से चाहता हूँ कि मुझे वो बस दे दो। जैसे यहाँ देखो, while Avika was watering the plants they started raining, ये तो शुरू होते ही खत्म हो गया। कैसे? वाइल जब अविका जो है प्लांट्स में पानी दे रही थी, स्टार्टेड रेनिंग। अगर भाई देखो मैं सीजन की बात करता हूं, अगर मैं वेदर की बात करता हूं, मैं डेज की बात करता हूं, मैं डेट्स की बात करता हूं, तो सबको पता है ये इट लगता है। रेनिंग, तो रेनिंग के लिए दे तो लग ही नहीं सकता, तो एक तो यहाँ पे इट लगेगा। अच्छा दूसरी बात क्या है कि जब वो पानी दे रही थी, ये बात किसमें हो रही है? आपने कहा सर पास्ट में हो रही, तो ये भी पास्ट में होगा। तो देखो इट स्टार्ट तो कट गया, ये होगा नहीं, हमारा कौन सा आंसर हो जाएगा, पहला। ठीक है, क्लियर है, सही है, सब कुछ बेस्ट है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों के अप्रिसिएशन के लिए। और थोड़ा यार दबा के शेयर कर दिया करो भाई यार, मैक्सिमम बच्चों तक कम से कम जाए। हाँ, she itself are responsible for the situation of hers. अब देखो सिंपल है, हम लोगों को पता है जो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होता है आई अपने साथ क्या लेता है, माई सेल्फ लेता है। जैसे ही होता है वो अपने साथ क्या लेता है, आपने कहा सर हिम सेल्फ लेता है। उसी तरीके से सी अपने साथ हर सेल्फ लेगा। तो ऑब्वियस सी बात है भाई, देखो यहाँ पे वन सेल्फ हटा दो। और दूसरी बात ये रही कि अगर यहाँ पे सी हर सेल्फ और यहाँ पे आर कैसे हो जाएगा, अगर हम सी की बात कर रहे हैं तो सिंगुलर है तो इज होगा। तो देखो इस तरह के भी क्वेश्चंस आते हैं जो कि ईजीएस्ट कैटेगरी में आते हैं, तो ही सी हर सेल्फ इज हो जाएगा। अगला देखिए कि for people were injured after a car suddenly came for a halt in outer Delhi. अब यहाँ पे केम फॉर अ हॉल्ट आया हुआ है, तो आपको एक्चुअली मैं बताना चाहूँगा ये actually came for a halt होता ही नहीं है ना, ये होता है केम टू अ हॉल्ट। ठीक है, क्या होता है पूरा ध्यान रखिएगा, ये पूरी जो फ्रेज है ध्यान रखिएगा, केम टू अ हॉल्ट, इसका मतलब होता है stop moving something, stop moving something, किसी चीज को रोक देना एक तरीके से। ठीक है, मतलब आप ऐसे भी लिख लो इसको, to stop something, to stop something, किसी चीज को रोक देना। तो यहाँ पे देखिए क्या होता है, कम टू अ हॉल्ट होगा, तो यहाँ केम फॉर हटा दीजिए, यहाँ केम टू अ हॉल्ट है, यहाँ कम टू अ हॉल्ट है। अब हम सेंटेंस को अगर देखेंगे तो यहाँ पे फोर पीपल वर इंजर्ड है, ये बात किसमें है, आपने कहा सर पास्ट में है। अगर ये चीज़ पास्ट में है तो ये पास्ट में जाएगी, तो अगर पास्ट में जाएगी तो कम नहीं लिखना पड़ेगा, आपको केम लिखना पड़ेगा, तो ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, A is the correct answer. अगला देखिएगा भाई, नेक्स्ट की बात करते हैं, उनको क्या हुआ, हम्म, ये देखिए, it was him who encouraged I when I was feeling low. अब इसको थोड़ा ध्यान से समझिएगा, अभी तुरंत समझ में आ जाएगा। जैसे मैंने कहा इट इज मी या I who helped you there, एक सेंटेंस ये देख लीजिए, दूसरा ये देख लीजिए, इट इज मी या I who did you help there. अब देखिए दोनों चीजों में बस मैं ये पूछना चाहता हूं आप सभी लोगों से कि यहाँ पे देखिए इट इज मी या आई लिखा है, यहाँ पे इट इज मी या आई लिखा है, बस इतना पूछना चाहता हूँ कहाँ पे मी होगा कहाँ पे आई होगा। मुझे बस एक बात का जवाब दीजिएगा, आप लोगों को ये पता ही होगा कि ये हु जो है वो किसको रेफर करता है, आपने कहा सर सब्जेक्ट को। ये हुम किसको रेफर करता है, आपने कहा सर ऑब्जेक्ट को। ठीक है, ये सब्जेक्ट को रेफर करता है और ये ऑब्जेक्ट को रेफर करता है। तो यहाँ पे इट इज मी या आई के बाद हु लिखा हुआ, तो हु का जो रेफरेंस होता है वो किसका, आपने कहा सर सब्जेक्ट या कह सकते हैं सब्जेक्ट के तरीके से काम करता है। तो यहाँ पे ये इट इज मी नहीं होगा, यहाँ पे इट इज आई होगा, क्योंकि ये कॉम्प्लीमेंट किसको कर रहा है, सब्जेक्ट को कर रहा है। ठीक है, यहाँ पे देखा जाए ये जो होम है सबको पता है ये तो ऑब्जेक्ट को रेफर करता है भाई। तो अब ये अगर ऑब्जेक्ट है तो ये कॉम्प्लीमेंट ऑब्जेक्ट को कर रहा है, तो ये ऑब्जेक्टिव केस में होना चाहिए, तो यहाँ पे मी हो जाएगा। तो अब ये बात अगर आपको समझ में आ गई, अगर आप इसे डिटेल में पढ़ना चाहते हो ना, मैं सिंपल बता रहा हूँ, मेरा एक फाउंडेशन कोर्स है जो कि फ्री है, फाउंडेशन कोर्स यूट्यूब के ऊपर फ्री है, और इसको मैंने प्रोनाउन में पढ़ा रखा है बिल्कुल डिटेल में, वहां पढ़ सकते हो। और आपकी जानकारी के लिए बहुत सिंपल चीज बता देता हूं मैं, अगर आप इतना डेप्थ में नहीं जाना चाहते, लॉजिक नहीं सीखना चाहते, आप सिंपल सी चीज देखिए, यहाँ पे हु है तो सब्जेक्टिव केस, यहाँ पे हुम है तो ऑब्जेक्टिव केस। कोई रीजन, रीजन ये है कि सब्जेक्ट है तो सब्जेक्टिव केस, ऑब्जेक्ट होगा तो ऑब्जेक्टिव केस, सिंपल। तो यहाँ पे हु था तो ही होना चाहिए, तो यहाँ पे ये काट दिया हमने, यहाँ पे ही है, यहाँ पे भी ही है। अब आपने कहा सर आगे क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे इनकरेज्ड मी है, यहाँ पे इनकरेज्ड आई है, तो मी हो जाएगा कि it was he who encouraged me when I, क्योंकि ये वर्ब है, वर्ब के बाद क्या चाहिए, ऑब्जेक्टिव केस चाहिए, तो यहाँ पे आई की जगह पे आपको क्या लिखना पड़ेगा, मी लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा सेकंड वाला, बी वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा। <coughs> अगला देखिएगा, हाँ ये क्वेश्चन अच्छा है, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। She was too startled at first, वह शुरुआत में बहुत ज्यादा आश्चर्यचकित था, सेइंग समथिंग, कुछ कहने को लेकर के, but finally she blurted out the truth. अब मैं बस इतना समझाना चाहूंगा आपको, ये जो टू होता है एक्चुअली ये टू एडवर्ब होता है और ये नेगे, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है more than required, more than required. जरा सारे स्टूडेंट एक बार इसको पढ़िएगा, क्या लिखा है, मोर देन रिक्वायर्ड, यानी जरूरत से ज्यादा। अच्छा एक बात बताइए, अगर कोई चीज जरूरत से ज्यादा हो जाती है तो वो क्या है, पॉजिटिव है या नेगेटिव है? आपने कहा सर ऑब्वियस सी बात है नेगेटिव है। आप जरा ऐसे सोचिए, ए, मैं एक आपको छोटी सी बात बताता हूँ। गौतम बुद्ध से एक बार किसी उनके शिष्य ने पूछा कि बुराई क्या है, ठीक है, तो उन्होंने कहा किसी भी चीज की अति बुराई है, चाहे वो प्रेम हो, चाहे वो पढ़ाई हो, कोई भी चीज हो, अगर वो उसकी आपने अति कर दी ना, हद से ज्यादा कर दी, तो वो बुराई है, वो चीज बेकार है। तो अगर मोर देन रिक्वायर्ड मैं बोल रहा हूं तो मतलब जरूरत से ज्यादा, तो ये एक नेगेटिव मीनिंग कन्वे करता है। जैसे मैंने कहा इट इज या ही इज टू करप्ट, वो बहुत ज्यादा भ्रष्ट है। तो देखिए करप्ट क्या है, नेगेटिव मीनिंग कन्वे करता है, दैट्स वाई हमने यहाँ पे टू लगा दिया। तो इसके साथ एक बात ये ध्यान रखना है कि ये जो टू होता है, नोट करके सारे स्टूडेंट इसको लिख लीजिएगा, ये जो टू होता है ये अपने साथ टू प्लस वर्ब की पहली फॉर्म लेता है, ठीक है। जैसे मैंने कहा he is too poor to buy a new car, वो कह रहा है कि वह इतना ज्यादा गरीब है कि एक कार नहीं खरीद सकता। तो यहां देखिए वह इतना ज्यादा गरीब है कि एक कार नहीं खरीद सकता, he is too poor to buy a new car. तो वहां पे वही चीज था, ही वाज टू स्टार्टल्ड, यहां पे क्या लिख लीजिए, to say something, to say something. तो यहां पे सब कुछ काट दीजिए, आपका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, चौथा हो जाएगा, चौथा, चौथा, ठीक है। अगला देखिएगा, on winter's evening a haze of smog hang in Delhi. अच्छा, अगर आप दिल्ली में रहे, खैर इन्होंने यहाँ पे दिल्ली बोल दिया है, आप किसी भी शहर में रहते होंगे तो अगर ठंड अच्छे से पड़ रही है तो जो विंटर इवनिंग्स होते हैं, यानी जो शाम का समय होता है, वहां पे देखेंगे कि पूरी तरीके से धुंध छा जाता है, पूरा शहर ना एक तरीके से कह सकते हैं कोहरे के चपेट में आ जाता है। तो यहाँ पे हैंग्स ओवर है, इज हैंगिंग ओवर है और हैंग्स अप है। अब इसमें से क्या हो सकता है ये आपको बताना है, ठीक है। इसमें कुछ ऐसा दिक्कत नहीं है, आप इसको ऐसे देख सकते हैं, जो हैंग अप होता है, हैंग अप का मतलब होता है एंड ऑफ फोन कॉल।
मान लीजिए आप किसी से फोन पे बात कर रहे हैं और आपने हैंग अप कर दिया, मतलब फोन को आपने काट दिया, यहाँ पे इज हैंगिंग ओवर। अब देखिए ये एक्चुअली में ये एक स्टेटिव वर्ब्स होती हैं, यानी जो स्टेट रेफर करने वाले वर्ब्स होते हैं उनको हम आईएनजी नहीं बना सकते, तो कोई इसमें तुक बनता ही नहीं है कि हम इसकी आईएनजी बनाएं। हैंग्स ओवर हो जाएगा। अब देखो हैंग्स ओवर मतलब चारों तरफ फैला हुआ, ओवर क्या होता है, ओवर मतलब वो कहना चाहता है कि चारों तरफ जो चीज फैला हुआ हो, ठीक है। तो हैंग्स ओवर डेली, क्योंकि इन हम लगा नहीं सकते क्योंकि इन का यूज हम वहां करते हैं जो इनक्लोज्ड एरिया हो, मतलब जो चारों तरफ से घिरा हुआ हो। जैसे ये कमरा है, इस कमरे के अंदर मैं पढ़ा रहा हूं तो दैट इज इनक्लोज्ड एरिया, ठीक है। तो उसके लिए, और खैर इन स्टेट वगैरह को भी रेफर करने के लिए किया जाता है, अभी आगे मैं बताऊंगा। तो यहाँ पे आपका खैर हैंग्स ओवर हो जाएगा, A is the correct answer, ठीक है। क्यों टू एनीथिंग क्या है, ठीक है। एक बात बताइए, यहाँ पे टू से एनीथिंग है ना, हाँ यही है ना, टू से एनीथिंग ये हो जाए। अच्छा आप ये पूछ रहे हो एनीथिंग, हाँ ओके ओके मैं समझा देता हूँ, डोंट वरी। अब आपने कहा कि सर अगर टू से एनीथिंग होगा तो वहां से समथिंग लिखा हुआ है, तो एक चीज भाई ये देखना, ये जो आपका सम और एनी होता है ना, आपने पढ़ा होगा आई थिंक सो, जो आपका सम होता है ये हम पॉजिटिव सेंस में यूज करते हैं और एनी नेगेटिव में करते हैं। तो यहां देखिए he was too startled at first to say anything, something नहीं होगा एनीथिंग, क्योंकि ये जो टू है ये कैसी मीनिंग देती है, देखिए ना यहाँ पे मैंने आपको बता रखा नेगेटिव मीनिंग देता है। तो जब यहाँ बात हो रही है नेगेटिव रेफरेंस की, तो नेगेटिव रेफरेंस के लिए हम समथिंग तो लगा नहीं सकते, यहाँ पे एनीथिंग लगाना पड़ेगा, राइट, क्लियर है। उस टाइम मैंने एक्चुअली ये बात ध्यान नहीं दी, अच्छा करा आपने पूछ लिया, मैंने आपका कॉमेंट देख लिया, ठीक है। टू से समथिंग होगा तो क्यों टू से एनीथिंग किए हैं ना, टू से एनीथिंग ही होगा, टू से समथिंग नहीं होगा। वो मैंने फ्लो में पढ़ दिया होगा और अच्छा किया आपने पूछ दिया, तो ये आपका क्लियर हो गया, एनीथिंग ही होगा। और क्यों होगा वो बात भी आपको क्लियर हो गई, क्योंकि नेगेटिव के लिए एनी और पॉजिटिव के लिए सम, और टू से पक्की बात है कि नेगेटिव बात हो रही है, दैट्स वाई यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका एनीथिंग हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिएगा, ये भी हो गया। नेक्स्ट पे आते हैं, there were ten children in the class, six of which was crying. अब ये आपको बताना है, ठीक है, बहुत आसान है। मैं आपको देखिए एक छोटी सी बात बताना चाहूंगा जो आपको पहले से पता होगा। ये जो हु है और हुम है, इन दोनों का यूज हम करते हैं पर्सन के लिए, लिविंग बीइंग के लिए, ये भी पर्सन के लिए, ये भी पर्सन के लिए। ये जो आपका विच होता है इसका यूज हम करते हैं नॉन लिविंग के लिए, और ये जो आपका हुज होता है, हुज का यूज हम करते हैं पजेशन बताने के लिए, यानी अधिकार बताने के लिए। लेकिन इसमें एक छोटी सी बात आपको समझनी है, ये सब्जेक्ट, ये ऑब्जेक्ट, ये खैर सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों तरीके से काम कर सकता है। अब यहां देखिए, there were ten children in the class, class में कितने लड़के थे, आपने कहा दस बच्चे थे, सिक्स ऑफ विच, यहां पे किसकी बात कर रहे हैं हम, बच्चों की बात कर रहे हैं। तो देखिए विच का तो कोई लेना देना है ही नहीं है, इसको काट दीजिए। अब देखिए पर्सन के लिए ये भी है, पर्सन के लिए ये भी है, तो ध्यान ये देना है कि ऑफ क्या है, आपने कहा सर प्रेपोजिशन है। अगर ऑफ यहाँ पे प्रेपोजिशन है तो प्रेपोजिशन अपने बाद ऑब्जेक्टिव केस लेता है, तो यहाँ पे हमें ऑब्जेक्ट चाहिए, लेकिन ये हु जो है ना वो सब्जेक्ट को रेफर करता है, तो ये भी कट गया। हमारे पास बचा हुम।
तो यहाँ पे हुम एक ही जगह पे हुम वर क्राइंग, क्योंकि वर इसलिए लगेगा क्योंकि हम लोग बात किसमें कर रहे हैं, चिल्ड्रन की बात कर रहे हैं। तो अगर चिल्ड्रन की बात कर रहे हैं जो कि प्लूरल है तो उस वजह से ये वर लग गया, और यहाँ पे ये प्रेपोजिशन है तो उसका ऑब्जेक्टिव केस चाहिए, तो इस वजह से ये हुम लग गया। तो हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चौथा। अगला देखिएगा, you need to take some guidance in chemistry. अब जैसे ऑप्शन में एक चीज देखते ही हम काट सकते हैं कि यहाँ पे जो हमारा सब्जेक्ट है वो प्लूरल है, तो नीड्स तो होगा नहीं, इसको हमने काट दिया। अब यहाँ पे you need to taking लिखा हुआ है, देखो टू के बाद हमें वर्ब की पहली फॉर्म की रिक्वायरमेंट है, तो टू प्लस वर्ब की पहली फॉर्म इन्फिनेटिव होती है, तो टू टेकिंग भी हमने काट दिया। अब you need take, अब अच्छा ध्यान से देखें, ये हमारा सब्जेक्ट है और ये इसका मेन वर्ब है। अब जैसे कुछ बच्चों के दिमाग में ये चीज आती है कि सर ये जो नीड होती है, नीड तो मॉडल वर्ब होती है। भाई मैं मानता हूं मॉडल वर्ब होती है, तो जिसने भी आपको ये बात पढ़ा रखी है, अगर आप मेरे से पढ़े हो तो मैंने बताया है, या आपने जिससे भी पढ़ा होगा उन सर ने आपको ये चीज बताई होगी कि ये जो नीड होता है ये मॉडल वर्ब तो होता ही होता है और ये मेन वर्ब भी होता है, ठीक है, ये मेन वर्ब भी होता है। यहाँ पे ये मॉडल वर्ब के तरीके से काम नहीं कर रहा है, ये मेन वर्ब के तरीके से काम कर रहा है। तो दो मेन वर्ब या ऐसे कह लें दो फाइनाइट वर्ब एक साथ नहीं लिख सकते हैं, तो एक को मेन वर्ब और दूसरे को नॉन फाइनाइट वर्ब बनाना पड़ेगा। अच्छा ये सारी चीजें सुन के घबराइएगा नहीं कि फाइनाइट वर्ब क्या है, नॉन फाइनाइट वर्ब क्या है, ऐसा कुछ नहीं है। बस जो वर्ब सब्जेक्ट के अनुसार बदलता है या टेंस के अनुसार बदलता है उसे फाइनाइट कहते हैं। जिसपे सेंटेंस के टेंस का या सब्जेक्ट का कोई फर्क नहीं पड़ता वो हमारा नॉन फाइनाइट होता है। तो बस सिंपल सी बात ये कहना चाहता था, दो फाइनाइट वर्ब या दो मेन वर्ब एक साथ नहीं लिखा जा सकता, एक को फाइनाइट बनाएंगे दूसरे को नॉन फाइनाइट बनाना पड़ेगा, तभी जाकर के सही होगा, क्योंकि आप कभी ऐसे नहीं लिखते हैं ही वांटेड गो देयर नहीं लिखते हैं, ठीक है, ये गलत हो जाता है। तो हमेशा आप यहाँ पे टू लगाते हो, क्योंकि एक हमारा फाइनाइट वर्ब होता है जो इस सब्जेक्ट के अनुसार लगता है, ठीक है, टेंस के अनुसार लगता है, और दूसरे को हमें नॉन फाइनाइट बनाना पड़ता है। तो यानी कहने का मतलब ये हुआ कि हमारा नो एरर होगा, यानी जितने लोगों ने ए दिया है सबका करेक्ट आंसर है भाई। अगला देखिएगा, Monica has learn French for a long time. अब ये आपको बताना है, इसमें मुझे नहीं लगता किसी बच्चे को कोई दिक्कत होने वाली है, क्योंकि ये तो देख के ही किया जा सकता है। यहाँ पे देखिए टाइम मेंशन है, फॉर अ लॉन्ग टाइम, है ना। अब जैसे हमने ये देखा तो हमें समझ में आ गया कि यार ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस है, क्योंकि देखो हैज के बाद तो लर्निंग लगने का कोई तुक बनता ही नहीं है। यहाँ पे हैज बीन अगर लर्नट लिख देंगे तो ये सेंटेंस हो जाएगा पैसिव वॉइस में, और पैसिव वॉइस की कोई रिक्वायरमेंट है नहीं यहाँ पे, तो हैज बीन लर्निंग हो जाएगा। Monica has been learning French for a long time, लंबे समय से मोनिका जो है वो फ्रेंच सीख रही है। अगला देखिएगा, इफ समबडी अटैक्स यू, अगर कोई भी जो है आप पर अटैक करता है, you needs be able to defend yourself. सबसे पहले बात यही गलत हो गई कि यू के साथ हमने नीड्स लगा दिया, क्योंकि you plural subject होता है तो नीड्स की कोई रिक्वायरमेंट रही नहीं, तो हमने क्या किया कि इसको तो गलत कर दिया, तो नो सब्स्टिट्यूशन रिक्वायर्ड होगा नहीं।
अब अच्छा अगर गौर करिएगा तो यहाँ पे नीड के बाद बी आया है। अगर आप नीड को मेन वर्ब मानोगे तो बी भी हमारा एक तरीके से मेन वर्ब के तरीके से काम करता है। टू बी फॉर्म की कैटेगरी का जरूर होता है, लेकिन ये भी मेन वर्ब के तरीके से काम करता है, तो साथ में ऐसे तो नहीं लिख पाएंगे दोनों को, ठीक, गलत। नीड के बाद बीइंग, अब भाई ये जो बीइंग आपने जीरंड फॉर्म लिखी है नीड के बाद, कोई सेंस नहीं बनता, क्योंकि आईएनजी फॉर्म जीरंड हम वहां लिखते हैं जब हमें बताना हो कि कोई भी जो कार्य है वो प्रोसेस में है, तब हम कंटिन्यूअस फॉर्म बनाते हैं, तो ये भी गलत हुआ। तो एक ही चीज हमारा सही बनता है टू बी एबल, तो नीड टू बी एबल यानी B is the correct answer. The doctor, हाँ ये क्वेश्चन मेरी तरफ, देखो जिन क्वेश्चन को मैं अपनी तरफ से एक बार बोलूं कि ठहर जाइएगा, रुक करके थोड़ा समझ लीजिएगा, तो प्लीज रिक्वेस्ट है थोड़ा समझ लीजिएगा बाबा, उसमें जल्दबाजी मत करिएगा, ठीक है। अच्छा इसमें क्या है ना, थोड़ा सा आपको समझाना चाहूंगा, जैसे मैंने ये पढ़ा रखा है इन्फिनेटिव में, जैसे लेट है, बिड है, वॉच है, ये सारी वर्ब्स आपने सुनी होंगी, मेक है, एटसेट्रा। अच्छा ये जो हमारी वर्ब्स होती हैं ना, ये अपने बाद क्या लेती हैं, बेयर इन्फिनेटिव लेती हैं। अब आप कहोगे ये बेयर इन्फिनेटिव क्या होता है? बेयर मतलब जैसे हम कह सकते हैं ना, कोई वर्ब जो विदाउट टू हो, कहने का मतलब जैसे ये टू प्लस वर्ब की पहली फॉर्म हो गई, ये इन्फिनेटिव है। ये बेयर इन्फिनेटिव सिर्फ वर्ब की पहली फॉर्म, इसी को हम बेयर इन्फिनेटिव कहते हैं। जैसे एग्जाम में गलती कैसे देता है, जैसे लिखेगा he watched the boys to play there. अब कोई भी एक नॉर्मल स्टूडेंट जो बहुत ही सीरियसली अपनी पढ़ाई नहीं करता है, हवा में करता है, तो उसको लगेगा ये तो बिल्कुल सही है, इसमें किसी तरह की कोई गलती लगी नहीं रही, he watch the boys to play there. लेकिन जब आप इस बात को समझे रहोगे तो आपको पता चलेगा यहाँ पे वॉच दिया गया है और इसके साथ हम बेयर इन्फिनेटिव का यूज करते हैं वर्ब की पहली फॉर्म। तो टू प्लस वर्ब की पहली फॉर्म नहीं आएगा, वर्ब की पहली फॉर्म। तो यहाँ टू को अगर हटा देंगे तो सेंटेंस सही हो जाएगा, he watch the boys play there, ठीक है। अगर ये बात आप समझ गए तो थोड़ा सा ना एक एग्जाम्पल से भी भाई समझ लेना, जल्दबाजी मत करिए। जैसे मैंने कहा he bade me leave the party, अब अगर मैंने ये लिखा ही बेड मी, अगर मैं ऐसे लिखूं टू लीव द पार्टी, एक सेंटेंस और लिखूंगा, इसको भी गौर करिएगा, I was bade to leave, I was bade to leave the party. दोनों सेंटेंस में आपने पहले तो ये ध्यान दे लेना है कि जो पहला सेंटेंस ये लिखा हुआ है ये हमारा एक्टिव वॉइस का सेंटेंस है, देख रहे होंगे साफ साफ है, सब्जेक्ट के बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म। ये वाला जो देख रहे होंगे सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब आई है वाज और उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म है, ये हमारा पैसिव वॉइस है। तो देखिए जब इन सेंटेंस को आप ना एक्टिव वॉइस में लिखते हैं तो कोई टू लगाने की जरूरत ही नहीं है। तो यहां हमने किया ही बेड मी, टू हटा दीजिए, he bade me leave the party. लेकिन ये भी गौर करिएगा ये सेंटेंस भाई पैसिव वॉइस का है, यहाँ टू लगाना ही पड़ेगा, कोई चक्कर नहीं है, मतलब टू हटा ही नहीं सकते। कारण है उसके पीछे, क्योंकि आपने ये सब्जेक्ट लिखा और यहाँ बेड आपने ये वर्ब की तीसरी फॉर्म लिख दी। अब ये मेन वर्ब है और तुरंत इसके बाद मेन वर्ब लिख देंगे तो दो मेन वर्ब एक साथ तो पॉसिबल ही नहीं है आना, ठीक है। इसीलिए बीच में टू लगा करके इसको इन्फिनेटिव बनाना पड़ता है। तो हमने ये जरूर समझा है कि जो लेट बिड वॉच मेक हैं इनके साथ हम बेयर इन्फिनेटिव का यूज करते हैं, लेकिन कंडीशन बस बड़ी सिंपल है कि ये हमारा जब होगा तो एक्टिव वॉइस में होगा। जैसे देखा आपने, ये भी सेंटेंस एक्टिव वॉइस में था, ये भी सेंटेंस हमारा एक्टिव वॉइस में था, लेकिन ये सेंटेंस जैसे हमने पैसिव वॉइस करा तो यहाँ पे टू लगाना पड़ गया, ठीक है। अब अगर ये समझ गए आप सभी लोग तो यहाँ देखिए ये the doctor bid me to taking, ये तो हटा दीजिए, bade me to take, to take आगे हटा दीजिए, बेड मी टेक हो जाएगा, यानी तीसरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। पहले बताइए बात समझ में आई आप सभी लोगों को, क्लियर हो रही है ना आप लोगों को? एक बार प्लीज कमेंट कर दीजिएगा यहां तक कि अगर कोई डाउट नहीं है। आगे बढ़ते हैं। The song was so moving as all eyes became wet. अच्छा जी, अब यहाँ पे देखिए बड़ा सिंपल है, क्या लिखा है, the song was so moving, so moving as, so as. देखिए सो एज का हम लोग यूज करते हैं बेसिकली कंपैरिजन करने के लिए, है ना। दो डिफरेंट चीजों में जब हमें कंपैरिजन करना होता है, जैसे मैंने कहा कि Ram is as good as Shyam, Ram is as good as Shyam, है ना। जब दो डिफरेंट चीजों के बीच में हमें कंपैरिजन करना हो तो हम एज एज का यूज करते हैं। बट यहाँ पे एक्चुअली देखा जाए तो the song was so moving as, हम कोई कंपैरिजन तो कर ही नहीं रहे हैं जो हम सो एज लिखें। अगर मान लीजिए मैं इसी को ऐसे लिखता, Ram is not so good as Shyam, तो सिंपल सी बात है भाई, सो के साथ एज ना, यहाँ पे दैट लिख दीजिए, सही हो जाएगा। तो सो that यानी तीसरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिएगा, Ariel, Ariel was convinced that something fishy is going up behind his back, ठीक। अब इज गोइंग अप लिखा है, गो अप मतलब होता है इंक्रीज करना, ठीक है। गो अप मतलब क्या होता है, इंक्रीज करना। और एक आपने देखा होगा गो ऑन होता है, गो ऑन का मतलब होता है कंटिन्यू, कंटिन्यू, ठीक है। जैसे मैंने आपसे बोला व्हाट इज गोइंग ऑन, क्या चल रहा है, ठीक। तो यहाँ पे आप देखो गोज ऑन नहीं होगा, वाज गोइंग अप नहीं होगा, was going on. Ariel was convinced that something fishy, मतलब समथिंग फिशी मतलब कुछ बुरा, कुछ कॉम्प्लिकेटेड या कुछ षड्यंत्र, ठीक है, कंस्पिरेसी जो है उसके पीठ पीछे चल रही है, तो इज गोइंग ऑन हो जाएगा। अच्छा जी, अब यहाँ पे थोड़ा सा देखिएगा, यहाँ पे तो खैर ये हटा नहीं, आंसर ऑलरेडी टिक है तो आपको क्या ही बताना, लेकिन मैं समझा देता हूँ। यहाँ पे लिखा है Jamnalal Bajaj one of the few businessman who incurred the wrath of the British for supporting. अब गलती सिर्फ हमें उतने में पूछ रहा है। अब देखो ये क्या है, प्रेपोजिशन है ना, तो प्रेपोजिशन अपने बाद जब भी कोई भी वर्ब लेगा तो हमेशा जेरंड फॉर्म में लेता है, यानी आईएनजी फॉर्म में। तो ये तो सही है, नो सब्स्टिट्यूशन रिक्वायर्ड। जैसे मैं एक बता देता हूं, मैंने आपसे कहा ही इज कॉन्फिडेंट ऑफ, अगर मैं विन द मैच लिखूंगा तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि हमें पता है प्रेपोजिशन के बाद अगर कभी कोई वर्ब आता है तो वो हमेशा जेरंड फॉर्म में होता है, तो यहाँ पे विनिंग लिखिए। अच्छा, उसके पीछे अगर कोई आपसे कारण पूछे कि क्या कारण है तो आप कारण आराम से बता सकते हैं, क्योंकि देखो प्रेपोजिशन अपने बाद ऑब्जेक्ट लेता है, ऑब्जेक्ट या तो नाउन होता है या तो प्रोनाउन होता है, सिंपल, ठीक है। तो जीरंड हमारा किसके तरीके से काम करता है, नाउन के तरीके से काम करता है, तो इसलिए हम लोग आईएनजी फॉर्म लगाते हैं, तो करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। Our new accountant fall short in my expectation, भाई ये फ्रेज ही गलत लिखा हुआ है, ठीक है। अगर इसका मतलब आपको पता है तो मैं बता देता हूं, नहीं पता है तो वो भी बता देता हूं। अब जैसे देखिए ये एक्चुअली में होता है ना आपका फॉल शॉर्ट ऑफ, और इसका मतलब होता है fail to meet expectation, fail to meet expectation, ठीक है। यानी जैसे होता है ना कि कोई आपकी आ, मैंने आपकी कोई एक एक्सपेक्टेशन है, आप उसको कंप्लीट ना कर पाओ या उसको पूरा ना कर पाओ, ठीक है। अब जैसे मेरी कोई आपसे उम्मीद है और आप उस उम्मीद पे खरे ना उतरो, सिंपल सी बात है। तो मेरी आपसे उम्मीदें लगी हुई हैं और अगर आप उस उम्मीद पे खरे नहीं उतरते हैं तो मैं उसे फॉल शॉर्ट ऑफ बोलूंगा, मतलब फेल टू मीट एक्सपेक्टेशन। तो यहाँ पे देखिए यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी पहला, बाकी सारी चीजें क्या है, गलत है, ठीक है। अगला देखिएगा, a hole is in my pocket, ये देखिए गलत है, सेंटेंस ही गलत है। यहाँ पे अ होल आर देयर लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये हमारा नहीं होगा। अ होल तो सिंगुलर है तो आर तो होगा नहीं, अ होल देयर इज नहीं होगा, देयर इज अ होल हो जाएगा, there is a hole in my pocket. I will accept the responsibility while a time comes. अच्छा देखो यहाँ पे क्या लिखा ना, कह रहा है कि I will accept the responsibility, मैं जिम्मेदारी को एक्सेप्ट करूंगा वाइल अ टाइम कम्स। व्हेन, इसको एक तरीके से ये समझना, आपने आर्टिकल जब पढ़ा होगा तो आर्टिकल में आप लोगों ने देखा होगा कि जो हमारे ए एन होते हैं वो एक्चुअली में जो हमारे जनरल सेंस होता है उसके लिए यूज करते हैं। जब हम स्पेसिफिक सेंस की बात करते हैं तो उसके लिए द का यूज होता है। तो यहां पे कह रहा कि रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं तब लूंगा, तब मैं एक्सेप्ट करूंगा वाइल टाइम कम्स, जब वो सही समय आएगा। तो यहां पे पहली बात तो हम टाइम की जो बात कर रहे हैं वो स्पेसिफिक है, अगर वो स्पेसिफिक है तो ये अ नहीं लगेगा, यहाँ पे द लगेगा। तो पहले तो देखो यहाँ पे अ काट दो, यहाँ पे अ काट दो, एक ही बचता है व्हेन द टाइम. तो दिमाग लगाना ही नहीं है, हो जाएगा, ये देखते ही हो गया, ठीक है। व्हेन, व्हेन द टाइम हो जाएगा, वाइल लगेगा नहीं। अच्छा वाइल बेसिकली देखो हम यूज कैसे करते हैं, जैसे हमने कहा while the mother was cooking, जब माताजी खाना बना रही थी, I was playing, I was playing, मैं खेल रहा था। जब दो काम देखिए साथ साथ चल रहे होते हैं ना, हम वाइल उसके लिए भी लगा लेते हैं, और वाइल हम उनके लिए भी लगाते हैं जब हमारा टाइम टेकिंग एक्शन होता है। तो खैर उसमें घुसेंगे तो बहुत लंबा हो जाएगा, तो यहाँ पे ये हो जाएगा। There was an argument about if we shall move to another city, ठीक है। अब ये देखो कौन कौन स्टूडेंट बता सकता है, इज देयर एनीवन? ये आप लोग आंसर दीजिए। बैटरी लो हो गई है, तब तक मैं चार्जर लगा देता हूँ, ठीक है, लैपटॉप एक सेकंड रुकिए। देख रहे हैं आप लोग, सारा काम मुझे ही करना पड़ता है। चलिए जी, क्या आंसर दिया आप लोगों ने? A, about if we should move. Okay, चलिए मैं आपको एक बात बताता हूं। आपने कभी वेदर के बारे में अगर सुना होगा, नहीं सुना होगा तो मैं थोड़ा सा आपको समझा देता हूं। ये जो वेदर है ना, इसका यूज हम तब करते हैं जब कोई डाउट हो हमें किसी चीज को लेकर के, या हमें चॉइस करना हो। यानी चॉइस करने का मतलब जब दो से ज्यादा चीजें हम, डाउट कब होता है? अगर कोई चीज एक ही आपके पास है, क्या उसमें कोई डाउट होगा? आपने कहा नहीं। डाउट तब होगा जब हमारे पास ऑप्शन दो या दो से ज्यादा होता है। उसी तरीके से चॉइस हम कब करते हैं? अगर हमारे पास मान लीजिए एक ही रिमोट है तो कोई चॉइस है? आपने कहा नहीं। चॉइस भी तब होता है जब हमारे पास दो या दो से ज्यादा चीजें होती हैं। अब जैसे मैंने आपसे एक एग्जाम्पल के तौर पे बात करा कि we have some doubt, we have some doubt, मुझे कुछ डाउट है। अब अगर मैं यहाँ पे ऑप्शन आपको दे दूं और मैं लिखूं he will return, he will return, और आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि इनका यूज हम किसके लिए करते हैं? अनसर्टेनिटी के लिए करते हैं, अनसर्टेनिटी, ठीक है। कैसे पता? क्योंकि देखो जहां पे डाउट होगा या जहां पे चॉइस होगा तो अब ऐसी बात है वो क्या है, अनसर्टेनिटी ही तो है, राइट। तो अब यहां पे देखिए वी हैव सम डाउट, हमें थोड़ा डाउट है, ही विल रिटर्न. तो जब कह ही दिया कि थोड़ा सा डाउट है तो मतलब अनसर्टेनिटी बता रहा है। अनसर्टेनिटी के लिए हमें क्या यूज करना पड़ेगा? वेदर का यूज करना पड़ेगा। अब सेंटेंस में था कि देयर वाज एन आर्ग्यूमेंट, एक आर्ग्यूमेंट था, बहस थी, About whether we shall move to another city, कि हम दूसरे शहर जाएंगे कि नहीं जाएंगे। अब देखो यहां पे डाउट है वो ना, अब उसको डाउट है कि दूसरे शहर जाएंगे कि नहीं जाएंगे। अब यहां पे अनसर्टेनिटी शो कर रहा है भाई, अगर अनसर्टेनिटी शो कर रहा है तो अनसर्टेनिटी के लिए वेदर का यूज होता है, बाकी चीजें नहीं होती हैं, ठीक है। ये सब पढ़ना पड़ेगा आप सभी लोगों को। और मैं आपको एक बात और बताता हूं कि जब आप एग्जामिनेशन के अंदर बैठेंगे, अभी यहाँ पे आप बहुत हल्के हैं हर चीज से, एग्जाम में इतने हल्के नहीं रहेंगे आप, एग्जामिनेशन के अंदर आपके ऊपर प्रेशर रहेगा और आपका दिमाग अगर काम नहीं किया तो ये सारी चीजें आपको फंसा देंगी। आपके शिफ्ट में ऐसे चार क्वेश्चंस आ गए तो सोचिए फिर आप कहाँ पे स्टैंड करते हो, तो फिर तो दिक्कत है आप सभी लोगों के लिए ना। तो इन चीज़ों को भी थोड़ा ख्याल रखिए मेरे भाई आप सभी लोग। अच्छा एक चीज़ और पूछ लूँ आप लोगों से, लगे हाथ ये भी देख लीजिए। अब जैसे मान लीजिए मैंने आपसे कहा we have little doubt, we have, जब आप मेंस या सीपीओ की तैयारी कर ही रहे हो या 24 की तैयारी कर ही रहे हो तो ये सब जानना चाहिए। वी हैव लिटिल डाउट, यहाँ पे मैंने बोला ही विल रिटर्न, अब आपको यहाँ पे फिल करना है क्या होगा। अब जिनको ना पता है, बिना टाइम आपका वेस्ट किए मैं आपको बता देता हूं। अब यहाँ पे कह रहा we have little doubt, little का मतलब क्या होता है? आपने कहा सर लिटिल का मतलब होता है ऑलमोस्ट नथिंग। अगर हिंदी में बोलें तो क्या बोलेंगे? मैंने कहा ना के बराबर। कह रहा है कि मुझे जो है ना, हमें जो है ना के बराबर डाउट है, मतलब हमें डाउट ही नहीं है। अगर हमें डाउट ही नहीं है तो मतलब वो क्या है, वो किसी भी चीज को लेकर के सर्टेन है, ठीक है। यहां पे उसे कुछ डाउट था तो वो अनसर्टेन था तो वेदर हो गया, उसे कोई डाउट ही नहीं है तो इसका मतलब ये हो गया कि वो भाई सर्टेनिटी है, और सर्टेनिटी के लिए हम क्या यूज करते हैं, दैट। तो ये आपको पता होना चाहिए कि अनसर्टेनिटी के लिए हम क्या यूज करते हैं, वेदर, और सर्टेनिटी के लिए क्या यूज करते हैं, दैट। आगे देखिएगा, यहाँ पे लिखा है the place was not cold only and also. ये तो आसान है, देखो जैसे यहाँ पे नॉट ओनली ऑल्सो तो समझ गया, नॉट ओनली बट ऑल्सो वाला सीन है, और एक ही जगह पे ये ऑप्शन है not only cold but also, तो ये हमारा हो जाएगा, ठीक है। हाँ, ऑलमोस्ट नथिंग मतलब ना के बराबर है ना। अगला देखिएगा, many a person are unable of distinguish right from wrong. भाई आपको एक बात बताना चाहूंगा, शायद आपको पहले से पता हो, ना पता हो तो सीख लीजिएगा। ये जो मेनी होता है, मेनी के बाद हम लोग प्लूरल नाउन लिखते हैं, ये बात तो आप सबको पता होगा। लेकिन ये भी ध्यान रखिएगा, अब अगर मेनी है और मेनी के बाद अगर ए या एन आ जाता है तो इसके बाद नाउन सिंगुलर है तो वर्ब होगी आपकी सिंगुलर, ठीक है। अच्छा, बहुत सारे स्टूडेंट को ये लगता है ना कि ये मेनी ए एन, खैर लड़का इतना सोचता ही नहीं है, और मैं तो ये भी कहूँगा कि सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर हमें इतना भी पता रहे हमारा एग्जाम में काम हो जाएगा कि भाई मेनी के बाद प्लूरल नाउन आता है और मेनी के बाद ए एन आ गया तो नाउन हमारा क्या होगा, सिंगुलर होगा। अगर नाउन सिंगुलर होगा तो फिर वर्ब भी हमारा सिंगुलर होगा। लेकिन आपको बताना चाहूँगा जो मेनी का मीनिंग कन्वे होता है वही इसका भी होता है, मतलब both have the same meaning, meaning में कोई डिफरेंस नहीं होता। ये ए लगाने से आप ये मत समझिएगा कि यहाँ पे एक की बात होने लगी है, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं होता। ये हम लोग ट्रांसलेशन कर लेते हैं ना, जब हम हिंदी में अनुवाद कर लेते हैं तो हमें हमारे हिसाब से लगता है तो ये तो एक है, बट ऐसा नहीं है, both have the same meaning but structure is different. तो यहाँ पे देखिए मेनी अ पर्सन आर नहीं होगा, यहाँ पे मेनी अ पर्सन एक तो इज हो जाएगा, और यहाँ पे इज वाला एक ही हमारे सामने है, वो कौन सा है, आपने कहा सर तीसरा है, C is the correct answer.
अगला देखिएगा, we are coping the problems with the best of our ability. अब इसका हमें आंसर करना है। अब देखो जी, अगर मैं इसकी बात करूं आपसे तो कोप विद होता है और ये बहुत बार आता है, ठीक है, एग्जामिनेशन के अंदर। कोप विद मतलब क्या होता है? कोप विद मतलब होता है मैनेज करना, कोप विद मतलब होता है मैनेज करना, और ये एग्जाम में कई बार पूछे जाते हैं। कोपिंग इन लिखा था, गलत हो गया। यहाँ कोपिंग द प्रॉब्लम गलत हो गया, cope with the problems to, यानी third is the correct answer, यानी सी हो जाएगा। I have been working with children before so I know what to expect, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे लिखा है I am, अब यहाँ पे है I work with children before so know I what to expect. अब क्या है, वो कह रहे हैं कि वो बच्चों के साथ पहले भी काम कर चुका है, तो सो I know, तो इसलिए मुझे पता है व्हाट टू एक्सपेक्ट, ठीक है। अब यहाँ पे I am working, काम तो कर नहीं रहा है, वर्क होगा नहीं, I have worked, ठीक है। तो ये जो बिफोर होता है ना, बिफोर मतलब होता है बैकवर्ड फ्रॉम द पास्ट, यानी कोई ऐसा एक्शन जो पास्ट में हो चुका है वो उसको रेफर करता है। तो वो काम जो है वो बच्चों के साथ कर चुका है, तो वो एक्शन कंप्लीट एक्शन है, और कंप्लीट एक्शन को रेफर करने के लिए एकमात्र हमारे पास ऑप्शन जो है वो क्या है, बी है, ठीक है। वर्किंग नहीं होगा, वर्किंग जो यहाँ पे कह रहा है, क्या नाम है इसका, लोकेंद्र, लो, आप सुनिए, आप अगर यहाँ पे इसको करेंगे I am working तो ये हमारा कंटिन्यूअस फॉर्म हो जाएगा। कंटिन्यूअस फॉर्म भाई हम तब यूज करते हैं जब ये कोई प्रोसेस चल रहा हो, ठीक है, तो वो नहीं होगा। तो अगर जैसे मैंने लिखा I have done this before, मतलब मैं पहले ये चीज कर चुका हूं, ठीक है, तो बिफोर से ये चीज पता चल गई कि ये काम पहले भी हो चुका है, एक्शन डन है। अगला देखिएगा, she are having two brothers and three sister. देखिए जब हम पोजीशन की बात करते हैं तो उसके लिए हम हैव फॉर्म का यूज करते हैं, टू हैव फॉर्म। तो कह रहा है कि उसके दो भाई हैं और तीन बहनें हैं, तो यहाँ पे सी हैज हो जाएगा, she has two brothers and three sisters. अगला देखिए, if you had asked me I had told you not to invest in that property. ये कंडीशनल है और मैं आपको गारंटी देता हूं कंडीशनल से कम से कम एक क्वेश्चन आपको टकराएगा ही टकराएगा, और वो एक क्वेश्चन देखिए कुछ भी आ सकता है, बस तीन ध्यान रखिएगा यहाँ पे। वो ये है, अगर कभी आपको इफ देखने को मिलता है, सब्जेक्ट देखने को मिलता है, और अगर वर्ब की पहली फॉर्म देखने को मिल जाए, अगर इफ मिलता है, सब्जेक्ट मिलता है तो वर्ब की सेकंड फॉर्म देखने को मिल जाए, इफ मिलता है, सब्जेक्ट मिलता है, हैड मिलता है और वर्ब की थर्ड फॉर्म देखने को मिल जाए। तो देखो इस कंडीशन में क्या होगा, इफ और सब्जेक्ट के बाद वर्ब की पहली फॉर्म आया, तो यहाँ सब्जेक्ट के बाद विल और वर्ब की पहली फॉर्म। एक्चुअली देखिए क्या होता है ना कि कभी-कभी ऐसा है कि विल, विल ही नहीं आता, विल की जगह मे भी आ सकता है, उसकी जगह कैन भी आ सकता है। तो अगर जब आप कोई प्रोबेबल सिचुएशन बताते हैं, मतलब ऐसी किसी एक्शन के बारे में बात करते हैं जो भविष्य में होगा, तो उसके लिए विल लिख देते हैं। अगर हम एक ऐसे एक्शन की बात करते हैं जिसके होने की संभावना यानी पॉसिबिलिटी है तो मे लिख देते हैं। अगर हमें एबिलिटी बतानी हो तो कैन लिख देते हैं। तो इसकी जगह अगर कभी मे आ जाए या कैन आ जाए तो घबराइएगा नहीं, आ सकता है, वो डिपेंड करता है सेंटेंस के कॉन्टेक्स्ट पे। पॉसिबिलिटी है तो मे, एबिलिटी है तो कैन। उसी तरीके से इधर भी सब्जेक्ट आ जाएगा, वुड आ जाएगा, फिर वर्ब की पहली फॉर्म आती है। तो यहाँ पे भी वही चीज़ है कि अगर पॉसिबिलिटी होती है तो माइट आ जाता है, अगर एबिलिटी पास्ट की होती है तो कुड आ जाता है। और उसी तरीके से इधर क्या होगा कि आपका सब्जेक्ट आता है, उसके बाद वुड आता है, फिर हैव आती है, फिर वर्ब की तीसरी फॉर्म आती है। और सेम कंडीशन यहाँ भी अप्लाई होता है कि अगर मान लीजिए पॉसिबिलिटी है तो माइट, अगर एबिलिटी है तो कुड भी लग सकता है। माइट है वर्ब की थर्ड फॉर्म, कुड है वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो यहाँ तो आपको समझ में आ गया होगा कि एक ही ऑप्शन हमारे पास सही है, वो भी आपका कौन सा सही है, पहला, A is the correct answer. बाकी चीजें भी मेरे भाई ध्यान रखना। अगला देखना, the stain can be remove. देखो सब्जेक्ट के बाद अगर कभी मॉडल वर्ब आ जाए और मॉडल वर्ब के बाद वर्ब की पहली फॉर्म है तो ये हमारा एक्टिव वॉइस होता है। पैसिव क्या होता है, सब्जेक्ट लिख लो, मॉडल वर्ब लिख लो, बी लिख लो, वर्ब की थर्ड फॉर्म लिख लो, ये हमारा क्या हो गया, आपने कहा ये पैसिव वॉइस हो गया। अब यहाँ पे आप देखना कैन बी रिमूव्ड आना चाहिए, तो आपका जो हो जाएगा वो तीसरा। अच्छा वहां पे रिमूव्ड थ्रू भी लिखा हुआ है तो थ्रू नहीं लगेगा, the stain can be removed with lime juice, मतलब ये जो चीज है ना इससे हम हटा सकते हैं, ठीक। तो जैसे हमारा कोई टूल होता है, इंस्ट्रूमेंट होता है, तो उन सारी चीज़ों के लिए हम क्या लगा देते हैं, विद लगा देते हैं, उस रेफरेंस में विद लग जाएगा। थ्रू का कोई मतलब वहां पे है नहीं, तो ये मत हटा, ये मत लगाना, ठीक है, विद विद लगाना, with with C is the correct answer, not first, ठीक है। अगला, I bet you, I bet, I bet you can't beat me by chess. अब देखिए यहाँ पे ना मुझे ऐसा लगता है पर्सनली बहुत सारा लड़का कंफ्यूज हो सकता है जिनको ना पता हो। देखो मैं आपको समझाता हूँ एक्चुअली ये होता क्या है, एक फ्रेज याद रखिएगा, beat someone at something, beat someone at something. इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है किसी को डिफीट करना, यानी किसी को हराना। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा था, बीट, उसके बाद मी, यहाँ पे एट चेस हो जाएगा, एट चेस, बाई चेस नहीं होगा। बाई एक्चुअली यूज करते हैं मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन के लिए, बाई कार बाई बस, है ना, वहां पे इन द चेस लिखा हुआ है। अब देखो जो हिंदी माध्यम के स्टूडेंट्स होते हैं उनके साथ एक दिक्कत, ये क्या टू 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 कर रहा है, थोड़ा सा रुक जाइए। अच्छा उनके साथ क्या दिक्कत होती है, वो ट्रांसलेट कर लेते हैं, उनको लगता है I bet you can't beat me in the chess, chess में, समझ रहे हो? <laughs> तो उनको लगता है चेस में मुझे नहीं हरा सकते, तो उनके हिसाब से वो सही होने लगता है, बट वो भी चीज गलत है ना, इन मत लिखिएगा। यहाँ पे जो आपका हो जाएगा एट हो जाएगा, एट, क्योंकि बीट समवन एट समथिंग मतलब होता है किसी को डिफीट करना यानी किसी को हराना, ठीक। अगला देखिएगा, यू हैव नॉट शोड, ये तो देखो गलत है, हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, तो भाई वर्ब की थर्ड फॉर्म ना ये है ना है, यहाँ पे शोन तो लिखा गया है लेकिन यू के साथ हैज नहीं आएगा ना, तो यहाँ पे एक ही सही है हमारा चौथा। The child put a ladder on the wall and climbed up, ठीक है, ये बहुत आसान है, मुझे लग रहा है कि आ, किसी को आइडिया है क्या इसके बारे में, कोई भी लड़का?
The child put a ladder on the wall. आप कभी मेट्रो में गए हो क्या? मेट्रो में अगर आप गए होंगे तो वहां पे देखिए प्रॉपर लिखा रहता है, जैसे वो कहेगा ना अगेंस्ट द डोर नहीं खड़ा होना है आप सभी लोगों को, ऐसा टेक लेकर के ना जो सपोर्ट लेके हम खड़े हो जाते हैं, अगेंस्ट द डोर नहीं खड़ा होना है। तो the child put a ladder on the wall and climbed up नहीं, अगेंस्ट द वॉल, ठीक है, against the wall and climbed up. तो over wall, above the wall वो लिखा है, वो सब गलत है, यानी यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, ए। अच्छा, ये सारे जो क्वेश्चन है ना ये बड़े फ्रिक्वेंटली और आम बोलचाल की भाषा में प्रयोग भी किए जाते हैं, देखे सुने जाते हैं, तो इसमें लड़कों को दिक्कत नहीं होती। ऐसे क्वेश्चन में दिक्कत हो सकती है। ऐसे क्वेश्चन में दिक्कत क्या होती है मैं वो बताता हूँ। I suggest you to see a solicitor लिखा हुआ है, वो कहेगा आधे लाइन का क्वेश्चन है सर, इसमें दिक्कत क्या ही हो सकती है। अगर आप ध्यान से इसको पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा ये जो सेंटेंस लिखा गया है ये इनडायरेक्ट स्पीच में लिखा गया है। इनडायरेक्ट स्पीच, क्योंकि सेंटेंस का स्ट्रक्चर आपको अटपटा नहीं लग रहा है, यहाँ पे सब्जेक्ट लिखा, उसके बाद यहाँ पे वर्ब लिखा, फिर सीधा यू टू सी लिख दिया। तो अगर मैं इसको I am suggesting, तो खैर ये तो गलत है, इसको हटा दो। I suggest that you to see a solicitor लिखो, यहाँ सजेस्ट यू दैट लिख रहा हो। अब हमें पता है कि जब हम इनडायरेक्ट स्पीच लिखते हैं तो हमें जो कंजंक्शन लिखना है वो इसके बीच में लिखना है, ठीक है, और अगर यू के बाद अगर कंजंक्शन लिख दोगे तो वो गलत हो जाएगा, तो हमारा बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे कुछ लोगों ने ए भी दे दिया, अच्छा जी बहुत बढ़िया बेटा, नशा रिंकी जी का भी उतरा नहीं है, अदरक कम लिया करिए चाय में, है ना, और उसको अलग से फांका मत किया करिए। तो आई सजेस्ट यू, उसके आई सजेस्ट दैट यू वहाँ पे ये लिखिएगा, यानी बी करेक्ट आंसर होगा। यहाँ पे देखिए I was being depressed when you called, you called, I was being depressed, passive में बना है, ठीक है। जब तुमने कॉल किया था I was feeling depressed, I was going depressed नहीं, डिप्रेशन फील किया जाता है, जा नहीं रहा है, तो बीइंग, बीइंग डिप्रेसिंग ये नहीं, डिप्रेस्ड। अगला देखिएगा, I will not go to the party lest you will not promise to accompany me. अच्छा जी, ये कितने लोग कर सकते हैं इस क्वेश्चन को? मुझे लग रहा है कि करने को तो सर कोई कर सकता है। चलिए एक बार ये क्वेश्चन का आंसर मुझे बताइएगा, समझ में आ रहा है ना सभी लोगों को? देखिए क्लास आज की भाई लंबी चलेगी तो घबराना नहीं है आप सभी लोगों को, लग के रहिएगा आप सभी लोग, ठीक है, जिससे मुझे भी जिससे मुझे भी मोटिवेशन मिले कि हमारे स्टूडेंट्स हमें बीच में छोड़ के नहीं जाते, आखिरी तक हमारा साथ देते हैं, ठीक है, जिससे पढ़ाने में मज़ा आए, क्योंकि मैं सारी क्लासेस आप सभी लोगों को फ्री में देता हूँ, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग तब तक टिके रहेंगे, ठीक है, जब तक मैं पढ़ाऊँगा। अनटिल यू, अच्छा आपका मुंह इधर आइए, लिखा I will not go to the party lest you will promise to accompany me. जैसे मैंने बोला unless you talk to me पहले ये समझा देता हूँ। अनलेस क्या बताता है, कंडीशन बताता है, और इसका मीनिंग क्या होता है, इफ नॉट होता है, ठीक है। ये जो अनटिल होता है, अनटिल टाइम बताता है, और इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग टिल नॉट होता है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर ये देखिए until you should, if you will, unless you, तो वो कह रहा है I will not go to the party, मैं पार्टी तब तक नहीं जाऊंगा unless you will promise to accompany me, ठीक है, ये लिखा था। तो जब तक तुम मेरा साथ नहीं दोगे, ये कंडीशन है। अगर ये कंडीशन है तो आपको पता है कंडीशन के लिए क्या हो जाएगा, अनलेस हो जाएगा। यहाँ पे इफ मत लगाना, ठीक है, यहाँ पे अनटिल मत लगाना क्योंकि टाइम की बात हो रहा है। तो अब कुछ बच्चों के दिमाग में ये चीज़ आ सकती है, सर यहाँ पे इफ भी तो दिया हुआ है, ठीक है, इफ के साथ यहाँ पे विल नहीं आएगा, इस बात को ध्यान रखना। तो ये भी कट गया, तो बचा हमारे साथ मिला जुला करके क्या एक चौथा, ठीक है। तो यहाँ पे यही लिखना आप लोग कि unless you promise to accompany me. पहले बताओ कोई डाउट तो नहीं है, कोई डाउट नहीं है। अब जैसे इसी को देख लो ना, unless you talk to me you can't know the truth, कह रहा कि जब तक तुम मुझसे बात नहीं करोगे तुम्हें सच्चाई का पता नहीं चल सकता। Unless you talk to me you can't know the truth. देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ना भाई, अनलेस कंडीशन बता रहा है, तो इस बात को भी ध्यान रखना। अगला देखना, she is not ready for marriage isn't it. देखो जरा यहाँ पे ध्यान से, अब ये जो लिखा हुआ है आपका, ये एक स्टेटमेंट है ना, she is not for not ready for marriage isn't it. तो जब भी क्वेश्चन टैग आए तो पहले यहाँ पे सेंटेंस देखना, सेंटेंस किसमें है, नेगेटिव, तो इधर क्या होगा, पॉजिटिव, सिंपल सी चीज़ है। तो यहाँ पे देखो ये तो पहले काट दो। अब यहाँ पे आपने कहा इज सी है और इज इट है, और यहाँ पे दो चीज़ें लिखी जाती है, एक हेल्पिंग वर्ब लिखा जाता है, दूसरा प्रोनाउन लिखा जाता है, ठीक है जी। और ये हेल्पिंग वर्ब प्रोनाउन का रेफरेंस कहाँ से लेना है, इस सेंटेंस से लेना है। यहाँ पे सी है तो उधर भी सी जाएगा, तो यहाँ पे इट तो किसी भी हाल में नहीं होगा, तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिएगा, he was considered a genius by his school headmaster, ये आपको बताना है। अब यहाँ पे एक बार को, कोई भी इसको थोड़ा ट्राई करेगा क्या, कोई भी स्टूडेंट? देखो मैं एक थोड़ा सा बताता हूँ। ये देखिए सब्जेक्ट है और सिंगुलर सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट सिंगुलर है तो हेल्पिंग वर्ब भी आपका क्या हो गया, singular helping. He was considered, वह कंसीडर किया जाता था। ऑब्वियस सी बात है, ये सेंटेंस हमारा पैसिव वॉइस में बना हुआ है और यहाँ लिखा भी है बाय हिज स्कूल हेडमास्टर, ठीक है। तो अब यहाँ पे वाज टू बी कंसीडर कहाँ से आ गया, गलत है, वाज के बाद बीन लगता नहीं, वाज कंसीडरिंग पैसिव वॉइस में है तो कंसीडरिंग होगा नहीं, तो यहाँ पे ए करेक्ट आंसर हो जाएगा पहला, ठीक है। अगला देखिएगा, why not you to be a good boy and sit down.
अब देखो इसमें क्या हो जाएगा, why not you be, not you to be, देखिए स्ट्रक्चर ही गलत है उसका। और यहाँ पे being, why, uh, you are not being नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ये क्वेश्चन वर्ड है। तो भाई देखो क्वेश्चन वर्ड के बाद तो एक बार हेल्पिंग वर्ब लिखोगे ना, फिर सब्जेक्ट लिखोगे, तो यहाँ पे यू आ गया, यहाँ पे यू आ गया, एक ही सही हो पाएगा, वाई डोंट यू बी। तो डोंट में क्या हो गया आपका, हेल्पिंग वर्ब है, सब्जेक्ट है, फिर उसका मेन वर्ब भी आ गया, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका, फोर्थ हो जाएगा। Fourth is the correct answer, don't you be, है ना, ये चीज हो जाएगा। अगला देखिएगा, I am not use to drink coffee. एक चीज यहाँ पे ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट, मैं आपको एक कॉन्सेप्ट बताता हूँ। ये जो यूज्ड टू है, आप लोगों ने सुना होगा, यूज टू को सारे स्टूडेंट जानते होंगे कि ये क्या होता है। आपने कहा ये सर मॉडल वर्ब होता है, और इसमें बस इतना ध्यान रखना है कि ये पास्ट हैबिट बताता है, पास्ट हैबिट। जैसे मैंने कहा I used to travel by car, मतलब ये हुआ कि मैं कार से ट्रेवल किया करता था। तो जब कभी भी आपको पास्ट हैबिट बतानी हो तो हम यूज टू मॉडल का यूज करते हैं। तो मैंने कहा I use to travel by car या I use to travel by metro. लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आपको नोट करके और समझनी है कि जब कभी भी सब्जेक्ट आए और सब्जेक्ट के बाद मान लीजिए कभी भी इज, एम, आर या फिर वाज या वर आता है और इसके बाद अगर आप यूज टू लिखते हैं, ठीक है, तो इसके बाद हम वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगाते हैं। ऐसा क्यों होता है मैं वो भी समझा देता हूँ। जब कभी भी आप सब्जेक्ट लिखते हो, सब्जेक्ट के बाद अगर is, am, are, was, were ये भी लिखते हो, इसके बाद ये जो यूज टू आता है ना, तो ये मॉडल वर्ब नहीं रह जाता। अब ये मॉडल वर्ब है ही नहीं है यूज टू। अब ये जो यूज टू यहाँ पे लिखा गया है, ध्यान से समझना इस बात को, ये हमारी एडजेक्टिव फ्रेज होती है, ये एडजेक्टिव फ्रेज होती है और इस एडजेक्टिव फ्रेज में ये जो टू लिखा होता है टू, ये हमारी प्रेपोजिशन होती है। और मैंने आपको बताया है कि प्रेपोजिशन के बाद जब कभी भी अगर हमें वर्ब लिखनी है तो हमेशा आईएनजी फॉर्म यानी जिरंड फॉर्म में लिखना होता है, तो दैट्स वाई ऐसा होता है। लेकिन कभी भी अगर डायरेक्ट सब्जेक्ट के बाद आ जाए, जैसे सब्जेक्ट है और इस सब्जेक्ट के बाद डायरेक्ट अगर आपने यूज टू लिख दिया तो ये एक्चुअली में मॉडल वर्ब हो जाती है और इसके बाद वर्ब की पहली फॉर्म लिखना है, ये तो मॉडल वर्ब है। लेकिन अगर कभी भी टू बी फॉर्म है, अगर इसके बाद आप यूज टू लिखते हैं तो वो एडजेक्टिव फ्रेज हो जाती है, उसमें टू प्रेपोजिशन होता है, प्रेपोजिशन अपने पास जिरंड फॉर्म लेता है, तो वहां पे वो हो जाएगा। तो इस वजह से यहाँ पे I am not use to drinking, ये सब हटा दीजिए, यहाँ पे जो आपका हो जाएगा नॉट यूज टू ड्रिंकिंग, यहाँ ड्रिंक लिखा था ना, तो A is the correct answer. पहले बताओ भाई समझ में आ गया सभी लोगों को? आ गया, बढ़िया। He has being put behind prison for life, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है अगर आप समझ पाओ। जैसे यहाँ पे पहली बात तो ये अच्छा ये वाली बात बोलते ही दिमाग में नहीं आता, ये पहली बात तो ये तो जो टिकटॉक टिकटॉक चलते है वो गाना नहीं आ जाता दिमाग में। खैर वहाँ डिस्ट्रैक्ट नहीं होना, हैज़ के बाद बीइंग तो नहीं आएगा, पहली बात तो बीन आएगा। ऑप्शन में देखेंगे बीन काट दिया, यहाँ बीन है, पुट इन है, यहाँ पे बीन पुट बिहाइंड है। अब आपको दिक्कत ये हो रही होगी कि सर यहाँ पे इन लिखें या यहाँ पे बिहाइंड लिखें, तो देखिए he has been put in prison, क्योंकि बात यहाँ आप किसकी कर रहे हो, प्रिजन की कर रहे हो। अगर हम प्रिजन की बात करते हैं, जेल की बात करते हैं, कहीं कहीं ये इनक्लोज्ड एरिया होता है, यानी जो चारों तरफ से घिरा होता है, तो उसके लिए हम बिहाइंड का यूज़ करेंगे नहीं, उसके लिए हम इनका यूज़ करेंगे, तो हमारा क्या हो जाएगा, B is the correct answer. ये सिंपल था, इसको हम इस तरीके से समझ सकते थे, ठीक है, समझे भाई। अगला देखो फिर इसी बात पे अगर समझ गए तो लिखा हुआ है कि I am really looking forward. अरे ये तो बहुत आसान है, ये बहुत पूछा जाता है। जैसे ये जो होता नहीं है आपका looking forward to, with a view to, given to, taken to, ठीक है, तो टेकन टू है, गिवन टू है, विद अ व्यू टू है, लुकिंग फॉरवर्ड टू है, और ऐसे बहुत होते हैं, जैसे एडिक्टेड टू है, है ना, और आपका एडमिटेड टू है, और पे अटेंशन टू है। तो इनके बाद हमेशा हम लोग जिरंड फॉर्म का यूज करते हैं, जिरंड फॉर्म, ठीक है। जैसे मैंने कहा they pay no attention to shouting, they pay no attention to shouting. देखो पे नो अटेंशन के बाद क्या लिखा, जिरंड फॉर्म लिखा। तो यहाँ पे लुकिंग फॉरवर्ड टू मीटिंग, यानी आंसर क्या हो जाएगा आपका, A is the correct answer. यहाँ देखिए he is bent, bent to harm my reputation by false accusation. ये अगर किसी को नहीं पता होगा तो मैं आपको खैर बता देता हूँ। देखो ये जो पूरी फ्रेज होती है ना वो ऐसा कुछ होता है, बेंट ऑन लिखते हैं, बेंट ऑन हार्मिंग। अगर इसमें ऐसे भी देख सकते हो कि बेंट के बाद जो ये ऑन लिखा है ये तो प्रेपोजिशन है, तो प्रेपोजिशन हमेशा अपने बाद जिरंड फॉर्म लेगा। अगर वर्ब आएगी तो वो जिरंड फॉर्म ही लेगा, आईएनजी फॉर्म ही लेगा, ठीक है। और इसका मतलब होता है to be very determined to harm, यानी अगर किसी ने टू बी वेरी डिटरमाइंड, अगर किसी ने दृढ़ निश्चय कर लिया है क्या करने के लिए, चोट पहुंचाने के लिए, हार्म करने के लिए, उसे बोलते हैं बेंट ऑन हार्मिंग। तो बेंट ऑन हार्मिंग का मतलब होता है to be very determined to harm. तो यहाँ पे बेंट ऑन हार्मिंग लिख लीजिएगा, ठीक है, यानी A is the correct answer, A A A, ठीक। अगला देखिएगा, each one of them were wearing a face mask for protection. देखो भाई हमने आपको बताया होगा और आपको भी पता होगा, जैसे ईच हो गया आपका, एवरी हो गया, ईदर हो गया, नीदर हो गया, इनके बाद जो आपका नाउन आता है वो आपका सिंगुलर होता है और ये जो वर्ब होता है वो आपका सिंगुलर होता है। लेकिन अगर कभी भी आप ऐसे कुछ देखें ना, ईच है आपका, अगर ईदर है, नीदर है, नन है, इनके बाद अगर आपका ऑफ आता है तो नाउन क्या होता है, आपने कहा प्लूरल होता है, जो वर्ब क्या होती है वो सिंगुलर होती है। तो ईच वन ऑफ देम, ये सिंगुलर लिखो ना यहाँ पे आप, वाज हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है, यानी was wearing, B is the correct answer, समझ गए। अगला देखिएगा, I wouldn't dream to rise. अच्छा जी, ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, मतलब पता है ये जो छोटे छोटे क्वेश्चन है, अगर इसको कोई भी लड़का ऐसा रहे ना कि जो इसको ग्रांटेड ले ले, अरे ये तो हो जाएगा, ये तो बड़ा, ऐसा कुछ नहीं है। आप अगर आपको ये पता है ना ड्रीम ऑफ समथिंग होता है, तब तो भाई आपके लिए कोई दिक्कत नहीं है। ड्रीम के बाद हम ऑफ लगाते हैं, तो उससे स्टूडेंट ये कर लेगा कि यार देखो ड्रीम के बाद ऑफ लिख लो। अब ये आ गई प्रेपोजिशन, अब प्रेपोजिशन के बाद क्या आएगी, अब ऐसी बात है आईएनजी फॉर्म आएगी, यानी जिरंड फॉर्म आएगी, तो ड्रीम ऑफ रेजिंग हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अगला, but for their valour they would have been defeated. अब बिकॉज ऑफ होगा, बट अबाउट होगा, या एक्सेप्ट विद देयर होगा, ये आपको बताना है, ठीक है। किसी को कोई आइडिया है क्या, बताइए एक बार इसका आंसर बताइएगा सभी लोग, एक बार सारे स्टूडेंट इसका आंसर बताएं। नींद तो नहीं आ रही है ना किसी को? देखिए नींद भी आएगी, कोई फर्क नहीं पड़ता है, पूरा पढ़ाना तो पड़ेगा। चलिए तुक्काबाजी हो गई, समझाता हूं। But for their valour they would have been defeated. अच्छा, अब मैंने एक चीज आप लोगों को बताया था कि अच्छा आपने बिकॉज ऑफ बोल दिया, ठीक है, चलो भाई आपकी बात एक बार मान लेता हूं। बिकॉज ऑफ क्या बताता है, आपने कहा सर रीजन बताता है, ठीक है। अच्छा कोई भी इंसान, आप मुझे बस एक सिंपल, ये सब छोड़ दीजिए, मैं एक आपसे आसान सवाल पूछता हूं कि कोई भी इंसान क्या अपनी बहादुरी के कारण हार सकता है क्या? बहादुरी के कारण हार गया, ठीक है, ये बोलोगे तो कैसा लगेगा, अरे यार वो अपनी लापरवाही से फेल हुआ, समझ में आता है लापरवाही के कारण फेल हुआ, आपको अपने बहादुरी के कारण फेल हो गया, कोई सेंस बनता है, कोई लॉजिक है इस बात का? आप ये कह सकते हो यार वो बहादुर तो था लेकिन फिर भी हार गया, ये कह सकते हैं यार वो बहादुर तो था लेकिन बहादुर होने के बावजूद भी हार गया, बहादुर होते हुए भी हार गया, ये होता है कितनी बार, ठीक है। तो यहां पे ये जो बट लिखा है वो सही है, no improvement, but for their valour, valour मतलब होता है एक तरीके से करेजियस, ठीक है, बिहेवियर, जो लोग बहादुर होते हैं, ठीक है, वो they would have been defeated, तो बट लगाओ ना, उसमें कोई गलती नहीं है, ठीक है।
She was smiling but looking pleased about something. अच्छा एक चीज मैंने आपको बताई होगी, ये आपका देखिए जो एंड होता है, एंड ये कोऑर्डिनेट कंजंक्शन होता है, ये अगर शायद आपको पहले से पता हो, अगर ये कोऑर्डिनेट कंजंक्शन है तो इसका काम हो गया सेम रैंक के स्ट्रक्चर को जोड़ना, सेम रैंक के स्ट्रक्चर को जोड़ना, ठीक है। अब वहां पे देखिए शी वाज स्माइलिंग, वह मुस्कुरा रही थी, but looking pleased about something. Smiling एक पॉजिटिव सेंस है, प्लीज्ड मतलब भी हैप्पीनेस होता है, ये भी पॉजिटिव है। दो पॉजिटिव चीजें यहाँ पे हैं, तो अगर दो पॉजिटिव चीजें हैं तो बट तो लगा ही नहीं सकते, क्योंकि बट का काम क्या होता है, ये भी कोऑर्डिनेट कंजंक्शन ही होता है, लेकिन इसका काम होता है कंट्रास्ट। एक पॉजिटिव होगा तो दूसरी तरफ नेगेटिव रखना पड़ेगा, अगर इधर नेगेटिव है तो इधर पॉजिटिव रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे बट तो वैसे भी नहीं होगा भाई, एंड लुक्ड हो जाएगा, एंड लुक्ड, ठीक है। यानी हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा, ठीक है। अगला, only one of this books belong to the school library. देखो जी मैंने आपको एक बात बताई थी, अगर आप सभी लोगों को याद होगा तो, ठीक है। अब जैसे वन ऑफ दिस बुक्स लिखा हुआ है, आ, फिर बिलोंग लिखा हुआ है, तो अगर यहाँ पे कभी आपके पास वन ऑफ आता है तो वन ऑफ के बाद नाउन प्लूरल होता है, वर्ब सिंगुलर होता है। मैंने आपसे कितनी बार मैंने ये रटा दिया था आपको, one of my brothers is a typist, ये लिखा हुआ है। अब यहाँ पे आप देखो वन ऑफ के बाद आने वाला नाउन क्या है, आपने कहा सर वन ऑफ के बाद आने वाला नाउन प्लूरल है, और वर्ब आपकी क्या है, आपने कहा सर सिंगुलर है। तो यहाँ देखिए only one of this books और यहाँ पे बिलोंग्स लिख दो, बाकी सही है, ठीक है। This books belongs, this books belong हो जाएगा, यानी B is the correct answer, ठीक है। आगे देखिएगा क्या बोल रही है, जब ऑप्शन में है ही नहीं है तो कहाँ से दे देंगे, लुकिंग कहाँ से लिख देंगे, ठीक है। अगला देखिएगा, chillies have a strong spicy taste that, ये वही चीज़ है जो मैंने आप लोगों को बताया था कि हम इस बात को तो ध्यान रखना। देखो कितने क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, कभी भी अगर रिलेटिव प्रोनाउन है ना, रिलेटिव प्रोनाउन के पहले जो भी नाउन या प्रोनाउन आएगा वो उसका एंटीसीडेंट होता है, और हमेशा ध्यान रखना उसी एंटीसीडेंट के अकॉर्डिंग इसकी वर्ब यूज की जाती है। ये हमारा सिंगुलर है तो ये भी सिंगुलर होगा, तो यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, दैट टिंगल्स, यानी इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, चौथा, चौथा। अगला देखो, he turned a deaf ear on the advices of his parents, on the, देखो एडवाइसेस लिखा हुआ है, कोई स्टूडेंट इसको बता सकता है कि इसमें क्या एरर है? एरर वाला पार्ट बहुत आसान है, बताना एक बार।
सर मिस, अरे रुक जा भाई यार, कितने डिमांडेड स्टूडेंट्स हैं सर, ये कराइए सर, वो कराइए सर, ये, ये, ये इसमें कांटे लगे हैं क्या? अगर आप हफ्ते में चार क्लासेस या चार से पांच क्लासेस अगर आप मिसक्लीनियस कर रहे हैं और अगर एक दिन ये आपने कर लिया तो बताइए इसमें क्या बुराई है? लेकिन हमें मिसक्लीनियस ही करना है, हमें ये नहीं चाहिए आपको, ये रिवीजन नहीं हो रहा है, ये क्वेश्चन आपके नहीं बन रहे हैं। जब आप मेंस देने जाओगे मेंस में आपके इंप्रूवमेंट नहीं आएंगे, घुमा के अभी चार क्वेश्चन पटक के मार दे, बस चित्त खत्म कहानी, ठीक है। अरे हमें लगा के सब जाना है ना, नहीं हमें ये वाला तो चाहिए ही नहीं। क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। वाह, तुक्केबाजी की भी हद होती है दोस्तों, और आप लोगों ने उसे क्या कर दिया पता, पार कर दिया। देखो यहाँ पे हो जाएगा, पहली बात तो ये एडवाइसेस मत लिखो, ठीक है। तो ये he turned a deaf ear, he turn, turned to होता है, टर्न टू, ठीक है, तो टर्न टू एट नहीं होगा, यहाँ पे ऑन हटा दो, तो ये बी लिख दो, B B B B is the correct answer, ठीक है। हाँ देखो अब एक जन क्या पूछ रहे हैं यहाँ पे, दैट और विच में क्या डिफरेंस होता है। अब मैंने पता नहीं कितनी बार, कम से कम ये बात मैंने पचासों बार बोली होगी, उस पर दो वीडियो बनाई थी अलग से। मैंने कहा था कि मेरा एक फाउंडेशन कोर्स है, ठीक है, और ये सबसे बड़ी बात यह है कि यूट्यूब पे फ्री है, और वहाँ पे मैंने नाउन, प्रोनाउन, आर्टिकल, ये तीन टॉपिक खत्म भी कर दिया। और ये जो दैट और विच वो पूछ रहे हैं, ये हमारा क्वेश्चन किसका है? आपने कहा प्रोनाउन और रिलेटिव प्रोनाउन। प्रोनाउन में हमने पढ़ा होगा रिलेटिव प्रोनाउन, ये उसी का क्वेश्चन है। अब ये वहां जाके नहीं पढ़ेंगे, लेकिन इन्हें कमेंट में ये चीज पूछना है कि इसमें डिफरेंस क्या है, हमें बता दीजिए। हमें सब कुछ मिल गया जिंदगी में, वो जो हमें चाहिए था, हमारा पीक था, वो हमें मिल गया। अब हम शरीर त्याग रहे हैं सर, अब दुनिया हम छोड़ के चले जाएंगे, अब हम सीधा स्वर्ग में जाएंगे, ठीक है, भगवान के साथ रहेंगे। पागल इंसान, बस सुना तो करो टीचर क्या पढ़ा रहा है, क्या कह रहा है, क्या नहीं कह रहा है, लेकिन नहीं, हमें तो वही करना है सर जो हमें करना है। अगला देखिएगा, although they are twins they are completely, ये तो देखो हर किसी भी लड़के का गलत ही नहीं होगा, ये डिफरेंट देन नहीं होगा, डिफरेंट फ्रॉम होता है, डिफरेंट अपने साथ फ्रॉम लेता है, ठीक है, ये चीज। कैन यू, ये, ये भी तो जरा देखो, अभी एडवाइस आया था ना, इसमें एक चीज ध्यान रखना, ये एडवाइस एक होता है और एक आपका एडवाइस होता है। यहाँ देखिए एस सी है, यहाँ पे सी है, ये एडवाइस नाउन होता है और ये एडवाइस क्या होता है, आपने कहा सर वर्ब होता है। तो यहाँ पे कैन यू, अब ये क्या है आपका, आपने कहा सर ये तो मॉडल वर्ब है और मॉडल वर्ब के बाद ये सब्जेक्ट है, हमें क्या चाहिए, मॉडल वर्ब के बाद मेन वर्ब की पहली फॉर्म चाहिए। तो मेन वर्ब की पहली फॉर्म क्या हो जाएगा, पहला हो जाएगा, पहला, ठीक है।
देखिए सर आपको बता दें कि अब ऊपर, अच्छा पता है ऐसे लड़कों को कुछ बोल दो ये जबान भी लड़ाते हैं आकर के यहाँ पे, ठीक है, इनको पढ़ाओ, इनके लिए सब कुछ करो, ये जबान उल्टा लड़ाते हैं, क्या हो गया उसमें, वो दलीलें भी देंगे। उनको दस बार बता दो भाई, जब तुम्हें पचास बार ये चीज बताई गई है, ये किसके लिए है? यहाँ पे ये जो कोर्स पूरा का पूरा मैंने फ्री में बना रखा है सारे स्टूडेंट्स के लिए, यहाँ देखो, और ये मैंने, मुझे लग रहा है हर क्लास में मैं अपने दिखाता हूं, ये प्लेलिस्ट है। तुम्हें भाई इतना दिमाग होना चाहिए, ठीक है, इतनी बुद्धि तो कम से कम अपनी लगा लो कि ये प्लेलिस्ट बनी हुई है और ये फ्री प्लेलिस्ट है और यहाँ पे पूरा पूरा का पूरा पढ़ाया गया है सब, उनको मत देखना, ठीक है। इधर इधर आ जाइए आप सभी लोग, नाउन पढ़ाया गया है। उसके बाद यहाँ देखिए प्रोनाउन, प्रोनाउन में यहाँ पे देखिए सीधा सीधा एक मैंने पूरा पढ़ाया है रिलेटिव प्रोनाउन, यहाँ पे रिलेटिव, ये रहा रिलेटिव प्रोनाउन की वीडियो। अब तुम यहां जाकर के नहीं पढ़ोगे, अब तुम आकर के उल्टा लड़ाई भी करोगे, ठीक है, कि उसमें क्या हो गया, हमने क्या गलत कर दिया, विक्टिम कार्ड भी खेलोगे। यहां भाई पूरा पढ़ सकते हो, एक घंटा दस मिनट की वीडियो है, इसमें तुम्हें हर चीज पढ़ाई गई है। मतलब टीचर अपनी तरफ से सब कर भी दे, सब बता भी दे, ठीक है, ऊपर से आकर के क्लास को डिस्टर्ब कर दो, इसमें क्या डिफरेंस है, चल sentence improvement रहा दैट और विच हमसे पूछ रहे हो, ठीक है, जबकि इसमें पढ़ाया सब कुछ गया है। हद करते हो भाई। I think she would be much more happier in her home town. अब यहां देखो आप, मच मोर हैप्पियर, मैंने आपको बताया है कि दो कंपैरेटिव डिग्री एक साथ यूज नहीं किया जाता है, दो सुपरलेटिव डिग्री एक साथ यूज नहीं किया जाता है, ठीक है। मैंने पहले से ही सारी चीजें पता है बता के रख दी हैं कि आपको कहां कहां हर चीज मिलेगी, लेकिन उसमें भी पहले इनको लड़ लो हमसे आकर के, ठीक है, उसमें इनको अलग खुशी है, मच हैप्पियर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, I think she would be much happier हो जाएगा। देखो मोर हैप्पियर नहीं लगा सकते, जैसे आप लोग मोर स्ट्रॉन्गर नहीं लगाते, आप लोग मोस्ट स्ट्रॉन्गेस्ट नहीं लगाते, दो सुपरलेटिव डिग्री एक साथ नहीं, दो कंपैरेटिव डिग्री एक साथ नहीं, ठीक है। जैसे मोस्ट हैप्पीएस्ट दो सुपरलेटिव डिग्री हो गया, मोर हैप्पियर दो कंपैरेटिव हो गया, यहाँ पे मच हैप्पियर हो जाएगा, यानी बी। अगला देखिए, you will be in trouble if you don't obey to my orders. भाई बहुत सिंपल है, देखो मैं बताता हूँ, you will be in trouble, आप मुश्किल में आ जाओगे, इफ यू डोंट ऑबे। ये जो ऑबे होता है ना, ऑबे, ऑबे आपका ट्रांजिटिव वर्ब होता है, ट्रांजिटिव वर्ब, और ट्रांजिटिव वर्ब अपने बाद क्या लेता है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लेता है, बीच में प्रपोजिशन नहीं। ऑबे टू माई ऑर्डर्स नहीं, ऑबे माई ऑर्डर्स हम करेंगे तो ये जाकर के अपना सही हो जाएगा, टू हटा दीजिए तो यहाँ पे ये हो जाएगा fourth is the correct answer, है ना, क्योंकि डोंट के बाद क्या आता है, आपने कहा सर वर्ब की पहली फॉर्म आती है, डोंट के बाद वर्ब की पहली फॉर्म आती है, ठीक है। अगला देखिएगा, she was so tall to reach the top shelf. अच्छा जी, अब ये क्वेश्चन मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको ये क्वेश्चन बताया था, पता नहीं कितने लोगों को याद है कितने लोगों को नहीं याद है, कोई बता सकता है मुझे क्या इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा?
She was so tall to reach for, uh, reach the top shelf, so tall that या टॉल इनफ। देखो भाई पहली बात तो ये, अब यहाँ पे सो के साथ टू लगाया है जो कि गलत है, इसको तो हटा देते हैं। अब हमें पता है टू के साथ टू लगता है, टू के साथ टू प्लस वर्ब की पहली फॉर्म, जैसा कि मैंने बताया था he is too weak to lift this box, to lift this box, ठीक है। अब कह रहा है कि वह इतना ज्यादा कमजोर है कि इस बॉक्स को नहीं उठा सकता। अब यहाँ पे ये तो टू के साथ टू लगता है, तो यहाँ टू के साथ फॉर आ गया, ये तो गलत है। अब ये कह रहा सो दैट, देखो सो दैट वहां लगता है बाबा ना जब हमें कोई पर्पस बताना हो, और जब भी सो दैट होता है तो सो दैट दो क्लॉज को, यानी क्लॉज मतलब दो सेंटेंस को आपस में कनेक्ट करता है। तो he was so tall that reach the top, वो गलत हो जाएगा, यहाँ पे ऐसा दो क्लॉज है ही नहीं है, ठीक है। यहाँ पे टॉल इनफ हो जाएगा। और एनफ को लेकर के एक छोटी सी बात बताना चाहूंगा मैं आपको, एनफ आपका एडजेक्टिव भी होता है, एनफ आपका एडवर्ब भी होता है, ये दोनों होते हैं, मतलब ये एडजेक्टिव के तरीके से भी काम करते हैं, ये एडवर्ब के तरीके से भी काम करते हैं। सिंपल सी बात है, अगर ये नाउन के पहले आ जाए, जैसे मैंने कहा आई हैव एनफ टाइम, तो यहाँ पे देखिए टाइम यानी नाउन है, इसके पहले एनफ आ गया, ये हमारा एडजेक्टिव हो गया। लेकिन अगर ये एडजेक्टिव के बाद आए तो एडवर्ब होगा। जैसे मैंने कहा he is smart enough, he is tall enough, तो देखिए ये स्मार्ट के बाद एनफ आया है, ये आपका क्या है, ये एडवर्ब है। तो यहाँ देखिए क्या है आपका, he is tall enough to reach हो जाएगा, यानी चौथा, चौथा करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आंसर जब दिया करें एटलीस्ट ये थोड़ा समझा करें आंसर दे क्यों रहे हैं ना। You will have to pay heavy for your crimes, ये आसान है। अब देखिए थोड़ा सा अपना मुंडी इधर कर लेता हूं क्योंकि इधर करते करते इधर दर्द होने लगा। यू विल हैव टू, सबसे पहले तो ये ध्यान रखिएगा, ये जो आपका हैज टू होता है, ये हैव टू होता है, हैव हैड टू होता है, और ये जो आपका विल हैव टू होता है, इनके बाद हमेशा वर्ब की पहली फॉर्म यूज करते हैं, ठीक है। ये मॉडल्स में आपको पढ़ाऊंगा मैं। You will have to pay सही है, और वर्ब को मॉडिफाई करने के लिए एडवर्ब चाहिए तो हैवली, ये हटा दो और टू पेड आएगा नहीं, टू पे हैवली। She ran out of her house from frightening, ये मेरे हिसाब से बहुत अच्छा क्वेश्चन है और मैं इसको समझाऊंगा आप सभी लोगों को। देखिए जी, एक जो आपका होता है वो होता है फ्राइट, ठीक है, और अगर मैं इसी को इस तरीके से लिख दूं ना फ्राइटनिंग, अब इनमें डिफरेंस क्या है ये समझना। ये जो फ्राइट होता है ये नाउन होता है, ये जो फ्राइटनिंग होता है ये एडजेक्टिव होता है। एक हमारा डिफरेंस हो गया ये पार्ट्स ऑफ स्पीच वाला कि सर ये जो फ्राइट है वो नाउन है, जो फ्राइटनिंग है वो एडजेक्टिव है। अब डिफरेंस देखो क्या है, अगर फ्राइट की मैं बात करूंगा तो इसका मतलब होता है अ सडन।
इंटेंस फियर, मतलब अचानक से जब आदमी डर जाता है, जैसे अभी आप बैठे हो, अंधेरा है और मैं पीछे से आके ऐसे टच कर दूं, आप अचानक से डर गए ना, तो वो होता है सडन इंटेंस फियर, उसे हम फ्राइट कहते हैं। और फ्राइटनिंग का मतलब क्या होता है, मेकिंग समवन अफ्रेड, किसी को डरा देना, मेकिंग समवन अफ्रेड, किसी को डरा देना। तो जब हम अचानक से किसी वजह से डर जाते हैं तो वो हमारा फ्राइट होता है। लेकिन कोई आके मेकिंग समवन अफ्रेड, किसी को डराना, किसी को भयभीत करना, वो क्या होता है, आपने कहा सर वो फ्राइटनिंग होता है। तो यहाँ पे कह रहा she ran out of her house, house from frightening. पहली बात तो फ्रॉम फ्राइटनिंग होगा नहीं, यहां हम लिखते हैं प्रेपोजिशन, तो ये प्रेपोजिशन के बाद नाउन लिखना पड़ेगा, ये तो एडजेक्टिव के तरीके से काम करेगा, प्रेजेंट पार्टिसिपल एडजेक्टिव, तो प्रेजेंट पार्टिसिपल यहां हमें चाहिए नहीं, तो पहले बात तो हमें चाहिए फ्राइट, ये सब हटा दीजिए। अब फ्रॉम फ्राइट इन फ्राइट, तो फ्रॉम फ्राइट नहीं होगा, यहाँ पे इन फ्राइट लिखना पड़ेगा। अब आप कहोगे इन क्यों लिखा आपने, टू एक्सप्रेस स्टेट और कंडीशन। ये क्या करता है, टू एक्सप्रेस स्टेट और कंडीशन, यानी अगर हमें किसी कंडीशन को या किसी अवस्था को बताना है तो उसके लिए हम इनका यूज करते हैं। फ्रॉम बेसिकली हम यूज करते हैं स्टार्टिंग पॉइंट के लिए, जैसे हमें बताना है ना कोई स्टार्टिंग पॉइंट है, आ, कोई सोर्स है, आ, इन सारी चीजों के लिए हम यूज करते हैं, ठीक। लेकिन यहाँ पे इन हो जाएगा, इन फ्राइट। पहले बताओ बात क्लियर है, समझ गए आप सभी लोग, समझ गए? मतलब जो मैं समझाना चाहता था वो समझे आप सभी लोग, कोई डाउट तो नहीं है किसी स्टूडेंट को? अगला देखिएगा, I can't recollect where did I leave my umbrella. कह रहा अब देखो, I can't recollect, मैं रिकलेक्ट नहीं कर सकता, वेयर जहां पे, did I leave गलत है, क्योंकि देखो भाई मैंने आपको एक बात बताई थी, थोड़ा ध्यान से समझिएगा, लास्ट में क्या है, फुल स्टॉप। तो ये भी ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन वर्ड के बाद अगर हेल्पिंग वर्ब आता है, फिर सब्जेक्ट आता है, फिर मेन वर्ब आता है, फिर ऑब्जेक्ट आता है, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगा दिया। अगर हमने क्वेश्चन वर्ड लगाया, फिर सब्जेक्ट लगाया, फिर हेल्पिंग वर्ब लगाया, फिर मेन वर्ब लगाया, फिर ऑब्जेक्ट लगाया, और ये फुल स्टॉप लगा दिया, दोनों सही है। अंतर देख रहे हो आप सभी लोग, एक अंतर तो ये है, यहाँ क्वेश्चन मार्क है और यहाँ फुल स्टॉप है। दूसरा अंतर ये है, यहाँ सब्जेक्ट के पहले हेल्पिंग वर्ब है, यहाँ सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब है, ठीक। तो ये जो जब कभी भी हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट के पहले आता है तो इसको हम लोग एंटरोगेटिव फॉर्म कहते हैं, ये आपका एंटरोगेटिव फॉर्म है। और ये वाला जब हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट के बाद आता है, इसको हम लोग असर्टिव फॉर्म कहते हैं, ये आपका असर्टिव फॉर्म है, ठीक। अब इसमें आपको बस इतना समझ लेना है ना कि सेंटेंस के लास्ट में देखिए फुल स्टॉप है, ये हमेशा हंड्रेड परसेंट काम करेगा, तो ये असर्टिव फॉर्म है। तो क्वेश्चन वर्ड के बाद पहले तो हमें सब्जेक्ट लिखना है, ये डिड आया था इसको काट दीजिए, यहाँ पे सब्जेक्ट I did leave ये गलत है, I left हो जाएगा, I have, have के बाद लीव तो आएगा ही नहीं। तो जितने लोगों ने बी आंसर किया वो सब लोगों का सही है, बढ़िया जी। अगला देखिएगा भाई, You will participate in the marathon won't you. देखो अब ये हमारा क्वेश्चन था। अब अगर अब मैं इस क्वेश्चन में किसी से भी पूछने की कोशिश करूं क्या ये सही है गलत है, देखो ये क्वेश्चन टैग का क्वेश्चन है तो ये विल आया हुआ है जो कि इधर पॉजिटिव है सेंटेंस में, तो इधर नेगेटिव होगा तो विल का क्या हो गया, आपने कहा सर ऑन्ट हो गया, इधर यू है तो यू का यू हो गया, कोई गलती ही नहीं है इसमें, ये तो नो इम्प्रूवमेंट है। ठीक है, अगला देखिएगा, his conduct does not accord for his noble profession. अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपको ना पता हो तो मैं आपको बता दूं। सबसे पहले तो ये जान लीजिए जो अकर्ड होता है, अकर्ड का मतलब कंकर्ड होता है। कंकर्ड मतलब क्या होता है, इसका मतलब हारमोनी होता है। हारमोनी मतलब क्या होता है, तालमेल, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, फ्रेंडली। और ये अपने साथ क्या लेता है, अकर्ड विद। ठीक है जी, तो यहाँ पे अकर्ड फॉर लिखा था तो यहाँ पे अकर्ड विद लिख लीजिएगा, सही हो जाएगा। अगला आई विश I know, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ये बहुत ज़्यादा एग्जाम में भी पूछा जाता है, तो इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से समझिएगा। अगर कभी भी हम इमेजिनेशन की बात करें, आप कॉन्सेप्ट ऐसे ही सीखा करिए, तुरंत आपके दिमाग में घुस जाए। अगर हम कभी भी इमेजिनेशन की बात करते हैं और अगर इमेजिनेशन हमारा प्रेजेंट में होगा तो सब्जेक्ट के बाद वर्ब की दूसरी फॉर्म। अगर कभी भी इमेजिनेशन आपका पास्ट में होगा तो सब्जेक्ट हैड और वर्ब की कौन सी फॉर्म, आपने कहा थर्ड फॉर्म। तो इमेजिनेशन अगर प्रेजेंट का है तो सब्जेक्ट के बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म। अगर इमेजिनेशन आपका पास्ट का है तो सब्जेक्ट हैड वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं। ठीक, एग्जाम्पल के तौर पे मैं बता रहा हूं, जैसे मैंने कहा कि ही एक्ट्स एज इफ, और यहां मैंने लिखा he acted as if he owned the whole world, और यहां पे मैंने लिखा he had owned the whole world. ठीक है, अब इसमें देखिएगा कहाँ पे गलती है, गलती तो खैर कोई नहीं है। अब यहाँ पे देखो एज इफ लिखा हुआ है, यहाँ पे भी एज इफ लिखा हुआ है। एज इफ से हमें क्या समझ में आया, एज इफ से हमें यह समझ में आ गया कि हम यहाँ बात किसकी कर रहे हैं, आपने कहा बात हो रही है इमेजिनेशन की। ठीक है, क्योंकि एज इफ से हम क्या, जैसे आई विश हो गया, यहाँ पे आई विश लिखा ना, आई विश हो गया, एज इफ हो गया, तो इससे हम इमेजिनेशन की बात करते हैं। और यहाँ पे इमेजिनेशन किसमें है, प्रेजेंट में। कैसे पता, क्योंकि सब्जेक्ट के बाद वर्ब की पहली फॉर्म है। ये इमेजिनेशन किसमें है, आपने कहा सर पास्ट में, क्योंकि ये सब्जेक्ट के बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म है। तो जब हमारा इमेजिनेशन प्रेजेंट का होगा तो सब्जेक्ट के बाद हमेशा ध्यान रखिएगा वर्ब की सेकंड फॉर्म होगी, और कभी इमेजिनेशन पास्ट का हो तो सब्जेक्ट के बाद हेड और वर्ब की थर्ड फॉर्म होगी। ठीक है, ये ध्यान रखना, क्वेश्चन बहुत आते हैं, आगे आपको मिलेंगे।
यहाँ प्रेजेंट का था तो सब्जेक्ट के बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म लिख लेना, तो बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिएगा, she came home to meet and I, ये क्या था इसमें, ठीक है। अब सी केम होम, वह घर आई, टू मीट मिलने के लिए, ये हमारा वर्ब है, वर्ब के बाद ऑब्जेक्टिव केस मी होगा। फैमिली हमारा नाउन है, नाउन के पहले पजेसिव एडजेक्टिव लगेगा, माई होगा, मी एंड माई, इसमें तो कुछ था ही नहीं। ट्राई टू अवेल ऑफ, ये भी देखो आपको पता होगा कि किसी भी अध्यापक से अगर आपने पढ़ रखा होगा, मैं इसलिए बोलता हूँ किसी अध्यापक से क्योंकि ये नए चैनल पे बहुत सारे बच्चे मेरे से नए जुड़ रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है हो सकता है मेरे से ना पढ़े हों, कोई बात नहीं, इससे कोई आपत्ति नहीं है। अब आप मेरे से पढ़ लो, या पहले आपने किसी से कोर्स पढ़ा होगा तो आपको तो पढ़ाया होगा उन्होंने ना, जैसे अब्सेंट है, इंजॉय है, अवेल है, ठीक है, ये कुछ शब्द आपको बताए होंगे और बताए होंगे कि इनके बाद रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का यूज होता है, बताया होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये ट्राई टू अवेल योर सेल्फ हो जाएगा। अब आपको लग रहा होगा सब तो ठीक है सर, आपने योर सेल्फ तो कह दिया रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, तो ये मिला कहाँ से आपको? देखो ये सेंटेंस ट्राई टू अवेल, ये लिखा, ये कौन सा सेंटेंस है? इंपरेटिव सेंटेंस है। इंपरेटिव सेंटेंस में जो सब्जेक्ट यू होता है हमेशा हिडन होता है, अंडरस्टूड होता है। जैसे जब आप कम हियर लिखते हो, कम हियर, तो अब ऐसा थोड़ी कि इसमें कोई सब्जेक्ट नहीं है, इसमें सब्जेक्ट है। ये जो यू होता है ना वो अंडरस्टूड होता है, वो लिखा बोला नहीं जाता है, तो वो यू के अनुसार योर सेल्फ लिख दिया गया, तो ये सेकंड हो जाएगा। He has hardly some near friends. अब देखो यहाँ पे मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि सम जो है वो पॉजिटिव सेंस के लिए और जो एनी होता है वो आपका नेगेटिव मीनिंग कन्वे करने के लिए या नेगेटिव सेंस के लिए यूज किया जाता है सेंटेंस में। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे क्या लिखा है, आपने कहा सर हार्डली लिखा हुआ है, हार्डली कैसा मीनिंग देता है? नेगेटिव। नेगेटिव के लिए क्या लगना चाहिए? एनी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? एनी क्लोज। यहाँ मेनी, यहाँ फ्यू दिया था, तो he has hardly any near friend, any close friends, ठीक है, तो ये हो जाएगा क्लोज। अगला, not only the workman but also the supervisor was suspended for negligence. अब भाई आप बताओगे क्या इसमें किसी तरह का किसी स्टूडेंट को कोई एरर लग रहा है? अब आप एक चीज देखना, पहले तो हमने पेयर देख लिया, यहाँ पे पेयर हमने देखा नॉट ओनली के साथ क्या आता है, आपने कहा सर बट ऑल्सो आता है। तो हमें पता है अगर कभी भी नीदर नॉर से दो सब्जेक्ट जोड़ा जाए, अगर मान लीजिए ईदर और से दो सब्जेक्ट जोड़ा जाए, या फिर आपका नॉट ओनली बट ऑल्सो से दो सब्जेक्ट जोड़ा जाए, तो हमेशा जो ये नियरर वाला होता है यानी ये पास वाला, उसी के अनुसार वर्ब लगाई जाती है। तो सुपरवाइजर हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट सिंगुलर तो वर्ब सिंगुलर, तो किसी तरह का कोई एरर नहीं है, यानी ए हो जाएगा नो एरर, ठीक है। अगला देखिएगा भाई क्या कहता है, do I need finish this work today itself. अच्छा जी, अगर इस सेंटेंस को भी आप पढ़ो और इस सेंटेंस को पढ़ के देखो, आपको कोई एरर लग रहा है क्या? अब एरर तो बिल्कुल है, क्योंकि अगर आप सेंटेंस को थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो ये दिखा आपको हेल्पिंग वर्ब, ये दिखा सब्जेक्ट, ये दिखा मेन वर्ब, ये भी मेन वर्ब। लो भाई दो दो मेन वर्ब एक साथ आ रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है सेंटेंस तो गलत है। सही कैसे कर सकते हैं?
मस्ट आई टू, कोई मतलब नहीं बना। डू आई मस्ट, ये कहीं ऑप्शन है नीड आई, तो जैसे हम इसको ऐसे लिखेंगे नीड आई फिनिश, तो ये सही हो जाएगा। इसमें नीड आपकी मॉडल वर्ब हो गई जिसे हेल्पिंग वर्ब कह सकते हैं, ये सब्जेक्ट हो गया और ये आपका मेन वर्ब का पहला फॉर्म हो गया जो इस मॉडल वर्ब के लिए लगेगा। तो second, it is I who am. अच्छा जी, अब यहाँ पे देखिए आपको कोई गलती लग रही है क्या? क्योंकि जैसा कि अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, मैंने आपसे कहा था it is me who helped you there. अगर आप इस सेंटेंस को देखेंगे तो इस सेंटेंस में क्या है, आपने कहा ये जो हु लिखा हुआ है वो क्या है, आपने कहा रिलेटिव प्रोनाउन है, और ये जो हु रिलेटिव प्रोनाउन है किसको रेफर करता है, सब्जेक्ट। तो ये कॉम्प्लीमेंट किसको कर रहा है, सब्जेक्ट को, तो होना किसमें चाहिए, सब्जेक्टिव केस में, तो इट इज आई। तो ये पहले से सही लिखा हुआ है, ये रिलेटिव प्रोनाउन है जो कि सब्जेक्ट को रेफर करता है, इसके पहले आई, ये सही है। और ये देखिए रिलेटिव प्रोनाउन का जो वर्ब लगता है वो उसके एंटीसीडेंट के अनुसार लगता है, तो आई के अनुसार एम भी लगा है, तो नो इंप्रूवमेंट, इसमें किसी तरह की कोई गलती नहीं है। और धीरे धीरे हम लोग 2020 में भी पहुंच गए हैं। अगला देखिएगा, नेक्स्ट की बात करते हैं। The show flopped miserably to the utter disappointment of everybody. अब भाई इसको भी एक बार आप देखना सेंटेंस को, ठीक है। द शो सही है, ये सब्जेक्ट हो गया, फ्लॉप्ड वर्ब की सेकंड फॉर्म हो गई और ये इसका एडवर्ब हो गया जो कि इस वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है। आगे आप देखोगे तो लिखा है to the utter disappointment of everybody. Disappointment जो है वो आपका नाउन है और नाउन को जो क्वालिफाई या मॉडिफाई करता है वो एडजेक्टिव होता है, और अटर का मतलब होता है कंप्लीट, यू कैन से, ठीक है, कंप्लीट या कंप्लीटली। और ये द आर्टिकल जो लगा है वो इस नाउन के लिए लगा हुआ है, और ये पूरा का पूरा द से लेके डिसअपॉइंटमेंट तक ये हमारा एक नाउन फ्रेज है, एक क्या है, नाउन फ्रेज है, और ये पूरा नाउन फ्रेज इस टू प्रेपोजिशन का क्या है, ऑब्जेक्ट है, ठीक। गलती तो कहीं है ही नहीं है, एक एक करके भी देख सकते हो, पूरा भी करके देख सकते हो। जैसे द अटर डिसअपॉइंटमेंट, इसमें ये नाउन है, ये एडजेक्टिव है, ये आर्टिकल है जो इसके लिए लगा है, पूरा नाउन फ्रेज है, और इस प्रेपोजिशन का द अटर डिसअपॉइंटमेंट ऑब्जेक्ट के तरीके से काम कर रहा है, तो गलती तो है ही नहीं है इसमें, ठीक है, तो नो एरर आपका हो जाएगा। अगला देखिए, the news about the surge in COVID nineteen cases is broadcasted. देखो भाई, ये कुछ वर्ब आपको पते होंगे, जैसे टेलीकास्ट आपने सुना होगा, ओवरकास्ट आपने सुना होगा, एक सामने आपके ब्रॉडकास्ट तो लिखा ही है, ठीक है, ब्रॉडकास्ट आपने सुना होगा। तो ये सारे जो होते हैं ना, इनकी पहली दूसरी तीसरी फॉर्म सेम होती है। जैसे कास्ट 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 होता है, बिड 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 होता है, है ना, उसी तरीके telecast telecast telecast, overcast overcast overcast, right. तो कभी भी इसमें ईडी मत लगाइएगा, इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा, है ना। तो यहाँ पे इस ब्रॉडकास्ट हो जाएगा, यानी आपका जो करेक्ट होगा वो यहाँ पे इज हो जाएगा। अब यहाँ पे आर लिखा हुआ है, आर नहीं होगा क्योंकि अबाउट द सर्ज, यहाँ पे देखो ये प्रेपोजिशन था, ये इसका ऑब्जेक्ट, ये प्रेपोजिशन, ये उसका ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट हमारा न्यूज़ है जो कि सिंगुलर है, दैट्स वाई यहाँ पे इज ही रखिएगा, बस वहाँ पे ब्रॉडकास्ट कर दीजिएगा। और यहाँ पे देखिए संदीप सिंह ब्रॉडकास्ट के बीच में जो आप स्पेस दे रहे हैं वो मत दीजिए, ब्रॉडकास्ट एक ही में लिखिए, है ना। हो सकता है आपसे टाइप करने में दिक्कत हो गई होगी। अब आते हैं भाई इस क्वेश्चन पे, मेरे हिसाब से पूछेंगे तो ये मेरे लिए सबसे बेस्ट क्वेश्चन है। कोई बता सकता है क्या इस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा? देखिए आप लोगों से ये गुजारिश है कि जिनको खाना है वो अपना खा सकते हैं, और ऐसा नहीं है खाने समय पढ़ नहीं सकते। फोन सामने रख लीजिए और अपनी दो रोटी खा लीजिए, हो गया आपका। दिक्कत तो हमारे लिए है, मैं तो पढ़ाने के बाद ही खाऊंगा, लेकिन आप लोग निपटा लीजिए। क्या हो जाएगा तीसरा? कोई तुक्का तो नहीं मार रहा है? चलिए मैं बता रहा हूं। एक सेंटेंस देखिए लिखा जैसे मैंने, it is time to settle this dispute, ठीक है। अब ये मैंने सेंटेंस लिख दिया कि it is time to settle this dispute. आपको ये भी बताना चाहूंगा ये सेंटेंस एक्टिव वॉइस का है। अब अगर मैं इसे पैसिव वॉइस बनाऊंगा तो कैसे बनाऊंगा? वैसे आप ना, अगर आपको एक्टिव एंड पैसिव वॉइस पूरा कंप्लीट पढ़ना है तो आप बस इतना डाल देना active and passive voice by Jai Yadav, तो आपको एक कंप्लीट वीडियो मैराथन मेरी यूट्यूब के ऊपर मिल जाएगी। खैर वो मेरे यूट्यूब चैनल पे नहीं है, वो जहाँ मैं पहले पढ़ाता था वहाँ पे है, लेकिन आप देख सकते हैं, कहीं भी है आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए it is time to settle this dispute लिखा है। अब इसको हमें बनाना है, इसको पैसिव वॉइस में। अब बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं पैसिव किसको बनाएं, कुछ लोग तो इसको ही पैसिव बना देते हैं, इसको पैसिव नहीं बनाना है। एक्चुअली ये क्या होता है, ये आपका एक इंट्रोडक्टरी फ्रेज होता है, ठीक है। अब इंट्रोडक्टरी फ्रेज का मतलब ये हो गया कि ये वो फ्रेजेस होते हैं जो इंट्रोड्यूस करने का काम करते हैं, मतलब इनका सेंटेंस से कोई लेना देना नहीं है, और ये मेन सेंटेंस भी नहीं होते। ऐसा नहीं है अपने आप में एक मुख्य वाक्य है यानी मेन सेंटेंस है, नहीं, ये इंट्रोडक्टरी फ्रेज होते हैं, ये सिर्फ इंट्रोड्यूस करने का काम करते हैं। तो इनको हम एज इट इज लिख लेंगे, इनके साथ ये मत कर दीजिएगा इट वाज कर दीजिएगा, इनको ऐसे ही लिखिए इट इज टाइम, ठीक है। फिर हमें क्या करना है, ये देखिए दिस डिस्प्यूट लिखा हुआ है आपने, इसको इधर लाइए और लिखिए फॉर दिस डिस्प्यूट। अब आप कहोगे कि ये फॉर आपने कहां से घुसा दिया? देखो फॉर हमने इसलिए ले आया क्योंकि फॉर एक्चुअली रीजन बताता है, ठीक है। It is time to settle this dispute, तो वो रीजन बताने के लिए ना तो हमने फॉर लगा दिया डिस्प्यूट, और ये टू प्लस वर्ब की पहली फॉर्म अगर एक्टिव वॉइस में है तो पैसिव बनाएंगे तो इसको टू बी सेटल्ड कर देंगे, टू बी सेटल्ड। अब आप कहोगे ये क्या बताने लगे आप, अब देखो वहां पे जो मैंने बताया है, अब अगर इसको यहाँ पे देखोगे ना तो समझ में आ जाएगा कि मैंने इतना टाइम क्यों लिया। ये इट इज टाइम है, आपने कहा ठीक है, ये इंट्रोडक्टरी फ्रेज है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो फॉर द फैक्ट्री लिखा हुआ है, सही है, टू बीइंग क्लोज हो जाएगा, पैसिव बन रहा टू बी क्लोज हो जाएगा। यानी ये सेंटेंस किसमें लिखा है, ये सेंटेंस लिखा है पैसिव वॉइस में, पैसिव में लिखा हुआ सेंटेंस है, ठीक है। पहले बताओ, और ये सेंटेंस रहा कैसे होगा, अगर इसको हम इसका एक्टिव बना दें तो ये रहा होगा it is time to close the factory, ये इसका एक्टिव वॉइस है, it is time to close the factory. अब इसको पैसिव बना दिया गया था, it is time for the factory to be closed. समझ गए भाई, आसान थी चीजें। अगला देखिएगा, the manager assured the employees that none of them will be dismiss. आसान है ये भी। मैनेजर क्या है, आपने कहा सब्जेक्ट है, अश्योर्ड वर्ब की सेकंड फॉर्म है, ठीक है। किसको अश्योर किया, एम्प्लॉइज को अश्योर किया। ये ध्यान दीजिएगा पास्ट इंडेफिनिट है। मैनेजर ने एम्प्लॉइज को अश्योर किया कि none of them will भी नहीं हो जाएगा, विल का पास्ट फॉर्म वुड हो जाएगा, क्योंकि सेंटेंस किसमें है, पास्ट में, वो भी किसमें होना चाहिए, आपने कहा सर पास्ट में होना चाहिए, तो विल का क्या हो जाएगा, पास्ट हो जाएगा, वुड, वुड बी डिसमिस्ड यानी ए, ठीक है। अगला देखिएगा, अगला, in this same book like our teacher recommended. देखो मैं अगर बताऊं लाइक को लेके, तो लाइक ना आपका एक तो वर्ब होती है, ये सबको पता होगी। जैसे मैंने आपसे कहा आई लाइक यू, तो यहाँ तो वर्ब के तरीके से काम कर रही है। और एक ये जो लाइक होता है ये प्रेपोजिशन होता है, प्रेपोजिशन, ठीक। अब ये जो लाइक आपकी प्रेपोजिशन होती है ये किसके तरीके से काम करती है, किसी को कोई आइडिया है? कंपेयर करने के लिए। इसका यूज हम किसके लिए करते हैं, आपने कहा सर इसका यूज हम कंपेयर करने के लिए करते हैं, यानी तुलना करने के लिए। जैसे, uh, he is like you, he is like you, वह तुम्हारी तरह है, तो ये कहीं कहीं कंपेयर कर रहा है, ये मेन वर्ब नहीं है, ये कंपेयर करने के लिए लगा हुआ है, प्रेपोजिशन है, ठीक। अब यहाँ पे देखिएगा इन दिस सेम बुक, यहाँ पे एज आर टीचर रिकमेंडेड, यहाँ एज का यूज करेंगे, लाइक नहीं, क्योंकि लाइक तो बेसिकली कंपेयर के लिए होता है, हम यहाँ पे कोई कंपैरिजन तो कर ही नहीं रहे हैं, जब कंपैरिजन नहीं कर रहे हैं तो हम उसको लिख क्यों रहे हैं, ठीक है। तो एज लिखिए, ठीक है, as, as same book as. कितने लोगों ने सही किया है इसको? सी पे कौन था भाई? सेम, वाह, सेम बुक दैट, नाइस। भूख लगी होगी सर, चक्कर खा रहा होगा, दो रोटी खा लो, हाँ, दिमाग सही काम करेगा। मैंने कितनी बार बताया है सेम एज सेम दैट का मैंने बता रखा है, ठीक है, पढ़ा रखा है सब कुछ, यहाँ पे होगा नहीं। अगला देखो, एज, एज एक्चुअली क्या होता है, एज एडवर्ब होता है, इसका मतलब होता है इन द रोल ऑफ, in the role of, ठीक है, सेम दैट, जो मतलब बैठ गया दिमाग में जो आ गया उसको लिख देना है, ठीक है, बाकी देखा जाएगा सर। जैसे Megha's habit of procrastination puts her colleagues on lot of trouble, lot of trouble नहीं, to a lot of, lot of और लॉट ऑफ ट्रबल, ठीक है, ये चीज होता है। इसको काट दीजिए, इनटू ये सारी चीजें है ना, यहाँ पे अ लॉट ऑफ ट्रबल हो जाएगा। इसमें कोई डाउट किसी को? कोई देखो कोई डाउट हो तो पूछ लेना, बस जेन्युइन डाउट पूछना, ठीक है। पूरा ऑप्शन नहीं देखा था तो ध्यान कहाँ था तुम्हारा, <laughs> पूरा ऑप्शन नहीं देखा था। एग्जाम में बैठ के कहोगे अरे जय सर पता है दिक्कत ये हो गई, मैं पास हूं, आप मान के चलो मैं पास हूं, बस रिजल्ट फेल आ रहा है, मैं पास हूं, कारण मेरी कोई गलती नहीं है, बस मैंने ऑप्शन पूरा नहीं देखा था सर, मैं आधा आधा देख करके ना जल्दी जल्दी में निपटा के चला आया, ठीक है। ऐसे आके बता देना, मैं कहूंगा भाई लड़का पास है हमारा, मेरा पढ़ाया हुआ लड़का ए आई आर वन है, इसको हमने 15 लाख भी नहीं दिए हैं, खरीदा भी नहीं है मैंने, ये मेरा पढ़ाया हुआ स्टूडेंट है, बस दिक्कत क्या है रिजल्ट में इसका नाम नहीं मिलेगा क्योंकि इसने ऊपर ऊपर देख करके जल्दी जल्दी करके चलाया। अब ये बहाने नहीं दे सकता ना, <laughs> पूरा ऑप्शन देखना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे क्या है, it is the true fact. इसमें कोई बता सकता है कि एरर वाला पार्ट क्या है? देखिए जब आप फैक्ट बोलते हो कि सर ये फैक्ट है, जब भी हम किसी चीज को बोलते हैं कि ये फैक्ट है, ठीक है, सुनिएगा मेरी बात को, जब हम किसी चीज को बोलते हैं कि ये फैक्ट है तो फैक्ट चीजें वही होती हैं जो प्रूव्ड होती हैं, है ना जी। तथ्य क्या होते हैं? जो प्रूव्ड होते हैं। मतलब अगर मैं ये बोलूं ना आपको इसका सिनोनिम ट्रू होता है, इसका सिनोनिम प्रूव्ड होता है, जाहिर सी बात है अगर इन दोनों को साथ में रखेंगे तो ये क्या हो जाएंगे, सुपरफ्लुअस हो जाएंगे। जैसे हम एग्जिट और आउट को साथ में रख सकते हैं क्या? आपने कहा पॉसिबल ही नहीं है सर, एग्जिट और आउट क्या है, सेम हो गए, सेम मीनिंग कन्वे कर रहा है, ये तो नहीं होगा। तो यहाँ पे ये जो फैक्ट और ट्रू है वो भी साथ में नहीं हो सकता। तो यहाँ पे हमें क्या लिखना पड़ेगा, it is a fact, not it is the true fact या करेक्ट फैक्ट, ये नहीं लिखना पड़ेगा। करेक्ट भी इसका सिनोनिम है, करेक्ट भी इसका सिनोनिम है, ठीक है, रियल भी इसका सिनोनिम है, रियल, करेक्ट, ट्रू सब सिनोनिम है, सब सुपरफ्लुअस हो जाएंगे, बचेगा हमारे पास एक ही, ठीक है। सर हमें 15 लाख नहीं, बस एक लैपटॉप ही काफी है। मुंह देखो इनका, अगर इनकी लोमड़ी सी शक्ल ना होती मैं इनको बहुत क्या बोलूं, मतलब इनको पढ़ाओ, इनको समझाओ, हाँ, इनको अच्छी अच्छी क्लासेस ले करके इनको दो। अब जब ये निकाल लें इनकी नौकरी, अब इनको एक लैपटॉप भी दो, हम्म, इन्होंने हमें <laughs> इन्होंने हमें खरीदा है, ठीक है, कि ये सारी चीजें आपने करनी है। अब मैं तो ये चाहती है कि मैं किडनी बेच दूं, जितने भी मेरे अंग हैं सब एक एक बेच के इनकी मैं आपूर्ति कर दूं, इन्हें जो भी चाहिए। जैसे सर फ्री क्लासेस ले रहे हैं, ठीक है, कोई पेड कोर्सेज नहीं, फ्री में सब कुछ ऊपर पढ़ा रहे हैं। अब सर हम लोग निकाल लेंगे तो अब हम लोग को एक एक गिफ्ट भी दीजिएगा। एक्चुअली मैं बता रहा हूँ, इनकी गलती नहीं है। मेरे ये बगल वाला जो कमरा नहीं है मेरा, उसमें एक पेड़ लगाया है, रात के ढाई बजे उसमें पैसे लगते हैं। मैं जब सब कोई सो जाता है धीरे से जाता हूँ, हिला लेता हूँ, ठीक है, उसके बाद मैं बैंक में जमा कराता हूँ। वो सारे जो पैसे हैं ना, पेड़ हिला हिला करके मैंने जो जमा किए हैं, तो उसी से इनको आप, आप लैपटॉप मत, मैं आपको मैकबुक दूंगा, टेंशन मत, किसी को बताइएगा मत ये चीज़, ठीक है। आप मैकबुक लेके जाइए, छोटी छोटी चीज़ों के चक्कर में पड़ी हैं आप, मैकबुक लेके जाइए। यहाँ देखिए, unless you carry a COVID nineteen negative report you can travel by air, ठीक है। अगर वो कह रहा है ना कि आपके पास कोविड नाइन्टीन की अगर नेगेटिव रिपोर्ट है तो आप आराम से एयर से ट्रेवल कर सकते हैं। तो देखो जी, आपको मैं बताऊंगा ना, यहाँ पे ओनली से तो कोई काम चलेगा नहीं। अच्छा, अनटिल तो क्या बताता, टाइम बताता, प्रोवाइडेड हो जाएगा। प्रोवाइडेड मतलब होता है ओनली इफ, ओनली इफ, ये कंडीशन बताता है, कंडीशन, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका provided you carry a COVID nineteen negative report you can travel by air. तो B is the correct answer, ठीक है। अब देखिए, I felt dejected but the feeling pass out in a minute. देखो बाबा, पास आउट का मतलब क्या होता है ना, पास आउट का मतलब तो फेंट होता है, बेहोश होना। अब आप ही सोच लो ना, क्या यहाँ पे कोई मीनिंग निकल रही है क्या उसकी? नहीं निकल रही होगी, ठीक है। जब उसकी मीनिंग नहीं है तो वो ऑब्वियस सी बात है वो गलत है। अब आप ही बताओ ना, यहाँ पे आपका आंसर क्या हो सकता है? एनीवन? पास, पास आउट तो मैंने पहले ही काट दिया, ठीक है। पास ऑन भी हो नहीं सकता क्योंकि पास ऑन का मतलब क्या होता है, डाई होता है, यानी मर जाना। ये भी कट गया, ये भी कट गया, एक ही बचता है pass off. B B B B, हाँ जी। अगला देखिएगा, the magistrate acquitted him of all charges and set him free. देखो ये जो शब्द लिखा है ना एक्विट, इसका मतलब होता है एब्जॉल्व कर देना। एब्जॉल्व करने का मतलब किसी को फ्री कर देना, मतलब आजाद कर देना। तो the magistrate acquitted him of all. और एक चीज और ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है जो बहुत बार पूछा जाता है, इसके साथ हम प्रेपोजिशन क्या यूज करते हैं, ऑफ का यूज करते हैं, वो भी सही है, तो गलती कहीं है ही नहीं है, ठीक है। तो ये no improvement required, no improvement required, ठीक है, कोई गलती नहीं। अब लिखा he was knowing her for a long time. देखो जी, ये जो आपका नो होता है ना, ये आप फिर आप इसको स्मेल कह लो, आप लाइक कह लो, ठीक है, एटसेट्रा। ये जो हमारी वर्ब्स होती हैं, ये कैसी वर्ब्स होती हैं? आपने कहा सर स्टेटिव वर्ब्स होती हैं। इनकी हम आईएनजी फॉर्म नहीं बनाते, इनका कंटिन्यूअस फॉर्म नहीं बनाया जाता। आप कभी ये थोड़ी बोलते हो, कभी आपने बोला है किसी से I am knowing you, I am understanding you, आप बोलते क्या हो, I know you, I know you, तो वहां पे भी I was, he was knowing नहीं होगा। अब यहाँ पे देखो लिखा है आपने for a long time, for a long time है ना, ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के लिए हमने क्या यूज करना है, अच्छा sorry present perfect for a long time, present perfect नहीं, हैड लगा लो ना, हैड न्यू नहीं होगा क्योंकि न्यू तो सेकंड फॉर्म है, ये नोइंग होगा नहीं तो हैड नोन हैड, ठीक है, past perfect, C C C C, ठीक है। अगला देखिए, this shoes are cheap as well durable. अब इसमें देखो क्या करें, इसमें बच्चा दो ऑप्शन में कंफ्यूज होगा। पहले में तो कंफ्यूज होने से रहा, मोर चीपर देन ड्यूरेबल, ये कंपैरेटिव डिग्री है और पूरे सेंटेंस में कहीं कंपैरिजन ही नहीं है, किसी एक जूते का दूसरे जूते से कंपैरिजन कर ही नहीं रहे, तो हटा दो। यहां उसके सामने दो ऑप्शन है, ये है ये है। अगर ये जब पढ़ेगा this shoes are both cheap and durable, ये भी उसको सही लगेगा। अगला पढ़ेगा this shoes are neither cheaper not durable. अच्छा जी, अब एक चीज देखो यहाँ पे चीपर आ गया, फिर से ये कंपैरेटिव डिग्री लिख दिया, ये भी गलत हो गया। और यहाँ पे अगर तुम देखो ना एज वेल, एज वेल का मतलब होता है इन एडिशन, ठीक है, जिसको हम टू बोलते हैं, भी, एज वेल टू भी, ठीक है। तो this shoes are both cheap and durable, तो बोथ के साथ एंड, इससे देखो इससे पता चल गया ना इन एडिशन से, ये जो मीनिंग कन्वे कर रहा है उसके लिए अगर सही ऑप्शन देखें तो बी वाला ही है, बोथ और एंड, एंड जोड़ने का काम करेगा ना, जोड़ने का, एडिशन मतलब भी जोड़ना होता है, टू मतलब भी, जैसे बोलते हैं ना आई टू लव यू, लोग आई लव यू टू बोलते हैं, वो गलत होता है, I too love you actually होता है, तो टू मतलब मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ, तो यहाँ जुड़ा हो रहा है, तुम भी करते हो मैं भी करता हूँ, ठीक है। The teacher found it difficult to accede on the students request, कोई बता सकता है मेरे भाई इसको, ठीक है, एनीवन? देखो मैं बता देता हूं, कोई दिक्कत नहीं है। ही एक्सीडेड टू आवर रिक्वेस्ट, तो जरा यहाँ पे ध्यान से देखिएगा सभी लोग, जो मैंने लिखा हुआ है तुरंत आपको समझ में आ जाएगा, ऐसा कुछ है ही नहीं जो इसमें समझ में ना आए। एक्सीड के साथ क्या लगेगा, आपने कहा सर टू, ठीक है, और वो जो एक्सीड आपका लिखा है उस एक्सीड का मतलब क्या होता है, greater in number, greater in number, जो संख्या में बहुत ज्यादा हो, ठीक है, जो नंबर में बहुत ज्यादा हो, तो ये होगा नहीं, यहाँ पे ये हो जाएगा the teacher found it difficult to accede, accede to the students request, इसका मतलब होता है एडमिट करना, मानना, सी वाले सही है। ही डिनाइड, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है मेरे हिसाब से, और इसको कितने लोग कर पाएंगे मुझे ये आइडिया नहीं है, ठीक है, कोई है जो इसको करके बता सकता है मुझे? मुझे पता है तुक्का तो लग जाएगा लोगों का, क्योंकि ऑप्शन ही ऐसा है। वो कहेगा देखो नॉट टू के बाद हैड है, टू के बाद हमेशा वर्ब की पहली फॉर्म आती है, पहली फॉर्म वैसे तो हैव आना चाहिए, हैड काट देगा। ऑफ के साथ हैविंग है, ही डिनाइड ऑफ हैविंग कॉज्ड, ये भी काट देगा, एक ही बचेगा, he denied that he had caused. No improvement नहीं होगा, ही डिनाइड, अच्छा लोग नो इंप्रूवमेंट भी लगा सकते हैं, तब तो बताना पड़ेगा। He denied if he had caused the accident, ही हमने, मैंने कहा कि दैट ही हैड हो जाएगा, दैट ही हैड हो जाएगा, ठीक है।
अब मैं बताऊं कैसे, आपने थोड़ी देर पहले ध्यान नहीं दिया था, मैं आपको समझाता हूं। मैंने आपको दो बातें बताई थी। मैंने बताया था एक देखिए दैट आपका होता है और एक आपका वेदर होता है। ये भी देखिए आपका कंजंक्शन ही है, ये भी आपका कंजंक्शन ही है, लेकिन इन दोनों में चीज़ क्या है, ये जो दैट आपका है और ये वेदर है। वेदर आपकी जो बताती है वो बताती है अनसर्टेनिटी, और ये आपकी क्या बताती है, ये आपकी बताती है सर्टेनिटी। ठीक है, समझना अभी आपको क्लियर हो जाएगा। अब जैसे मैंने आपसे कहा I have little doubt, और मैंने यहां लिखा I have some doubt. अब आगे देखो मैंने यहाँ पे ब्लैंक दिया, यहाँ पे भी ब्लैंक दिया। अब मैंने आपसे यहाँ कहा ही विल रिटर्न, और मैंने यहाँ पे भी लिखा ही विल रिटर्न, दोनों जगह पे लिख दिया he will return, he will return. ठीक है, अब अगर आप यहाँ पे देखो ना, कहाँ पे हम दैट लिखें कहाँ पे वेदर लिखें, तो सेंटेंस को थोड़ा सा समझो आप। तो यहाँ पे सेंटेंस में क्या लिखा है, लिटिल। मैंने आपको लिटिल मतलब क्या बताया था, ऑलमोस्ट नथिंग, इसका मतलब होता है ना के बराबर। ये जो सम लिखा हुआ है, सम मतलब थोड़ा सा कुछ, ठीक। तो यहाँ कह रहा है कि I have some doubt, मुझे थोड़ा डाउट है, ही विल रिटर्न, वह वापस आएगा। अगर उसे थोड़ा सा डाउट है, अगर उसको शक है, तो ये तो अनसर्टेनिटी शो कर रहा है, और उसे कह रहा है डाउट ना के बराबर है, ये तो सर्टेनिटी शो कर रहा है। तो सर्टेनिटी शो कर रहा है तो यहाँ दैट लगा दीजिए, अनसर्टेनिटी शो कर रहा है तो यहाँ क्या हो जाएगा, आपने कहा सर वेदर हो जाएगा। पहले बताइए पहला स्टेप सबको समझ में आ गया? अगर ये पहला स्टेप समझ में आ गया तो ये समझ में आ जाएगा। उसने कहा ही डिनाइड। अब देखो डिनाइड क्या है, जैसे दो चीजें होती हैं, पहली बात तो ये हो गया, दूसरी बात होता है कि एक डिनाई होता है। डिनाई का मतलब होता है नॉट टू एडमिट। आप कहोगे ये क्या चीज है? अब देखो बहुत सारे बच्चों को जैसे मैंने डिनाई बोला होगा उनके दिमाग में आया होगा कि मना मना करना, ना ना ना, तो उस हिसाब से तो रिफ्यूज भी तो होता है, इसका मतलब ही मना करना होता है नहीं, इसका मतलब होता है नॉट टू एक्सेप्ट। थोड़ा ना इंग्लिश को इंग्लिश में पढ़ेंगे, मैं आपको सीरियसली बता रहा हूँ, आपको बहुत सही लगेगा। आप उसको ट्रांसलेट करके पढ़ोगे ना बाद में आपको दिक्कत होगी। तो जब हमने यहाँ बोला डिनाई मतलब नॉट टू एडमिट होता है, रिफ्यूज मतलब नॉट टू एक्सेप्ट होता है, हिंदी में दोनों का मीनिंग एक ही होता है, मना करना। अब इसमें डिफरेंस समझो क्या होता है। डिनाई का यूज हम तब करते हैं, जैसे आप एक एग्जाम्पल ले लो, मान लीजिए कोई भी कोई भी नाम ले लो, जैसे मान लीजिए कि कोई एक लड़की है, एक लड़के के साथ घूमने चली गई, ठीक है, और कहीं पे जो बगल वाले आपके चाचा जी होते हैं उन्होंने देख लिया, क्योंकि उनका काम ही यही होता है देखना लोगों को, ठीक है, भले वो उसको भाई मानती हो, वो चली गई घूमने और जब घर वापस आई तो उन्होंने आकर के पहले ही आग लगा दिया था कि अरे आपकी बेटी को तो हमने वो गंगा की नदी के किनारे वहाँ देखा था, ठीक है, वो पता नहीं किसी लड़के के साथ घूम रही थी। अब यहाँ पे मान लीजिए वो आई, उससे पूछा गया कि क्या तुम उसके साथ घूमने या किसी के साथ तुम घूमने गई थी, तो उसने मना कर दिया, नहीं नहीं मैं नहीं गई थी। अब अच्छा उसने घूमना तो है, घूमने तो गई थी लेकिन वो मना कर रही है। अगर कोई एक्शन कंप्लीट हो चुका है, अगर उसके लिए आप मना कर रहे हो कि आपने नहीं किया है, तो वो आपका नॉट टू एडमिट होता है, वो डिनाई हो गया। अच्छा, अब मान लीजिए वो लड़का पूछा घूमने चलोगे, उसने कहा नहीं, शकल देखी है तुमने अपनी, ठीक है, ल-, हम लड़के हैं, हमारे साथ यही होता है, तो शकल देखी अपनी, तो वो पहले ही मना कर दिया, रिफ्यूज, मतलब उसने उसका प्रपोजल ही एक्सेप्ट नहीं किया। तो कोई चीज को पहले ही मना कर देना तो वो नॉट टू एक्सेप्ट रिफ्यूज हो गया। अगर किसी चीज को करके मना कर रहे हैं तो हमारा क्या होता है, डिनाई होता है, नॉट टू एडमिट होता है। तो जब भाई यहाँ पे डिनाइड वो लिख चुका है, ठीक है, डिनाइड लिख चुका है, तो इससे पक्की बात है जो चीज है वो सर्टेन है, हो चुकी है वो। तो he denied that he had caused the accident, ठीक है, सर्टेनिटी है, पक्की बात है, ये हो चुका है, चाहे माने ना माने। पहले बताइए भाई, समझ में आया? समझे आप सभी लोग क्या रीजन था इसके पीछे, क्यों यहाँ पे हमने दैट लगाया, इफ नहीं लगाया? तो नो इंप्रूवमेंट मत करिएगा। अब ऐसा आपको कहीं मिलेगा नहीं, यही लोग आज की डेट में मेंस में पढ़ा रहे होंगे आठ सौ रुपया हजार रुपया लेके, मेरा मेंस का बैच आ रहा है दो हजार रुपए का ले लीजिए, नहीं तो आपका मेंस नहीं निकलेगा, जिंदगी बनाइए जिंदगी बनाइए, आइए दो हजार दो हजार दो हजार, ऐसे बिक रहे हैं कोर्सेज। तो वहां पे जाना ही नहीं है आपको। जब आपको ऐसे पेड़ को समझा समझा के मोहब्बत से हर चीज मिल रही है तो दो हजार दो हजार की पत्तियां क्यों दे रहे हैं आप सभी लोग? लेकिन खैर जिनके पास पैसा है वो दे भी सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए, salt trees have been planted in relatively three fourth of forest area. देखो भाई एक सिंपल सी चीज मैं आपको बताऊं, एक सर्कल खींच लेते हैं, है ना। अब इस सर्कल में क्या है, हमने तीन भाग बना दिया, ठीक है। जैसे हमने कहा one by three, one by three, one by three, सब वन बाई थ्री हो गए। तो अगर मैंने इसको लिखा तो मैंने क्या लिख दिया, वन थर्ड, ठीक है। अब मैंने आपसे कहा कि इसमें से एक हिस्सा आपका ये वाला, तो ये वन थर्ड। अच्छा अब मान लीजिए मैंने एक सर्कल खींचा, अब मैंने इसके तीन भाग बनाए, one by three, one by three, one by three. अब मैंने क्या किया, आपके ऊपर मैं ज्यादा खुश हो गया, अब मैंने ये भी आपको दे दिया, ये भी मैंने आपको दे दिया, जैसे भगवान श्री कृष्ण ने सुदामा को दिया था, <laughs> ठीक है। अब आपके पास कितने हिस्से हैं, आपने कहा दो हिस्से हैं, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगा, दो है ना, तो अब टू थर्ड्स लिखना पड़ेगा, टू थर्ड्स, यहाँ पे वन थर्ड था, तो अब ये थ्री फोर्थ थोड़ी होगा, थ्री फोर्थ होगा, तो यहाँ पे सब काट दीजिए, यही हमारा आंसर हो जाएगा बी, थ्री फोर्थ। देखो आए है कौन है ये भाई, जरा इनको देखें हम। अरे इन्होंने देखो तुरंत डिलीट कर दिया। ल, कैसे कैसे लोग हैं यार यहाँ पे, मेरी आंखों में धूल झोंक रहा है। लोकेंद्र ने ये बोला था कि सर यहाँ पे होगा डी, और जैसे उसने आंसर देखा सर ने बताया बी, तुरंत अपना कमेंट डिलीट कर दिया। बाप रे, ये घोर कलयुग है भाई, यहाँ किसी पे भरोसा नहीं कर सकते आप। Unless we are not sure of our goals we can't achieve them. भाई एक चीज मैं आपको कब से बता रहा हूँ, जैसे ये जो आपका अनलेस है, अनलेस क्या बताता है? आपने कहा सर कंडीशन बताता है। अब ये कितनी बार बताओगे? इसमें बस एक चीज ध्यान दिलाना चाहूंगा कि इसकी मीनिंग क्या होती है। आपने कहा इफ नॉट होती है। देखो या इफ आया है, इफ, तो इससे पता चल गया ये कंडीशन ही बताता है, रटने की भी जरूरत नहीं है। अनलेस का मीनिंग होता है इफ नॉट, इसमें इफ आया, इफ से पता चल गया ये कंडीशन बताता है। अब अगर आप यहाँ पे एक चीज गौर करो तो इसकी जब मीनिंग इफ नॉट है, जब यहाँ पे नॉट नेगेटिव आया है, तो भाई अनलेस के बाद कभी कोई नेगेटिव वर्ड लिखना ही नहीं है, क्योंकि ये खुद नेगेटिव होता है। नेगेटिव वर्ड लिख देंगे तो सुपरफ्लुअस हो जाएगा, ठीक है। अब यहां देखिए unless we are not sure, unless we are sure हो जाएगा, नॉट हटा दीजिए वहां पे, समझ गए, समझे? Okay. The doors and windows will have painted by afternoon. देखिए ये जी, ये जो डोर्स और विंडोज हैं आपके यहाँ पे, ये जो आपका सब्जेक्ट है, मुझे बस इतना बता दीजिए, ये जो दरवाजे और खिड़कियां हैं क्या ये खुद को पेंट कर लेंगे? आपने कहा पॉसिबल ही नहीं है सर, खुद को कैसे पेंट कर सकते हैं। एक्टिव वॉइस बना हुआ है, देख रहे हो आप सभी लोग। विल हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म एक्टिव होता है, पैसिव बनाना है, विल हैव बीन पेंटेड हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, यानी fourth is the correct answer. अगला देखिए, the shopkeeper was obliged to dispense to the service of his salesman. अब ये आपको बताना है, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, कोई बता सकता है मुझे? चलिए मैं बता देता हूं, आप लोग भी धीरे धीरे थक रहे होंगे तो निपटाते हैं इसको। Let's dispense with the formalities. मैंने कहा let's dispense with the formalities, यार ये फॉर्मेलिटीज को छोड़ते हैं, ठीक है। तो डिस्पेंस विद का मतलब क्या होता है? Get rid of, get rid of ना यार, फॉर्मेलिटी वगैरह छोड़ते हैं, ये सारी चीजें छोड़ते हैं, ठीक है। तो dispense with the, dispense with the services हो जाएगा, यानी पहला A is the correct answer. अगला देखिएगा, the soldiers would not have surrendered if they not ran out of ammunition. बताया नहीं था क्या मैंने ये आप लोगों को? देखिए मैंने ये कंडीशनल में बताया था कि देखो अगर इधर वुड आया है, हैव आया, वर्ब की थर्ड फॉर्म है, ये क्लोज्ड कंडीशन है, तो इधर हैड लिखो ना, हैड नॉट वर्ब की थर्ड फॉर्म, इसी में बता चुका हूं, तो इसका क्या हो जाएगा? Second, this work is much heavy. हाँ जी, ये क्वेश्चन अच्छा है, आ जाओ भाई इस क्वेश्चन में आ जाओ सभी लोग, एक बार जरा देखना इस क्वेश्चन को। तो 2020 का cgl mains का है, this work is much heavy to do. अब आप कहोगे देखो याद आया कुछ, आपने कहा क्या <laughs> याद नहीं आया, कोई बात नहीं, देखो पढ़ने में मजे लिया करो, समझ रहे हो। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है ऐसे एस्पिरेंट हैं, <clears throat> जो आज की डेट में इतना सीरियस है, इतना सीरियस है, ऐसा लग रहा है कि प्रधानमंत्री जी के जितने भी कार्यभार हैं वो उनको दे दिया हो उन्होंने, एकदम बढ़िया। उनको ऐसा लगता है कि अगर वो हंस लेंगे, बोल लेंगे, चार लोगों से बातें कर लेंगे, थोड़े मजे ले लेंगे, खुल जाएंगे जिंदगी में, तो उनको लगता है कि सफलता ऐसे कहाँ मिलती है। ऐसे तो सफलता उनको लगता है कि अगर थोड़ा बाल अच्छे से कटा लिया, थोड़े कपड़े अच्छे पहन लिए, दाढ़ी सेट करा ली, ऐसे कहाँ सफलता मिलती है। हमारे इंडिया में सफलता का जो पैरामीटर है वो यही है कि आपको बड़े सोफिस्टिकेटेड बन के रह रहा, रहना है। और यहाँ पे सोफिस्टिकेशन का जो डेफिनेशन है वो अलग है। बढ़िया कपड़े, ठीक है, दाढ़ी वाढ़ी बिल्कुल सेट रहनी चाहिए, छोटी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, बाल बड़े नहीं होने चाहिए, बाल कलर नहीं होने चाहिए, ये सब कुछ नहीं होना चाहिए। हम तो कह रहे हैं कि ये सब, ये सब क्या है जिंदगी में, क्या है क्या सचिन में? सचिन में क्या था? था कुछ मिली ना उसको, अच्छी मिली, और वो भी लड़के करने का झंझट भी नहीं है, चार आए वो भी। वैसे हंसी खुशी रहिए सब मिल जाएगा, सीरियस होने से भाई सफलता कभी नहीं मिलती, इस बात को ध्यान रखिएगा। अभी जो मैंने बताया था आपको, अ, टू के साथ टू प्लस वी वन, तो this work is much heavy to do by one person single handedly. एक व्यक्ति के हाथ से ये काम करना बहुत मुश्किल है, तो नेगेटिव मीनिंग कन्वे हो रहा है, तो यहाँ पे वैसे भी मच नहीं होगा। यहाँ पे पहले तो टू हैवी लिखिए, और दूसरी बात यहाँ पे देखिए, ये जो आपका सब्जेक्ट है, ठीक है, ये जो सब्जेक्ट है ये तो कर ही नहीं सकता, ये तो किसी दूसरे के द्वारा किया जाएगा, तो इसको बनाइए पैसिव में, तो ये होगा टू बी डन। तो ये आपका हो गया this work is too heavy to be done, तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, too heavy to be done, यानी सेकंड हो जाएगा बी, समझे। अगला देखिए, I had to wait for fifteen minutes. अरे यार अब इसमें क्या बताऊं, वो, मुझे इंतजार करना था फॉर फिफ्टीन मिनट्स, किस चीज के लिए, फॉर बस, बस के लिए। अगला देखो, और ये भी बता दूं, ये जो हमारा ऑफ होता है, ऑफ प्रेपोजिशन का यूज हम करते हैं चीजों को आपस में रिलेट करने के लिए। एट का यूज हम करते हैं जैसे पॉइंट के लिए, कोई स्पेसिफिक प्लेस के लिए, कोई स्पेसिफिक टाइम के लिए, ठीक। अगला, I have been doing this job since the last five years. For हो जाएगा, पीरियड ऑफ टाइम है, इसमें क्या ही बताऊं मैं आप सभी लोगों को। <clears throat> कोई दिक्कत थी क्या किसी स्टूडेंट को इसमें? इसमें तो नहीं होनी चाहिए, ठीक है, होनी चाहिए। अगला देखिएगा, which films have you seen when you were in Meerut. अरे यार इसमें अंडरलाइन इसको कर लीजिएगा, ये which films have you seen when you were in Meerut. देखो जी इसमें ना आपको मैं बताऊं, ये जो व्हेन आपने लिखा हुआ है, व्हेन ये कंजंक्शन है, और ये जो कंजंक्शन है वो क्या बताता है, आपने कहा सर ये कंजंक्शन टाइम बताता है, और देखिए ये टाइम किस में है, यू वर इन मेरठ, ये टाइम है आपका पास्ट में।
समझिए इस बात को, व्हेन क्या है, कंजंक्शन है, ये क्या बताता है, टाइम है। ये टाइम किसमें है, पास्ट में है। जब तुम मेरठ में थे, जब थे तो कौन सी देखी थी, अगर तुम्हारा टाइम पास्ट में है तो उधर टेंस भी पास्ट में होना चाहिए, और पास्ट में क्या है आपका, एक ही है, ये लग नहीं सकता क्योंकि सी की I N G form बनाते नहीं है, सीइंग लिखते नहीं है, तो डिड आपका हो जाएगा यानी B. This lock will not open unless you, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि अनलेस की जो मीनिंग होती है कंजंक्शन होती है, ये कंडीशन बताती है, इसकी मीनिंग होती है इफ नॉट। जब इसमें नॉट लिखा गया है नेगेटिव मीनिंग कन्वे करता है तो ये नेगेटिव आएगा नहीं, यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा आपको, यूज लिखना पड़ेगा। Why did you take this toy along the child, ठीक है। अब देखो why did you take this toy, तुमने इस टॉय को क्यों ले लिया बच्चे से, तो फ्रॉम, क्योंकि देखो एट अभी थोड़ी देर पहले बताया मैंने, जस्ट एक मिनट भी नहीं हो रहा होगा। अगर हम पॉइंट की बात करें, स्पेसिफिक टाइम स्पेसिफिक प्लेस, उसके लिए बाई की बात करते हैं तो बाई जो होता है बेसिकली मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन के लिए लगाया जाता है, बेसिक बात करें यहाँ पे फ्रॉम हो जाएगा आपका। अलोंग, अलोंग हम तब यूज करते हैं जब हम किसी चीज के पैरेलल चलते हैं, ठीक है, अलोंग द रोड, तो ये हो गया हमारा। यहाँ पे this mango tree yields lot of mangoes, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये भी अभी हम लोगों ने करा था, अ लॉट ऑफ मैंगोज हो जाएगा, ठीक है। जो चीज़ें आसान है उसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, और जो समझाने लायक है वो समझाऊंगा। A sincere person creates goodwill whenever he goes. अब हमें पता है भाई ये जो व्हेन होता है, ठीक है, इसको क्या हो गया, एक सेकंड, ये बहुत स्मूथ चल रहा था। ये जो व्हेन होता है ये टाइम बताता है, ये जो वेयर होता है ये क्या बताता है, आपने कहा सर प्लेस बताता है। तो व्हेन से वेन एवर बनेगा वो भी टाइम बताएगा, वेयर से वेर एवर बनेगा वो भी आपका प्लेस बताएगा। तो कह रहा है कि a sincere person creates goodwill whenever ही, जहां वो जाता है, जाने की बात हो रही है तो प्लेस का रेफरेंस है, प्लेस के रेफरेंस के लिए हमको क्या लगाना पड़ेगा, वेर एवर लगाना पड़ेगा, तो यानी A is the correct answer हो जाएगा। अगला देखिए, you must start your work without some farther delay. भाई देखो पहले तो एक बात बता देना चाहूंगा आप लोगों को, ये जो विदाउट, विद है ना और विदाउट लिख दिया हमने, तो विदाउट का मतलब होता है नॉट हैविंग, बहुत लोगों को नहीं पता होगा, लिख लीजिएगा। और ये कैसी मीनिंग कन्वे करती है, नेगेटिव मीनिंग। मीनिंग से ही उसका क्लियर है कि ये नेगेटिव मीनिंग बताएगी, नॉट हैविंग होता है। तो भाई हमने बताया था ये जो सम होता है ये तो पॉजिटिव के लिए यूज किया जाता है, विदाउट के साथ नेगेटिव आना चाहिए, तो सम की जगह पे एनी। और रही बात दूसरी, ये जो फार्दर लिखा हुआ है, फार्दर तो डिस्टेंस बताता है यानी दूरी बताता है, यहाँ दूरी की तो बात ही नहीं हुई है, ठीक है, यहाँ फर्दर डिले की बात हो रही है। अब एनी फर्दर, फर्दर मतलब क्या होता है, फर्दर मतलब एडिशनल होता है। फर्दर मतलब क्या होता है, आपने कहा सर एडिशनल होता है, एडिशनल, ठीक है।
B B B B B B is the correct answer. अगला देखिएगा भाई, अ गुड ब्रेकफास्ट, ये तो शुरू होते ही खत्म हो गया। गुड ब्रेकफास्ट लिखा हुआ है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, सिंगुलर वर्ब हो जाएगा, यहाँ पे गिव्स हो जाएगा, ठीक है। गिव्स ऑल द एनर्जी, यहाँ गिव्स मेनी, एनर्जी के साथ मेनी तो लगेगा नहीं क्योंकि मेनी तो प्लूरल नाउन के लिए आता है, ये हो जाएगा आपका, ठीक है। ऑफन वी आर सेल्फ्स, वी के साथ आर सेल्फ्स आएगा, यहाँ देम सेल्फ्स है, योर सेल्फ है, योर सेल्फ होगा नहीं। देखो सेल्फ वहां लगता है जो सिंगुलर होते हैं, जैसे him self, her self, it self, है ना, तो यहाँ नो इंप्रूवमेंट रिक्वायर्ड। अगला देखो, I fell asleep after I am reading a novel, वो ये नहीं कह रहा है, वो ये कह रहा है कि आई फेल अस्लीप मतलब पढ़ते पढ़ते उसे नींद आ गई। मैंने कहा था ना जब दो काम एक साथ हों, while my mother was cooking I was playing, जब मेरी माता जी खाना बना रही थी मैं खेल रहा था, तो वो कह रहा है कि वाइल आई वाज रीडिंग, तो I fell asleep while I was reading, ठीक है। ये सारी चीजें काट दो, A is the correct answer. ज्यादा नहीं बचा है यार, थोड़ा सा है, अभी हो जाएगा, ठीक है। I was too an interesting, देखो अभी मैंने आपको बताया था कि टू का यूज तो हम वहां करते हैं जब हमें कोई नेगेटिव मीनिंग कन्वे करना हो। ये कह रहा है इंटरेस्टिंग मूवी थी, भाई जब इंटरेस्टिंग मूवी थी तो ये नेगेटिव है ही नहीं है, नेगेटिव है नहीं तो टू क्यों लगाओगे आप, ठीक है। तो यहाँ पे it was so and, so and नहीं, ठीक है। सो देखो एक तरीके से सो अगर देखा जाए ना तो वो आ, हम रिजल्ट के लिए भी यूज करते हैं कंजंक्शन के तरीके से, और सो यहाँ लगाएंगे नहीं क्योंकि सो एडवर्ब होता है। और यहाँ पे ये एन इंटरेस्टिंग मूवी की बात कर रहा है, मूवी देखो नाउन है, इंटरेस्टिंग एडजेक्टिव है, एंड इस आर्टिकल इसके लिए लगा है, तो नाउन के लिए हमें डिटर्मिनर चाहिए, डिटर्मिनर मतलब एक तरीके से एडजेक्टिव चाहिए। सो तो एडवर्ब होता है, एनफ की कोई जरूरत है नहीं, यहाँ पे सच लगा दीजिए, सच डिटर्मिनर होता है। देखिए सब लोग यहाँ पे सो बोल रहे हैं, मैंने क्या बोला, सो एडवर्ब होता है भाई। सो एडवर्ब कैसे लगा दोगे, नाउन के लिए एडजेक्टिव लगाओगे कि एडवर्ब लगाओगे कि it was so an interesting movie, ठीक है। सच लगाओ, सच डिटर्मिनर होता है, डिटर्मिनर को एक तरीके से एडजेक्टिव समझो जो नाउन के पहले यूज किए जाते हैं, और इसका प्रयोग हम करते हैं किसी चीज को एम्फेसाइज करने के लिए। एम्फेसाइज मतलब स्ट्रेस करने के लिए, यानी जोर देने के लिए, जब हमें किसी चीज पे जोर देना होता है, ठीक है, उसके लिए यूज करते हैं। अगला देखो, each of the naughty boys, low each of के बाद आने वाला नाउन किसमें है, आपने कहा प्लूरल में है। वर्ब किसमें है, सिंगुलर में है। वर्ब की जगह क्या हो जाएगा, आपने कहा सर वाज हो जाएगा। तो each of the naughty boys was punished, क्योंकि नॉटी बॉयज खुद को पनिश नहीं करेंगे ना, नॉटी बॉयज को पनिश किया जाएगा, तो इस वजह से ये पैसिव में बनेगा, तो वाज पनिश्ड हो जाएगा। Prashant is better from more other players of our, ठीक है। अब इसमें बताएगा कोई क्या क्या हो जाएगा, बहुत आसान है भाई। Prashant is better from more other players. देखो जी यहाँ पे प्लेयर्स के लिए क्या लिखें, फ्रॉम तो लिखेंगे नहीं, ठीक है, सॉरी फ्रॉम करें, देन वहां पे लिखा हुआ है, यहाँ देन है, वहां मेनी अदर है, वहां पे देन मोस्ट अदर है, वहां देन मोर अदर है, ठीक है। अगर हमने बेटर यूज किया है, बेटर तो कंपैरेटिव डिग्री है तो कंपैरेटिव डिग्री के साथ फ्रॉम नहीं लगेगा, हटा दो। यहाँ देन मोर अदर होगा या मोस्ट अदर होगा। यहाँ देखो क्या है, प्लेयर्स नंबर को शो कर रहा है, ठीक है। तो इसके लिए हमें जो यूज करना है वो हम क्या यूज करेंगे, मोस्ट, ठीक है, जो ज्यादातर प्लेयर है। तो then most other, most other players of our school, क्योंकि अगर हम नंबर की बात कर रहे हैं प्लेयर्स, तो ये एक इंडेफिनिट नंबर है, प्लेयर्स में कितने भी हो सकते हैं, ठीक है। तो और इंडेफिनिट एडजेक्टिव भी चाहिए, तो उसके लिए हम मोस्ट लिख देंगे तो ज्यादा सही हो जाएगा, मोस्ट मोस्ट मोस्ट, ठीक है, देन मोस्ट, नॉट मोर। यहां पे देखो कंफ्यूज मत होना भाई, इसको मोस्ट लिखना, एक बार फिर से बता देता हूं, इसको मोस्ट लिखना, ठीक है, देन मोस्ट अदर। अगला देखो, I found my bag, my bag, lie मतलब झूठ बोलना होता है, ठीक है। तो I found my bag lying where I had left it, मतलब मेरा बैग वहीं पे पड़ा हुआ था। I found my bag lying where I had left, मैंने जहां छोड़ा था वो वहीं पे पड़ा हुआ था, तो लाइंग। मिस्टर धार टीच, अब देखो इसमें क्या हो जाएगा, in this school for the last ten years, पिछले दस सालों से पढ़ा रहे हैं, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस है ये, तो हैज बीन टीचिंग हो जाएगा, ठीक है। ये देखो ना, हैज बीन टीचिंग बी, ठीक है। अगला देखिए, आई एंजॉय, अच्छा यहाँ पे देखिए ना, ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है। अब जैसे मान लो मैंने यहाँ पे बोला आई एंजॉय वॉच नहीं होगा, यहाँ पे वॉचिंग होगा। अब जैसे आपके दिमाग में ये चीज़ आएगी ना, सर क्यों आई एन जी फॉर्म होगा, तो देखिए आई एन जी फॉर्म वहाँ यूज करते हैं जब हमें बताना हो कि कोई एक्शन प्रोसेस में है, ठीक है, कोई एक्शन किस में है, प्रोसेस में है, प्रोग्रेस में है, यानी चल रहा है। मुझे बस इतना जवाब दीजिए आप, अगर मान लीजिए ये टीवी है, पूरा टीवी, इसको सपोज कर लीजिए, टीवी जब ऑफ रहती है तब आप इंजॉय करते हैं, या जब टीवी ऑन हो रही है आप देख रहे होते हैं तब इंजॉय करते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, कोई भी चीज़ अगर हमें सर इंजॉय करना है तो हम साथ में करते हैं, अगर वो हो रहा है हम उसे इंजॉय कर रहे हैं, साथ साथ करते हैं, तो आई इंजॉय वॉचिंग हो जाएगा, वॉचिंग हिस्टोरिकल मूवीज। तो चाहे मूवीज हो चाहे टीवी हो, हम उसको तभी इंजॉय करेंगे जब वो चल रही होगी, तो यहाँ पे कंटिन्यूअस फॉर्म बनेगा, ठीक है। अगला देखिएगा, आई हैव विदड्रॉ, अब हमें पता है हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, ये सब काट दीजिए, विदड्रॉन हो जाएगा। अगला देखिए, He spent money on his holiday as if he were a millionaire. कोई बताएगा क्या इसमें किसी तरह की किसी को कोई गलती लग रही है? ठीक है, कह रहा है कि he spent money on his holiday, उसने अपने हॉलिडे पर पैसे खर्च किए थे, as if he were a millionaire, जैसा कि वो मिलेनियर था। ठीक है, तो इसमें कोई गलती है नहीं, क्योंकि देखो ये इवन एज इफ लिखा हुआ है, तो एज इफ क्या बताता है, इमेजिनेशन यानी अनरियल सिचुएशन, इमेजिनेशन या हम कह सकते हैं अनरियल सिचुएशन। और अगर अनरियल सिचुएशन हो, हाइपोथेटिकल सिचुएशन हो, इमेजिनरी सेंटेंस हो, तो हम सब्जेक्ट के बाद वर्ब की सेकेंड फॉर्म लगाते हैं। जैसे मैंने बोला if I were a king, अगर मैं राजा होता, if I were a bird, अगर मैं चिड़िया होता, ठीक है, तो इसके लिए वर लगाएंगे। तो यहाँ पे वाज काट दीजिए, यहाँ इज काट दीजिए, इवन if he वर और एज इफ, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कोई गलती नहीं है इसमें, तो मतलब अगर आप इसको ऐसे भी लिखोगे ना तो इसमें कोई गलती नहीं, एज इफ सही है यहाँ पे, ठीक है। नो इंप्रूवमेंट, नो इंप्रूवमेंट, हाँ जी। अगला देखिएगा, how many sums had you solve so far. भाई देखो एक सिंपल सी चीज लिख लेना, जैसे ये सो फार दिख रहा है आपको, सो फार है या आपका येट है या फिर जस्ट है, ठीक है। और ये भी लिख लीजिएगा जैसे लेटली है, इनके साथ हम जो यूज करते हैं that is present perfect tense, ठीक है ये। और इनमें गलतियां कैसे आती हैं मैं वो भी आपको बता देता हूं। सबसे ज्यादा फ्रिक्वेंटली पूछे जाने वाला ये है, he did not call me yet, और ये किसी को जल्दी गलत लगता भी नहीं है, बट अब इसके पीछे मैं बहुत ज्यादा अंदर तक नहीं बताऊंगा, क्योंकि अब जैसे मैं ये बताने लगूं येट का मतलब टिल नॉट होता है, ठीक है। अब ये जो टिल होता है ये प्रेपोजिशन होती है, ये डेडलाइन बताती है। अगर कोई डेडलाइन होती है तो मतलब एक तरीके से जो आपको डेट दिया गया है वहाँ उस समय तक काम पूरा करना है, तो ये कंप्लीट एक्शन का रेफरेंस है, तो ये प्रेजेंट हो गया। उतना अंदर नहीं जाऊंगा, सिंपल से बताऊंगा कि येट के साथ हम क्या यूज करते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट, क्योंकि अभी फाउंडेशन बैच पढ़ा रहा हूँ, ये सब उसमें पढ़ाऊंगा फ्री में। तो ही हैज नॉट, और यहाँ कॉल नहीं होगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, कॉल्ड हो जाएगा, तो he has not called me yet हो जाएगा, ठीक है। उसी तरीके से लेटली, अब मैंने आपसे बोला have you seen the Taj Mahal, क्या तुमने हाल फिलहाल में ताजमहल देखा, have you seen the Taj Mahal lately, ठीक है। तो ये हो गया। तो यहाँ पे आप क्या लगा लेना, ये लगा लीजिए, तीसरा लगा लीजिए, ठीक है, सो फार के साथ प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। अगला, the report that markets are open is not true. अब इसमें कोई बता सकता है किसी तरह की कोई गलती है? एनीवन? कोई गलती नहीं है। देखो यहाँ पे लिखा है द रिपोर्ट, ठीक है, दैट ठीक है, मार्केट्स सही है, प्लूरल सब्जेक्ट है, are open is not true, कोई गलती नहीं है इसमें, ठीक है। अब लड़के को लग रहा होगा ये इज कहां से आ गया, देखो ये that, the report that markets are open, ये हमारी एक क्लॉज है, एक एडजेक्टिव क्लॉज है जो इस रिपोर्ट के लिए यानी सब्जेक्ट के लिए लगा हुआ है, और रिपोर्ट इज नॉट ट्रू ये इसके लिए। जैसे हम लोग ये नहीं लिखते the food that he tasted is delicious. तो द फूड दैट, ये जो हमारी सबऑर्डिनेट क्लॉज है, ठीक है, ये जो हमारी सबऑर्डिनेट क्लॉज है ये किसके तरीके से काम कर रही है, एडजेक्टिव के तरीके से। इसका हम एडजेक्टिव क्लॉज कह सकते हैं क्योंकि ये फूड के लिए लगा हुआ है जो कि नाउन है, और इसका जो सब्जेक्ट है वो ये है, ये जो वर्ब यहाँ पे लिखी गई है इज, समझ गए। तो यहाँ पे आपका किसी तरीके की कोई गलती नहीं है, that is no improvement, no improvement, ठीक है, समझ गए आप सभी लोग। अगला देखिएगा, keep him at arm's length lest you may not repent in the long run. भाई ये समझना थोड़ा सा बहुत बहुत आसान है। जैसे हमने कहा they get up early, they get up early lest they should not miss the bus. अच्छा एक चीज बताना मुझे, अभी यहाँ पे ऐसे, अभी खैर 78 लोग देख रहे हैं, और कितने घंटे की क्लास हो गई, 2 घंटे की क्लास अभी तक हो चुकी है। तो इसमें कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जो अभी मेंस के हैं, ठीक है, या फिर सारे के सारे वो स्टूडेंट हैं जो दूरदर्शी हैं, सर हमारे सीपीओ है, स्टेनो है, अपकमिंग एग्जाम है, इंग्लिश सीखना चाहते हैं उसके लिए। या मैं देखो मैं सीरियसली बता रहा हूँ, मुझे भूख बहुत तेज लगी है कसम से। पानी 2 घूंट पिया था, 2 घंटे से पढ़ा रहा हूँ, कितने, कितना टाइम हो गया, 2 बजने वाला है, 2 घंटे से ज़्यादा हो चुका है। तो भूख सोचो मुझे कितनी लगी होगी, मैं जाके कम से कम कहीं भी जाऊंगा तो 6-7 रोटी से कम नहीं खाऊंगा, इतनी भूख लगी है। मेंस मेंस मेंस, बहुत बढ़िया भाई। चलो दे, they get up early. अब यहां पे देखिए क्या है, they get up early lest they should not miss the bus, ठीक है। अब अगर मैं यहां पे दो चीजें आप लोगों को अगर बताऊं, ठीक है, क्या हो सकता है, एक तो दे लेस्ट जो है ना ये नेगेटिव मीनिंग कन्वे करता है, तो एक तो यहाँ नॉट नहीं लगेगा। कभी कभी क्या आता है यहाँ पे मे दे देता है, तो कभी मे नहीं लगेगा, यूजुअली मे करके देता है, तो उसकी जगह शुड लगेगा। और ये जो शुड होता है वो ऑप्शनल होता है, ऑप्शन लगा भी सकते हैं नहीं भी लगा सकते हैं। तो keep him at arm's length lest you may not नहीं होगा, यू शुड होगा, यू शुड। तो यहाँ पे कहा गया भाई मे नॉट काट दीजिए, अनलेस यू मे, ये लेस्ट यू शुड, चौथा, फोर्थ, फोर्थ करेक्ट आंसर, चौथा, ठीक है। अगला, the scientist are busy to explore new ideas. Scientist, अच्छा जी एक चीज बताना, अच्छा आप में से किसने किसने कस्टमर केयर को कभी कॉल किया है अपनी जिंदगी में? कभी ना कभी आपने कस्टमर केयर को कॉल तो किया ही होगा, ठीक है। तो वो आपने सुना है ऐसे बोलता है, we are busy helping other customers, We are busy helping other customers. तो अगर आपने नोटिस किया होगा तो ये जो बिजी है यहाँ पे, इसके बाद आईएनजी लगती है, जेरंड फॉर्म। कारण क्या है वो भी मैं बता देता हूँ। जैसे आपने कहा सर मैं व्यस्त हूँ, अगर आप व्यस्त होंगे कुछ तो करने में ही व्यस्त होंगे ना। अगर आपने कहा आई एम बिजी तो ऑब्वियस ही बात है आप व्यस्त हैं तो कुछ तो कर रहे होंगे। आप क्या कर रहे हैं, कस्टमर्स की मदद कर रहे हैं, तो मदद करने का काम जारी है, दैट्स वाई यहाँ पे हेल्पिंग होगा। और उसी तरीके से बिजी एक्सप्लोरिंग हो जाएगा, एक्सप्लोरिंग यानी A is the correct answer, ठीक है। अगला, nobody was interested in the fish who Gopal had catch from the river. अब यहाँ पे विच गोपाल लिखा है, यहाँ हु गोपाल लिखा है, यहाँ विच गोपाल लिखा हुआ है, तो भाई क्या होगा? अब ऐसा तो नहीं इसको गोपाल से ही पूछना पड़ेगा। आपने कहा nobody was interested in the fish, ठीक है। अब यहाँ पे फिश के लिए क्या लिखा है, विच गोपाल हैड, हैड के बाद तो थर्ड फॉर्म आएगी, कैच होगा नहीं। Who Gopal had caught, which Gopal had caught, यानी फिश के लिए विच रखना पड़ेगा, ठीक है। चौथा, तो इसका आंसर जो था वो तो पहला था, इसका आंसर आपका चौथा हो जाएगा क्योंकि फिश है, इसके लिए रिलेटिव प्रोनाउन विच लिखना पड़ेगा, हु होगा नहीं, ठीक है। अगर अगला देखें, I will have travelled all over Europe last year. अच्छा एक बात बताइए, ही इज बॉर्न इन 1964, यहाँ पे पता है दर्द होने लगा है लिखते लिखते, ही वाज बॉर्न इन 1964। अब इसमें गलती क्या है, आप कहोगे टाइम देखो किसमें है, 1964, यानी पास्ट का टाइम है, पास्ट का टाइम है तो ये भी पास्ट में होगा, इज नहीं होगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपने कहा सर वाज हो जाएगा, तो I will have travelled all over Europe last year, तो आई ट्रेवल्ड हो जाएगा, ठीक है, ट्रेवल्ड यानी आपको कौन बोल रहा है, डी, डी कौन बोल रहा है, ठीक है, आई हैव ट्रेवल्ड कहाँ से, लास्ट ईयर है, ठीक है। जैसे मैं ये लिखूं I have met her last year, I have met her last year. अब यहाँ पे एक चीज देखो, लास्ट ईयर लिखा है ना, तो लास्ट ईयर के लिए हैव कहाँ से आ जाएगा, I met her last year होगा, पास्ट इंडेफिनिट बनेगा, पास्ट इंडेफिनिट, ठीक है। अगला देखो, Mister Fogg thought that it is possible to a man to go round the world in 80 days. कोई बता सकता है? चलिए इसको एक बार बताइए सभी लोग। अरे खत्म होने वाला है यार, अब ज्यादा बचा ही नहीं है मुझे। कितने क्वेश्चन हो गए, कोई नोट डाउन कर रहा है क्या? कितने क्वेश्चंस हो गए? अगर किसी ने नोट डाउन करा है तो बताइए। मुझे लग रहा है कि 115-20 क्वेश्चन हो गए, 10-15 क्वेश्चंस और बाकी होंगे। देखो मैं बता रहा हूं, सुनिएगा मेरी बात। इस क्वेश्चन को मैंने लिखा it is possible for a man, ये सेंटेंस ध्यान रखना, it is possible for a man, ठीक। अब अगर एक मैं और आपसे कहूं it is possible to go there, तो बस इतना ध्यान रखना है, यहां भी पॉसिबल लिखा हुआ है, यहां पे भी पॉसिबल लिखा हुआ है, दोनों जगह पे पॉसिबल है। यहां पॉसिबल के बाद फॉर है, यहां पॉसिबल के बाद टू है। कभी भी अगर आप कोई नाउन इंट्रोड्यूस कर रहे हो ना, तो फॉर प्रेपोजिशन लिखना। अगर टू प्लस वर्ब की पहली फॉर्म आ रही है, देखो ये है ना टू गो देयर, अगर हम इन्फिनेटिव लिख रहे हैं तो टू लिखना पड़ेगा। यहां था Mister Fogg thought it is possible to a man, to a man, for a man हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पे फॉर लिखना पड़ेगा, फॉर अ मैन नाउन के लिए, और टू तब लगेगा जब हमें इन्फिनेटिव लिखनी हो। यहां पे देखिए इन लोगों ने नाउन के साथ टू लगा दिया है, जो कि गलत था। तो आंसर क्या हो जाएगा, डी, डी नॉट टू, यहां पे फॉर लिखिए, दोनों होता है, फॉर भी होता है, टू भी होता है, टू इन्फिनेटिव के साथ लिखिएगा। He is interested neither in bus, देखो नीदर के साथ क्या लगता है, नॉर लगता है, तो यहां पे हम क्या लिख सकते हैं, नॉर इन द, ठीक है, कह रहा nor in the, nor in लिखें या नॉर टू द लिखें, <clears throat> नॉर ऑन, ऑन द जॉब तो लिखेंगे नहीं, ठीक है। क्या हो जाएगा इसके लिए, सर बैकग्राउंड ब्लैक रखा करो, हम्म, इनकी आईज इफेक्ट हो रही है और मैं यहीं पास में खड़ा होकर पढ़ा रहा हूँ, मेरी मैंने शिकायत तो नहीं करी एक बार भी, हम्म, इनकी आईज इफेक्ट हो गई पहले, इनको पकड़ो और मारो नहीं, घसीटो पहले। नीदर इन, देखो यहाँ पे इन बिजनेस है ना, और यहाँ पे इन हो जाएगा, टू द बिजनेस नहीं होगा, इस बात को ध्यान रखना। कारण मैं बता देता हूँ, ये जो तुम्हारे नीदर नॉर होता है ना मेरे भाई, नीदर के साथ जो नॉर लिखोगे, फिर यहाँ इन क्यों लिख रहे हो, क्योंकि नीदर नॉर एक कोऑर्डिनेट कंजंक्शन होता है। नीदर नॉर क्या होता है, कोऑर्डिनेट कंजंक्शन होता है। कोऑर्डिनेट कंजंक्शन हमेशा सेम रैंक के स्ट्रक्चर को जोड़ेगा, तो अगर उधर इन है तो इधर भी इन करो, सिंपल सा लॉजिक है, ठीक है। अगला देखो, you can have a comfortable journey only then you are getting your seats reserved in advance. देखो 2021 में आ गए, अब 2022 में भी आ जाएंगे। देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, कोई बता सकता है? जय, वैसे मैं ये बताऊं, सुन ला, सुनना मेरी बात को, अभी समझ में आ जाएगा। मैंने जैसे आपसे ये बोला only Jai can do this work, इसका मतलब ये हो गया कि सिर्फ जय इस काम को कर सकता है। तो ये ओनली जो वर्ड है किसको एम्फेसाइज कर रहा है, जय को एम्फेसाइज कर रहा है कि सिर्फ जय इस काम को कर सकता है। चलो भाई ये भी सही है। अच्छा अगर मान लीजिए मैं ऐसे लिखने की कोशिश करूं, I will get late if I don't get up early, ठीक है, मैंने क्या बोला, I will get late.
if I don't get up early. अब अभी सुनते जाना, अभी सब कुछ समझ में आ जाएगा। अब अगर इन दोनों में मैं एक चीज करूं ना तो आपको ये समझ में आ रहा होगा कि ये वाली जो बात हमने यहाँ पे लिखी है ये हमारा कॉज है यानी कारण है, ये वाली जो बात हमारी है वो क्या है, आपने कहा सर रिजल्ट है। I will get late if I don't get up early, मैं लेट हो जाऊंगा अगर मैं गेट अप अर्ली, अगर मैं जल्दी ना उठूं, तो कारण ये है, ये आपका रिजल्ट है। अच्छा एक बात बताइए, अगर इन्हीं दोनों चीजों को मैं आपस में अगर रिलेट कर दूं, ठीक है, तो अगर एक सेंटेंस मुझे ऐसे लिखना है कि he will help you only if you obey him, अब अगर मैं इसी को ऐसे लिखूं, he will help you only if you obey him. देखो अब कह रहा है ना कि he will help you, वह तुम्हारी मदद करेगा, ओनली इफ, ओनली इफ, तभी you obey him, जब तुम उसको ओबे करोगे, जब तुम उसकी आज्ञा का पालन करोगे। तो देखो यहाँ पे मतलब ओनली भी लगा करके हम सेंटेंस बना सकते हैं, इफ भी लगा के हम बना सकते हैं, और ओनली इफ एक साथ भी लगा करके बना सकते हैं, ठीक है। मतलब in no other condition, only if का मतलब क्या हो गया, इन नो अदर कंडीशन, मतलब कोई और कंडीशन पे वो तुम्हारी सहायता करेगा ही नहीं, कोई और कंडीशन, सिर्फ अगर तुम उसकी आज्ञा का पालन करोगे तभी। कोई और कंडीशन लगा लो, दुनिया भर की कंडीशन लगा लो, वो नहीं करेगा, वो सिर्फ एक ही कंडीशन में करेगा जब तुम उसकी आज्ञा का पालन करोगे। तो यहाँ पे ओनली इफ लगेगा, तो यहाँ पे चौथा, fourth, fourth is the correct answer, ठीक है, ठीक है, ओके। तो हो जाएगा you can have a comfortable journey only if you get your seats reserved in advance. अगर पहले से एडवांस में तुमने अपनी सीट रिजर्व कर रखी है तभी आपकी जर्नी कंफर्टेबल हो सकती है, ठीक है। पहले बता देना भाई, प्लीज बताओ, क्लियर हुआ, ठीक है, कोई डाउट नहीं है ना। 80 girls sat there at four long tables doing their homework by candle light. अब जरा इसको कोई बता दे, अरे खत्म होने वाला है, तुम लोग पता नहीं क्या कर रहे हो। अब जब खत्म होने वाला है तब क्या रोना है, अब तो हो ही गया, कितना बचा ही है, थोड़े से क्वेश्चन बचे हुए हैं। इसका आंसर बताओ। 80 girls sat there at four tables doing their, चलो ये तुम्हें होमवर्क दे देता हूं मैं, जब होमवर्क दे दिया तो मतलब अब खत्म होने के हम कगार पे हैं। देखो फटाफट करते हैं, फटाफट कैसे। Saroj has been suffering, suffering के साथ क्या आता है, आपने कहा सर सफरिंग के साथ फ्रॉम आता है, सफरिंग फ्रॉम।
अब देखो फ्रॉम कहाँ है, यहाँ यहाँ नहीं काट दिया, फ्रॉम ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोपोरोसिस फ्रॉम, यहाँ फ्रॉम व्हेन, यहाँ पे सिंस। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, व्हेन नहीं होगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिंस। अब ये तो समझाना पड़ेगा ना भाई, जल्दबाजी में थोड़ा दिक्कत हो जाती है। तो Saroj has been suffering from osteoporosis from when since she was 50 years old. यहाँ पे टाइम है, अब आप कहोगे टाइम तो ये भी बता रहा है फ्रॉम के साथ व्हेन, नहीं जी, यहाँ सिंस लगेगा। क्यों? जैसे मैंने कहा, आपने बोला कि सर कब से पढ़ा रहे हो, मैंने कहा I have been teaching since 2012, 2012 से पढ़ा रहा हूँ। अब आप कहोगे, अब जैसे मुझे याद था तो मैंने बोल दिया कि मैं 2012 से पढ़ा रहा हूँ। अब सपोज करो अगर मुझे यही चीज नहीं याद होती तो मैं ऐसे बोलता, I have been teaching since I completed graduation. अब देखो ये भी तो टाइम ही तो बता रहा है, एक पूरा इवेंट है, मतलब मैं तब से पढ़ा हूँ जब से मैंने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया। अगर मान लीजिए किसी ने आपसे पूछा ये काम कब से कर रहे हो, अगर आपको सपोज करिए डेट नहीं याद है, ठीक है, मान ले, सब मान लेते हैं डेट नहीं याद है, टाइम नहीं याद है, ईयर नहीं याद है, डे नहीं एग्जैक्टली याद है, कुछ भी नहीं याद है, तो बोलो यार मैं जब से यहाँ आया हूँ तब से काम कर रहा हूँ। तो मैंने वही बोला जब से मैंने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया तब से काम कर रहा हूँ। तो इसके लिए सिंस, इवेंट के लिए सिंस लिखना पड़ेगा। ये आपको आई थिंक पढ़ाया गया होगा प्रेजेंट टेंस के अंदर, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के अंदर। We have heard that some, some statues have stolen, have stolen कहाँ से चुराया गया? फ्रॉम दिस एंशिएंट टेम्पल, इस प्राचीन मंदिर से चुराया गया, तो फ्रॉम लगेगा, तो विद हटा दीजिए। यहाँ हैविंग के साथ बिन नहीं होगा, हैव बीन स्टोलन फ्रॉम हो जाएगा, यानी बी, ठीक है। अगला देखिएगा, आई टेक प्राइड। भाई देखो आपको अगर ना पता हो तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि प्राइड इन समथिंग होता है, ठीक है, pride in something, pride in someone, ठीक है, ये चीज, तो इसके साथ इन लगता है, तो प्राइड यहाँ पे इन लग जाएगा। इन प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के बाद हमेशा जिरंड फॉर्म आती है, ये बताया था, जिरंड मतलब आई एन जी फॉर्म, तो चौथा हो जाएगा प्राइड, प्राइड इन सर्विंग। अगला, the little boy did many mischief. बताना चाहूंगा कि ये मिसचीफ जो है वो अनकाउंटेबल नाउन होता है, तो अनकाउंटेबल नाउन को प्लूरल नहीं बना सकते, तो मिसचीफ ये नहीं होगा। यहाँ पे मिसचीफ मेनी अनकाउंटेबल नाउन है तो इसके साथ मेनी नहीं लगेगा, एक ही सही है हमारा made much mischief. Uncountable noun के साथ मेनी नहीं लगता, मच लगता है, और इसको प्लूरल नहीं बना सकते। Many battles was fought on the soil of India. यहाँ देखिए मेनी के साथ प्लूरल नाउन आता है, यहाँ सिंगुलर है, गलत। मच बैटल की बात हो रही है यहाँ पे, बैटल्स, यहाँ मच बैटल, युद्ध तो काउंटेबल होता है, ये तो मच अनकाउंटेबल के साथ लगता है, गलत। एक ही सही हो पाएगा मेनी या बैटल वाज, क्योंकि हमने बताया था आपसे कि मेनी के बाद प्लूरल नाउन आता है, वर्ब प्लूरल आता है, यहाँ कुछ नहीं दिया है तो ये वाला ऑप्शन सही होगा, मेनी या बैटल, उसके साथ वाज लिखेंगे। अगला देखिएगा, turn left outside the library door and walk down the corridor then you came.
अब यहाँ पे आपको बताना है टर्न लेफ्ट आउटसाइड, ठीक है, turn left outside the library door and walk down the corridor. अब यहाँ क्या लिखूं, until you come to, when you are come to, until you will come to. तो पहली बात तो ये अनटिल के साथ हम विल, अनलेस और अनटिल के साथ कभी विल सेल का यूज नहीं होता, क्योंकि ये सबऑर्डिनेट कंजंक्शन होती हैं, ये सबऑर्डिनेट क्लॉज बनाती हैं, तो आपको ध्यान होना चाहिए सबऑर्डिनेट क्लॉज के साथ विल सेल नहीं लिखते हैं। ये मैंने अपने बेसिक इंग्लिश ग्रामर में पढ़ाया है और वो यूट्यूब पे भी पढ़ा हुआ है। और व्हेन यू आर ने अनटिल यू कम टू हो जाएगा। और कम टू का मतलब क्या होता है, to reach a particular destination. Come to का मतलब क्या होता है, to reach a particular position, to reach a particular destination, वो होता है अपना कम टू। अगला देखिएगा, his tone was neither of anger nor sorrow. अब यहां पे बताइए क्या हो जाएगा। आप कहोगे सर नीदर के साथ नॉर लगेगा, पक्की बात है, ये, ये तो नहीं होगा। या तो आप कहोगे नॉर ऑफ सॉरो, या तो आप कहोगे नो इंप्रूवमेंट। और इसमें से आप क्या कहना चाहते हैं, ऑब्वियस सी बात है नॉर ऑफ सॉरो। यहां पे देखिए नीदर ऑफ एंगर है, सेम रैंक का स्ट्रक्चर जोड़ेगा ऑफ सॉरो, ये वाला हो जाएगा आपका चौथा, यानी D is the correct answer. ठीक है, अगला देखिएगा, नन ऑफ द गर्ल्स, ये मैंने आपको पता नहीं कितनी बार बता दिया है अब तक। नन ऑफ के बाद या नीदर ऑफ के बाद, ईदर ऑफ के बाद, ईच ऑफ के बाद नाउन प्लूरल, वर्ब सिंगुलर, तो गर्ल्स डिजर्व्स, ठीक है, हो जाएगा। तो यहाँ पे ये हो जाएगा none of the girls deserves, यानी चौथा। आई रीच्ड एट, देखो भाई रीच अगर आया है ना आपका, तो इसके साथ आप लोग एट वेट मत लगाओ, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। तो ये आपका ऐसे ही सही हो जाएगा। मुझे पता है आप लोग थक चुके हैं, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा और, थोड़ा सा और सब्र रख दीजिए। मैं बहुत अप्रिसिएट करूंगा आप लोग के इस सब्र को लेकर के, क्योंकि देखिए मेरा, मैं भी इंसान हूं, मुझे भी भूख लगी है, लेकिन मैं रुका क्यों हूं, क्योंकि पढ़ाना जरूरी है, भविष्य जरूरी है। सरकार सीईटी ला रही है, क्या कर रही है, कल को कितनी वैकेंसी आएगी, तो नौकरी पक्की करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वी ऑन्ट रीच मियामी, ठीक है, अनटिल फाइव ओ क्लॉक। अब देखिए ना, हमने कुछ लिखा है क्या यहाँ पे, अनटिल फाइव ओ क्लॉक, देखिए रीच मियामी, बीच में कुछ मत लिखिए। तो यहाँ पे reached, I reached London only this morning, ठीक है, हाँ जी हाँ जी रीच्ड। अगला देखिएगा, learning a poem by heart, learning a poem by heart, किसी को पता है इसमें कोई एरर है किसी के हिसाब से? मुझे तो नहीं लग रहा इसमें किसी तरह का कोई एरर है। Learning a poem by heart सही है, learning a poem in heart, learn a poem in heart, no improvement required. By heart मतलब क्या होता है? बाय हार्ट मतलब पता है, फ्रॉम मेमोरी होता है। हाँ ठीक है, थोड़ा सा और पानी भी खत्म हो गया, लेने नहीं जाऊंगा, अब इसको खत्म करके ही जाएंगे। आ, कितने क्वेश्चन बचे हैं? सात आठ क्वेश्चन और बचे हैं। मुझे पता है कि तुम लोगों का मन करता होगा जब मैं ऐसे बोलता हूँ अरे अरे बस अगर खत्म हो रहा खत्म हो रहा, उसके बाद एक घंटा झेला देता हूँ, लगता होगा ना सर काश यहाँ से घुस के आ पाते, ठीक है, मैं आज भूल जाता टीचर और स्टूडेंट के बीच में कोई रिश्ता है, हैं? ऐसा लग तो नहीं रहा है? अब देखो, keep the dog tied indoors however it may bite some stranger, ठीक है, कह रहा है कि जो कुत्ता है ना उसको कस करके घर के अंदर बांध दो। हाउएवर, हाउएवर तो कंट्रास्ट बताता है, कंट्रास्ट मतलब विरोधाभास, विरोधाभास है नहीं, कह रहा है कि कुत्ते को कस के बांध दो नहीं तो किसी को काट सकता है। अदरवाइज येट होगा नहीं, स्टिल होगा नहीं, एल्स, अदरवाइज इसका मतलब होता है otherwise, otherwise it may bite someone, किसी को काट लेगा, ठीक है, अन्यथा, तो एल्स का मतलब अदरवाइज होता है, वहां एल्स लिख दीजिए। देखो येट का यूज, स्टिल का यूज हम कहाँ करते हैं, जो कंटिन्यूटी का सरप्राइज होता है, जैसे I am still waiting for her, मैं आज भी, मैं अभी भी उसका इंतजार कर रहा हूँ, तो कोई चीज लंबे समय से चल रही है, अगर उसको लेकर सरप्राइज शो करना है स्टिल, ठीक, तो यहाँ पे एल्स हो जाएगा। हाँ जी एल्स, एल्स। अगला देखिए, द, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है भाई, ये क्वेश्चन तो मैं चाहता हूं कि हर लड़का जाने। जैसे होता क्या है, जैसे प्रूव है, ढंग से लिखने दो, जैसे प्रूव है, प्रूव्ड है, प्रूव्ड है, प्रूवन है, ठीक है। जैसे देखो लोड है, लोडेड है, लोडेड है, लेडन है। एक्चुअली कुछ वर्ब ऐसी होती हैं जिनकी दो थर्ड फॉर्म होती हैं। जैसे ये देखो, पहली फॉर्म ये है, इसकी पहली ये, इसकी दूसरी, इसकी दूसरी, इसकी तीसरी, इसकी तीसरी। ये क्या है पता है, ये भी तीसरी है। कुछ हमारे ऐसे वर्ब होते हैं, ये अच्छा क्वेश्चन है, कुछ हमारे ऐसे वर्ब होते हैं जिनकी दो थर्ड फॉर्म होती है। बस ये ध्यान देना, ये वाली जो थर्ड फॉर्म होती है ये एक्शन बताती है, और ये वाली जो थर्ड फॉर्म होती है ये एडजेक्टिव बताती है। मतलब इसको ऐसे समझो, ये भी थर्ड, ये भी थर्ड, ये हमारी वर्ब के रूप में काम करेगी, ये एडजेक्टिव के रूप में काम करेगी। कैसे वो समझा देता हूं। जैसे मैंने कहा the truck was with ripe mangoes, ठीक है। जैसे मैंने लिखा the tree was with ripe mangoes. देखो थोड़ा सा दिमाग लगाओ हो जाएगा। कैसे मैं समझाऊं, देखो यहां पे एक चीज नोटिस करो, यहां क्या लिखा है ट्रक, यहां क्या लिखा हुआ ट्री। भाई एक, एक पेड़ बना लेते हैं, ठीक है।
अब मान लो इस पेड़ में ये आम लटके हैं सब, है ना, ये सब आम लटके हैं। अब हमने कहा कि the tree was with ripe mangoes. अब अगर आप यहाँ पे लोडेड लिख दोगे तो इसका मतलब क्या हो जाएगा पता है? देखो लोडेड तो एक्शन को रेफर करता है, एक्शन को, तो इसका मतलब हो जाएगा tree was loaded with ripe mangoes कि पेड़ पर किसी ने चढ़ करके आम लगा दिया है। ऐसा पॉसिबल है कि कोई पेड़ है, कोई मैं और आप जैसे लोग चढ़ करके उस पर आम लगा दें, ले ले ले, ले, ऐसा हो गया? नहीं, आप कहोगे सर ये पॉसिबल नहीं है, ये उसकी स्टेट बता रहा है कि ये पेड़ जो है पके हुए आमों से लदा हुआ है। तो एडजेक्टिव क्या बताते हैं? स्टेट ही तो बताते हैं, अवस्था, ठीक है। तो द ट्री, इसके लिए हमें क्या लिखना पड़ेगा? आपने कहा सर लेडन, ये लेडन किसके लिए लिखा हुआ है? इस नाउन के लिए लिखा हुआ है, यानी ये वर्ब की तीसरी फॉर्म इस नाउन के लिए लिखा हुआ है जो कि एडजेक्टिव है, जो कि इस पेड़ की स्टेट बता रहा है। पेड़ की जो अवस्था इस समय में ये है कि ये पके हुए आमों से लदा हुआ है, और यहाँ पक्की बात है ट्रक में खुद लोड नहीं हो सकते पके हुए आम, यहाँ करना पड़ेगा, एक्शन रिक्वायर्ड है यहाँ पे, न कि स्टेट रिक्वायर्ड है। तो यहाँ पे हमको लोडेड लिखना पड़ेगा, लोडेड। तो यहाँ पे आपका था द एप्पल ट्री, ट्री की बात हो रही तो लेडन हो जाएगा भाई, लेडन। लेडन कहाँ है? लेडन विद, ठीक है, यानी ये चौथा। पहले बताओ समझे आप मेरी बात को? सी इज एज, ये बहुत आसान है, इसमें एक स्ट्रक्चर बस याद रखना, जैसे एज पॉजिटिव डिग्री एज, फिर आएगा इफ नॉट, उसके बाद कंपैरेटिव डिग्री के साथ क्या लगा रहेगा, आपने कहा सर देन। बस ये याद रखो, यहाँ पे इसने सब सही किया, एक चीज गड़बड़ कर दी, एज गुड एज लिख दो बस, she is as good as if not better than her sister, तो यहाँ पे ये कर लो, आपका बी सही हो जाएगा। The first step in making a kite, कह रहा है कि जो पहला स्टेप है इन मेकिंग अ काइट, पतंग बनाने में, जरा देखो ये इन क्या है, प्रेपोजिशन, प्रेपोजिशन के बाद मैंने कहा था वर्ब जब भी आएगा वो जिरेंड फॉर्म में आएगा, ठीक है। क्या बनाने में, पतंग बनाने में, या काइट सही है। इज टू फैशन, ये तो फर्स्ट स्टेप जो यहाँ पे सब्जेक्ट है ये इसके लिए लगा हुआ है, इज टू फैशन, ठीक है, सही है। और ये फैशन को गड़बड़ी से मत कुछ कर देना, वो सही है, टू के बाद वर्ब की पहली फॉर्म है, है ना। तो टू बी, ये तो पैसिव बना दिया, काटो, टू फैशनिंग I N G आएगा नहीं, इस फैशन आएगा नहीं, ठीक है, नो इंप्रूवमेंट रिक्वायर्ड, कोई गलती नहीं है यहाँ पे, ठीक है। अगला देखो एडवर्ड, देखो 22 में आ गए ना, दो चार क्वेश्चन हो रहे हैं। Edward second is tragic then, अब यहाँ पे देन आया, देन से हमें समझ में आया कि हम कंपैरिजन कर रहे हैं कंपैरेटिव डिग्री, तो कंपैरेटिव डिग्री कहाँ पे है, ये मोस्ट है काट दिया, लीस्ट है काट दिया, लेस हो जाएगा, क्योंकि ये जो लिटिल होता है उसका लेस होता है और लीस्ट होता है।
ये पॉजिटिव डिग्री है, ये कंपैरेटिव डिग्री है, ये सुपरलेटिव डिग्री है। कंपैरिजन की बात हो रही है तो लेस लिखना पड़ेगा, लीस्ट सुपरलेटिव डिग्री है, मोस्ट आएगा नहीं, यहाँ पे बी हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। अगला देखो, Blue, Bloomberg Business Week is not more popular than some other business magazines in the US. अब देखो यहाँ पे देन की बात हो रही है, देन से तो कंपैरेटिव डिग्री होना चाहिए, तो बताओ यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा अगर हम कंपैरेटिव डिग्री की बात कर रहे हैं। Bloom, Bloomberg Business Week is not the most popular than, as more popular than, so popular than या नो सब्स्टिट्यूशन रिक्वायर्ड। कोई बता पाएगा? चलो ये करना, आप लोग इसको भी कर लेना, ठीक है, आसान है, ये भी होमवर्क है आपका, बस खत्म हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो क्या बचा हुआ है, ऋतिक इज स्लो देन, तो स्लोअर देन हो जाएगा, कंपैरिजन है। और हमें पता है रिया रैन एज फास्ट नहीं होगा, देखो हमेशा फास्ट ही होता है, फास्ट आपका एडजेक्टिव भी होता है, फास्ट आपका एडवर्ब भी होता है। जैसे नाइस का हम नाइसली बना देते हैं, हमें लगता है नाइस एडजेक्टिव है, नाइसली एडवर्ब हो जाएगा, ये काम मत करिएगा। जैसे हमने कहा फास्ट कार, जैसे आपने फास्ट कार बोला तो कार नाउन है, फास्ट आपका एडजेक्टिव है, ठीक है जी। अब जैसे मैंने बोला ही रन्स फास्ट, अब यहाँ पे अगर आप देखोगे ये हमारा सब्जेक्ट है, ये वर्ब है और ये क्या है, एडवर्ब है। तो यहाँ पे रन, रन की बात हो रही ना, तो फास्ट हो जाएगा एडवर्ब, खत्म हो गया। तो आपको दो क्वेश्चन भी हमने दिया है खुद करने के लिए, जो कि काफी आसान है, तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग उसको करके दिखाओगे, ठीक है। तो यहाँ तीसरा हो गया आपका, यहाँ पहला हो गया आपका, और ये वाला मैंने आपको दिया था, ठीक है। खैर मैं आपको बता देता हूँ, इसमें कोई गलती नहीं है, नो सब्स्टिट्यूशन रिक्वायर्ड है, not more popular than, comparison कर रहे हैं तो सो लगेगा नहीं, मोस्ट लगेगा नहीं, एज मोर कोई सेंस नहीं बनता, ठीक है, तो नो कंपैरिजन। तो।